और प्रत्येक क्लास को देखना है। हो सकता है इसमें से कुछ चीज़ें आपको आती हों क्योंकि आज पहली क्लास है, लेकिन आपको क्लास को छोड़ के नहीं जाना है। टुडेज टॉपिक जो है वो क्या है? जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग। ओके, यहाँ तक दिख रहा है ना? एडिशन, सब्सट्रैक्शन एंड एंड क्या, देखो यहाँ पे मल्टीपल। अब इसमें कुछ हम नया भी आपको पढ़ाएंगे, बस वही जोड़ना घटाना आप नहीं पढ़ोगे जो आप सोच रहे हो, ठीक है? क्लियर है ना सब कुछ? इधर साइड में जो थोड़ा सा कट रहा है वो मैं क्लियर कर देता हूँ, जो थोड़ा सा बाहर जा रहा था। हाँ ये लो, ठीक है, गुड। आप देखिए, अगर आपको मैथमेटिक्स नहीं आती है तो आप शुरुआत कहाँ से करेंगे, ये चीज़ मैंने आपको कल बता दिया था। तो अगर कोई भी बच्चा जाता है, कहाँ जाता है? स्कूल कॉलेज जाता है, जब शुरू करता है प्रेप में, एलकेजी में, यूकेजी में पढ़ता है, तो वो आखिर स्टार्टिंग कहाँ से करता है आपको पता है? एकदम शुरू से पढ़ता है, पहाड़ा गिनती यही तो पढ़ता है, वो तो आपको आता ही है। अब हम बात करेंगे ये कि आप मान लो शून्य बटा सन्नाटा हो, आपको कुछ नहीं आता है, एकदम लड्डू हो आप, तो आपको हम एकदम शुरू से पढ़ाएंगे। तो सबसे पहले हम ये शुरुआत करते हैं। मान लो पहला क्वेश्चन है ये फाइव प्लस सेवन, इसको लगभग हर एक बच्चा बच्ची कर लेगा। अगर इसको हम इस दशा में लिखें तो ये भी वही बात हुई, दोनों में अंतर सिर्फ इतना सा है। वो क्या है, देखो मैं इसको ज़्यादा इस पे टाइम नहीं देने वाला हूँ, ठीक है, इस पे ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा, टेंशन मत लेना कि इतना शुरू से क्यों पढ़ा रहा है, इतना छोटा समझ लो। लेकिन इसको बोलते हैं पंक्ति मेथड, एक प्रकार से क्या बोलते हैं, रो, हाँ, इसको बोलते हैं कॉलम मेथड, स्तंभ मेथड, ठीक है। तो दोनों आपको आना चाहिए क्योंकि बहुत से ऐसे कुछ क्वेश्चंस होते हैं वहां पे कोई मुसीबत हो जाती है, ठीक है। चलो, और कोई क्लास छोड़ के ना जाना क्योंकि इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट बात भी अभी आगे बताने वाले हैं। तो इस तरह से ये सेवन में फाइव जोड़ोगे ट्वेल्व हो जाएगा, ये भी ट्वेल्व हो जाएगा, ये सभी कर लोगे, इसको मुझे बताना नहीं है। हाँ, कुछ प्रॉपर्टी मैं आपको बताऊंगा जो आपको याद करने लायक है, ध्यान देना उसको, ये मत सोचना कि मुझे तो सब आता है, इसको मुझे नहीं समझना है, ठीक ना। सब कुछ जिसको आता है ना वही गड़बड़ाता भी है, यही समझ लो बच्चा। इसलिए आपको क्या करना है, देखना है और प्यार से देखना है, ठीक है। ओके गुड, चलो अब आगे समझो, मतलब ये तो आप लोग कर लोगे, घटाना भी कर लोगे, तो मैं ये बता नहीं रहा हूं। अब बात करते हैं गुणा की, लेकिन गुणा की बात करने के पहले एक और इम्पॉर्टेंट है, वो क्या है, मैथमेटिक्स में होता है घटाने और जोड़ने में। अगर हम आपको बताएं स्टार्टिंग में, तो बच्चा जैसे मैंने लिखा जीरो कहीं भी आता है, तो एक बात याद रखना, किसी भी संख्या में अगर हम शून्य को जोड़ते हैं या फिर शून्य को घटाते हैं तो उस संख्या के मान पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये याद रखना, ठीक है। जैसे मान लो अगर हमने लिखा 27, इसमें से अगर हम जीरो को सब्ट्रैक्ट करेंगे तब भी ये 27 ही रहेगा, समझ गए ना। हम्म और अगर हम 27 में जीरो को ऐड करेंगे तब भी ये 27 ही रहेगा। तो ये चीज़ आपको याद करने के लिए है कि अगर हम किसी संख्या में कोई भी संख्या जो सॉरी अगर हम किसी संख्या में शून्य को जोड़ते हैं, जीरो को, या घटाते हैं तो संख्या पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, संख्या वही आती है जो भी रहती है। ये बात हो गई पक्की। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आ, मुझे तो लग रहा है एकदम क्लियर दिख रहा है यार, मस्त दिख भी रहा है, चल भी रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो, जिनका इंटरनेट धीमा है उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। अब समझो आगे, आगे की कहानी समझो, आगे की क्या है कहानी, जरा ध्यान दीजिए इधर साइड में, नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, कोई इंक्वायरी है उस पर करना। ये फर्स्ट आपका हो गया एडिशन, मतलब जोड़ घटाना हो गया। अब बात करते हैं गुणा की। तो बच्चा गुणा में अगर हम बात करें बाबू मल्टीपल में, इनमें बहुत ही अच्छा सा सिस्टम है, बहुत आसान है। देखिए आखिर ये गुणा होता क्या है। जैसे पाँच का अगर तीन में गुणा करना हो तो आपको पता है फाइव थ्री या फिफ्टीन होता है ना। इसकी मैं थोड़ी सी आपको डेफिनेशन दिखा देता हूँ, कुछ नई चीज़ें दिखा देता हूँ, आप लोग ध्यान से देखना और प्यार से देखना। आज ये पहला सेशन है, अगर आप कंप्लीट सेशन देख लेते हैं, सारे लाइव सेशन देख लेते हैं इस तरह के, तो मैथ में आपको कोई हरा नहीं सकता, आप मैथ में हीरो बन जाएंगे, बस इतना जान लो, ठीक है। देखना कैसे, अब वो अमिताभ बच्चन नहीं बनोगे वो अलग बात है, समझो। ये पंद्रह हुआ ना। देखो एक्चुअली जो गुणा है ना वो यानी मल्टीपल जो है वो एडिशन का ही एक अपग्रेड वर्जन है। क्या है? अपग्रेड वर्जन है बच्चा, किसका? एडिशन का ही। कैसे? चाहे तो पाँच को तीन बार गुणा करें या फिर हम पाँच को तीन बार जोड़ दें, मतलब आएगा तो पंद्रह ही।
क्यों, कुछ समझ में आया कि नहीं आया ना समझ में? देखो बच्चा नंबर चल रहा है स्क्रीन पे, जिनको कोई इंक्वायरी करना है बबुआ वहां पे संपर्क कर लेना, ठीक है। कोई इंक्वायरी करना है, मैसेज नीचे चल रहा है उसको देखो, पीला कलर में नीचे चल रहा है उसको देखो, प्यार से देखो और संपर्क करना। चलो ठीक है, ये हो गया आपका। इसके बाद आप लोग मुझे एक बात और बताओ, क्या ये मल्टीपल आप लोग कर लेते हो? ये ये जो तरीका करा जाता है ये ये कभी देखे हो कि नहीं, पहले मुझे ये बताओ। इसमें कुछ होता है अलग, वो क्या है पता है? इसमें उलट पलट के मल्टीपल करते हैं, मतलब एक एक गिनती का करते हैं ना। इसके पहले मैं देखूं इसको पढ़ाया हूं क्या, मुझे लग रहा है ये सब मैंने उस बैच में पढ़ाया था जो इसके पहले चला था ना। क्यों भाई, पढ़ाया था ना ये सब, ये सब पढ़ाया था मैंने। हम्म, ये सब पढ़ाया गया है। कितना आएगा? आ गया समझ में सुधीर कुमार? चलो ठीक है बच्चा, ओके गुड, ठीक है ठीक है ठीक है, सभी को आ गया ना। चलिए तो ये आप लोग कर लोगे, कर लोगे ना, लेकिन इसके पहले कुछ मतलब की चीज पढ़ लेते हैं। हाँ, लाइव फर्स्ट में अमित जी सिलेबस बताया था बाबू, ठीक है, सिलेबस बताया था। देखो समझो, इसको बताएंगे लेकिन उसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको सीख लीजिए। किसी भी संख्या को जितनी बार हमें गुणा करना है, अगर हम उसको उतनी बार जोड़ देंगे तब भी हमारा आंसर वही आएगा, लेकिन जोड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है, थोड़ा बड़ा हो जाता है। जैसे देखो एक अन्य एग्जाम्पल के माध्यम से यहाँ पे समझो कि बच्चा अगर मान लो कि 9 का गुणा करना है 5 में, तो हम इसको कर सकते हैं नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ये होता है ना। आप देखो यहाँ पे समझो, अगर हम 9 को 5 टाइम ऐड कर दें, यहाँ से समझने की कोशिश करना, अगर हम 9 को 5 टाइम ऐड कर दें तब भी 45 आता है। बोलो यस या नहीं, सभी बच्चे बोलो हाँ या नहीं। हाँ जल्दी करो भाई, कुछ तो बोलो यार, तुम लोग कुछ बोलते ही नहीं हो तो गुस्सा बहुत तेज लगती है कि कितने गधाए टाइप के हैं, कोई जवाब ही नहीं देते हैं। हाँ प्रदीप इंटरप्राइजेज भाई, सॉरी पांडे जी, जेपी यादव मतलब नीलम, रियल सुबोध, रियल हो तुम, अच्छा, मदन प्रजापति, अनुपम यादव, ठीक है, सभी कोशिश कर रहे हैं, वेरी गुड।
तो आप यहाँ से ये चीज समझ गए होंगे कि किसी भी नंबर को जितनी बार मल्टीपल करना है, अगर हम उसे उतनी बार जोड़ देते हैं तब भी आंसर वही आता है। ये एक प्रकार से मल्टीपल का एक गुण है, परगुण है, इसकी आदत है, सहूर है जिसे बोलते हैं देसी भाषा में। समझ गए ना? चलो, तो इसमें कुछ समझने वाली और चीजें हैं, वो क्या है जो कि लॉजिक वाली हैं, यानी आपको हमेशा याद रहनी चाहिए। उनको भी देखो यहाँ पे बच्चा <clears throat> कि टाइटल लिखो जीरो का गुणा, ऊपर हेडिंग लिखो आप सभी, टाइटल में लिखिए जीरो का गुणा मतलब शून्य का। ये कौन सी मुसीबत है भाई? मल्टीपल ऑफ जीरो, टाइटल डालो जल्दी से, मल्टीपल ऑफ जीरो। इसकी एक अलग अपनी फैमिली है, वो कैसे है जरा ध्यान से देखिए, इधर साइड में समझिए, हम कमेंट ज़्यादा नहीं पढ़ सकते हैं। देखो बच्चा, एकदम छोटे से हम पढ़ाते हैं, इसलिए हमारा कर्तव्य है कि आपको समझा पाए। अगर हम फाइव का शून्य में मल्टीपल करेंगे तो पता है क्या होगा, ये शून्य हो जाएगा बाबू, क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, आ रही ना बातें समझ में? और अगर अगला देखो, अगर हम यहाँ पर वन जीरो वन का जीरो में मल्टीपल करें तो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। और अगला भी देख लो, अगर यहाँ पे लिखा है nineteen into five into zero into seven into three, तब भी ये जीरो हो जाएगा। अब यहाँ से आपको क्या समझ में आया, कुछ मिला? क्या समझ में आया मुझे ये बताओ कोई। हाँ सुधीर सिंह जी बताइए, रामा देवी, अमित गौतम, देवेंद्र चंदन, आकृति विश्वकर्मा, सभी बच्चे जवाब दीजिए। अमित कुमार, हो गया बात, आगे बढ़े। चलिए अब समझो भाई साहिल बच्चा, देखो नंबर नीचे चल रहा है स्क्रीन पे ना, ऐसे ही स्क्रॉल हो रहा है ना धीरे धीरे, एकदम नीचे देखो, उसको लिख लो, नंबर पे संपर्क करना। चलो यहां से हमें ये समझ में आया कि किसी भी संख्या में अगर जीरो का गुणा करते हैं तो हमेशा जीरो होता है, वही परगुण यहां भी लग रहा है। दूसरे के बाद तीसरे लाइन से यहां से हमें यह समझ में आया कि अगर किसी भी गुणा में बीच में कहीं भी एक शून्य आ गया तो सारा मामला चौपट हो जाएगा, सब जीरो हो जाएगा। ये चीज आपके दिमाग में रखना है, ठीक है? बात समझ में आया ना?
आया ना समझ में? यानी किसी भी गुणा में अगर बीच में जीरो आ गया तो सब जीरो हो जाएगा। वो नंबर चाहे जितने बड़े हैं चाहे जितने छोटे हैं, कुछ भी हैं, उनसे कोई मतलब नहीं है। आप समझ रहे हो ना? अगर कोई इंसान अपनी ज़िंदगी में कितनी भी तरक्की क्यों ना कर ले, कितना भी आगे क्यों ना बढ़ जाए, लेकिन अगर एक कोई गलत काम कर दिया तो लोगों के दिल में उसकी निगेटिव इमेज बैठ जाती है और वो डूब जाता है। एग्जाम्पल के लिए राम रहीम को ले लीजिए, आसाराम को ले लीजिए, इन्होंने कितने नाम कमाए थे, कितने ऑडियंस जोड़े थे, लेकिन इनकी कुछ ऐसे कारनामे और करतूतें लोगों के सामने आई कि ये ज़मीन पे आ गए आसमान से, है ना? तो बस वही प्रकृति यहाँ पे होती है बच्चा, समझो बातों को, ठीक है? यहाँ पे आपको क्या करना है, बातों को, यही चीज़ों को तो समझना है कि बीच में अगर कहीं भी एक शून्य आ गया तो सारा मामला चौपट हो जाता है। ओके गुड, चलो आगे बढ़े अब हम लोग, ये आप लोग कर लेंगे। इसी के आधार पे अगर हम थोड़ा सा और भी देखें तो यहाँ आगे बढ़िए, आगे बढ़िए और देखिए और समझिए कैसे, समझने की कोशिश करना, बिल्कुल दिल लगा के देखना, हाँ बिल्कुल दिल लगा के देखना, क्योंकि आप सीख रहे हो BASIC MATH जीरो लेवल से। कुछ लोग सोच रहे हैं कि यही एल के जी यू के जी वाला जोड़ना घटाना सीखेंगे, तो बच्चा बिल्कुल गलत है। ये क्लास छोटे बच्चों के लिए नहीं है, ये उनके मम्मी पापा के लिए है, बड़े भैया दीदी के लिए है, ये बच्चों के लिए नहीं है। अब देखो यहाँ पे अगला क्या है इसमें कंसेप्ट, ये भी देखना। फाइव अपान थ्री इंटू माइनस का तीन बटा दो, ठीक है, इंटू शून्य और into forty eight upon six into nine into three. ये बताओ इसका फाइनल में आंसर कितना आएगा? आप सभी, हर एक बच्चा कोशिश करेगा, फटाफट सभी कोशिश करेंगे भाई। अजय ओझा, सुबोध, राज के वीडियो, रामा देवी, विकास, पूजा कुमारी, मदन, प्रियंका, आकृति, बोलो तुम भी बोलो भाई, जिनका नाम नहीं बोल रहे हैं। चलो जिनके कमेंट फास्ट आ रहे हैं उनके नाम हम बोल रहे हैं क्योंकि वो हमें दिख रहे हैं। जल्दी करो, देर मत करो, कहीं देर ना हो जाए भाई। बहुत अच्छे, वेरी गुड। पांडे इंटरप्राइजेज जी, आपने नाम बताया था ना, मैं तो याद नहीं कर पाया आपका नाम। राहुल, विपिन, देखो बचवा ये भी सब शून्य हो जाएगा, इसमें दिमाग बिल्कुल नहीं दौड़ाना है। अगर कहीं एक जीरो दिख गया ना तो सब शून्य हो जाएगा, लेकिन अभी इस नियम को भी मैं गलत सिद्ध कर दूंगा, ठीक है।
अभी इस नियम को भी मैं गलत सिद्ध कर दूंगा तो फिर आप कहोगे कि भैया ये कौन सा नियम है जो आप गलत सिद्ध कर दे रहे हो, फिर ये सही कैसे है? हाँ समझिए, यहाँ पे लॉजिक समझिए, ये सब शून्य हो जाएगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब मैं इसमें थोड़ी सी चेंजिंग करने वाला हूं, समझना ध्यान से फिर से। चलो, हर्षित नाम है आपका, चलिए ठीक है हर्षित जी, थैंक यू एक बार फिर से आपको दिल से। यहां पर हमने प्लस लगा दिया, ये देखना अब आंखें खोल करके क्या किया मैंने, यहां पे प्लस लगा दिया। अब सभी बच्चे ये बोलो, क्या इसका आंसर अब भी जीरो आएगा? बताइए, क्या इसका आंसर अब भी जीरो आएगा? अजय ठाकुर जी नंबर दिया ना बाबू, कांटेक्ट करना, ठीक है। नीचे नंबर चल रहा है स्क्रीन पे, अगर आप ध्यान से देखो तो नीचे नंबर दौड़ रहा है, आप उसे नोट करते जाओ और संपर्क करो, सब कुछ बताया जाएगा। कॉल करने का टाइम अब दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक, बस ओनली 2 बजे तक। फोन करने का समय दोपहर 12 से 2 बजे तक, सिर्फ और सिर्फ 2 घंटे, उसी के बीच में आपको कॉल करनी है, लगातार मिलाना है। 2 नंबर दिया गया है, एक ना एक पे मिलेगा, इसके अलावा कॉल रिसीव नहीं होगी। फिर हम आपको कॉल करेंगे, लेकिन बाद में करेंगे, ठीक है। अब ये बच्चा क्या होगा पता है? अब ये जीरो नहीं होगा, अब ये शून्य नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? एक बात ध्यान रखना कि किसी भी इस तरह के स्ट्रक्चर तरह क्वेश्चन में अगर हर जगह मल्टीपल लगा है, मल्टीपल लगा है अगर, तो इसका ऐसे ही कनेक्शन हुआ जैसे आपके घर में बिजली का तार दौड़ा है और आप उसी अपने बिजली के बोर्ड से लोहे की सरिया एक निकाल करके अपने लोहे वाले पेटी बक्सा पे रख दो। मतलब आप कुछ समझ पाए? मतलब कि आपके घर में कोई लोहे की वस्तु रखी है, आप अपने इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड में एक लोहे का सरिया उसमें घुसेड़ के और उस लोहे की वस्तु पे रख दो और उस पे जाके बैठ जाओ, तो क्या होगा पता है? क्योंकि लोहे की सरिया क्या है भैया, इलेक्ट्रॉन को एक प्रकार से बोलें तो साइंस की भाषा में वो सुचालक है, चालक उसमें दौड़ सकते हैं। पूरा का पूरा करंट आपके उस उपकरण पे आ जाएगा जिस पे आप उसको रखोगे लोहे का सरिया, तो सब क्या होगा, चौपट हो जाएगा भाई, शून्य हो जाओगे आप। शून्य का मतलब आप समझ रहे हो, डेथ हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल मत करना। यानी अच्छा एक चीज और आपने कभी सोचा है, जब किसी को करंट लगता है, कोई मर जाता है, इसका रीजन क्या है?
क्योंकि बिजली जो है ना वो सेकंडों के अंदर शरीर का सारा पानी खत्म कर देती है, डिहाइड्रेशन हो जाता है एक प्रकार से, सारा वाटर खत्म हो जाता है, ब्लड एकदम गाढ़ा हो जाता है, थक्का बन जाता है। आप समझ रहे हो कि नहीं? तो मैं ये क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इससे उसका कनेक्शन ये है कि अगर आपका कनेक्शन शून्य से डायरेक्ट जुड़ा है, मतलब सुचालक रूप में, तो सब जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर बीच में जो मैंने बताया लोहे की सरिया वहां से जोड़ना है, आप एक लकड़ी, सूखी लकड़ी या एक प्लास्टिक का डंडा से जोड़ दो, तब क्या होगा? तब वहां बोर्ड तक तो ठीक है, उस लकड़ी या फिर प्लास्टिक के डंडे के उधर करंट नहीं जाएगा और कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो उसी तरह से अगर इसमें जो प्लस या माइनस अगर कहीं मिल जाता है तो वो लकड़ी का डंडा या प्लास्टिक की तरह काम करता है। इसे क्या बोलते हैं? कुचालक बोलते हैं। कुचालक वो वस्तुएं हैं जिनमें करंट नहीं दौड़ पाता है। समझ रहे हो ना आप लोग? हम लोग भी सुचालक हैं, इंसान भी सुचालक है, क्योंकि हम लोग के अंदर ब्लड होता है और कोई भी जो लिक्विड वस्तु होती है वो सुचालक होती है, उसमें चालक जो है वो क्या होते हैं, बहुत तेज दौड़ते हैं। समझ गए ना? कल हुआ था, कल का हुआ था भाई, हाँ ये हो गया। आगे बढ़े अब हम लोग, चलिए ठीक है, जल्दी जल्दी से फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है बच्चा, वेरी गुड, बहुत अच्छे। आ, सभी छात्रों से एक और भी बात कहना चाहेंगे कि अगर आप लोग कंप्लीट कोर्स जल्दी से जल्दी पढ़ना चाहते हैं तो आप गूगल प्ले स्टोर से PVR Study का ऐप डाउनलोड करके जा करके प्रीमियम कोर्स में इनरोल करें और आज ही शुरू कर दें, ठीक ना? समझ गए? जिससे आप एक महीना में मैथ सीख जाओ। बाकी यहाँ पे सीखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे भी सीख जाओगे, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। देखो बच्चा, ये इतना जितना मैं लाइन खींच रहा हूँ इतना तो सब शून्य हो जाएगा। इतना शून्य इसलिए हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे बीच में एक जीरो था, सब गुणा होगा, सब जीरो हो जाएगा। लेकिन ये प्लस का चिन्ह के बाद में नौ त्रिक सत्ताईस, फाइनल में ट्वेंटी सेवन आएगा। कितना आएगा? सत्ताईस आएगा। इसमें किसी को कोई समस्या है तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना, ठीक है। अब इसको मिटा देना, चलिए इसको अब मिटा देते हैं। तो यहाँ से आप, हमें लगता है कि ये सब सीख गए कि अगर किसी भी संख्या में जीरो का मल्टीपल करते हैं तो वो संख्या जीरो हो जाती है। अब इसी में लगे हाथ हम ये भी बता देते हैं क्या, क्योंकि ये जीरो की प्रॉपर्टी आप पढ़ रहे हो, भाग वाला भी देख लेते हैं इसी में, ठीक है ना बच्चा। देखो अब समझो, मतलब की बात आप लोग समझो और प्यार से समझो। भाग वाले में क्या है लफड़ा, वो भी यहाँ पे समझ लो, जरा ध्यान से देखो।
यहाँ पे लिखो division of zero, division of zero, zero को शून्य भी बोलते हैं। देखो शून्य का भाग, जैसे अगर हम बात करें कि हमने भैया 125 में जीरो का भाग करा, आप बताओ कितना आएगा। और दूसरा है जीरो से, ये जीरो से 125 में और 125 से जीरो में भाग करा, कितना आएगा? आप सभी बच्चे जवाब दीजिए, चलो फटाफट जल्दी बताइए। देवेंद्र कुमार बाबू देखो नीचे नंबर चल रहा है ना स्क्रीन पे, अगर आप देख पा रहे हो तो नीचे नंबर चल रहा है, आप उस नंबर को नोट कर लीजिए और उस पर कांटेक्ट करिए। एक मैसेज नीचे दौड़ रहा है पीले कलर में, आप उसे ध्यान से पढ़ लीजिए, रुक रुक के जा रहा है और आप समझिए बातों को, ठीक है। ओके, आगे बढ़े। देखो यहाँ पे आपको एक चीज समझना है, वो क्या है भाई, Madan Prajapati, Archana, learn more about computer ji, चलो ठीक है, अनमोल बिल्कुल सही। ये चीज यहीं रहने दो, इधर साइड में आ जाओ, एक छोटका सा नंबर ले लो प्यारा सा, और यहाँ पे नीचे जीरो कर लो, ये एक हो गया, और एक और ले लो जीरो अपान फाइव। इन दोनों का मतलब समझिए, अगर यहाँ का बात करें तो ये जीरो आएगा, मतलब ये शून्य हो जाएगा, ठीक। और ये क्या आएगा, कभी खत्म ही नहीं होगा बच्चा, ये अनंत आएगा। क्या आएगा, इनफाइनाइट आएगा। यहां से आप ये बात समझ लो कि अगर किसी संख्या में, अगर किसी संख्या में जीरो से भाग करते हैं तो वो कभी खत्म नहीं होता है, अनंत आता है। लेकिन अगर जीरो में भाग करते हैं तो सब जीरो हो जाता है, मतलब सब शून्य हो जाता है। कैसे हो जाता है, इधर साइड में भी एक बार थोड़ा सा और डिटेल में देख लीजिए। देखिए स्टार्टिंग में हमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये कॉन्सेप्ट सीखना जो आप पढ़ रहे हो। अगर आपको मैथ नहीं आती, इस क्लास को छोड़ना नहीं है, पूरा देखना है। अगर आप इस क्लास को लाइव नहीं देख पा रहे हैं तो आपसे निवेदन है ऑनलाइन देखें। अगर ऑनलाइन नहीं देख रहे हैं, डाउनलोड कर ले रहे हैं यूट्यूब पे, तो भैया अगली क्लास की उम्मीद मत करना, ठीक ना। इसलिए निवेदन होगा कि अगर अगली क्लास भी पढ़ना है तो डाउनलोड नहीं करना है। चलो जीरो का भाग यहाँ पे समझ लो कि ये अनंत कैसे आता है, ये अनंत कैसे आता है, जरा ध्यान देखो पहले ध्यान से, ठीक है, समझो पहले।
अब्दुल्ला वाजिद जी बाबू आप नंबर पे संपर्क करना, फ़ोन कर लेना, ठीक है, आपको मिल जाएगा। हाँ, आप नंबर पे फ़ोन कर लेना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब्दुल्ला वाहिद जीत जी आप नंबर पे संपर्क कर लेना, फ़ोन कर लेना, जो भी कोर्स अपडेट नहीं है उसे अपडेट कर दिया जाएगा। ये पहले जीरो बार जाएगा तो यहाँ पे जीरो आएगा, घटाओगे पाँच आएगा। लेकिन हम जीरो बार ही क्यों ले जाएं, हम चाहे जितने बार ले जाएं, नौ बार ले जाएं, दस बार ले जाएं, आठ बार ले जाएं, क्यों, दिक्कत क्या है भाई? हम जीरो बार एक बार ले गए, चलो ठीक है, अब की हमारा मन है कि हम सात बार ले जाएंगे। एक्चुअली इसका मल्टीपल इसमें होता है, तो सेवन का मल्टीपल शून्य में करोगे फिर से ये जीरो ही आएगा, शून्य ही आएगा, फिर से सब्ट्रैक्ट करोगे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, फिर वही आ जाएगा। अब मान लो हम बोल रहे हैं अब नौ बार ले जाएंगे, भाई कितनी बार ले जाओ यहाँ पे आएगा शून्य ही, क्यों? क्योंकि ये ये बन रहा है सेवन का जीरो जीरो, नाइन का जीरो जीरो, ये चीज बनता है ना। यानी जो भागफल है उसका भाजक में गुणा करके तो यहाँ लिखते हैं। तो इस तरह से अगर आप करके देखोगे तो ये कभी कटेगा नहीं, ठीक है, कभी कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा, मतलब कुछ ना कुछ बचता ही जाएगा। आप इस बात को समझ रहे हो कि नहीं? सभी बच्चे समझ रहे हैं ना बच्चा? ठीक है, देखो इस तरह से ये फिर से फाइव आ जाएगा और आप चाहे जितनी बार ले जाओ कभी कटेगा नहीं, लास्ट में फाइनल में ये अनंत बार जाएगा। कैमरा मैं थोड़ा सा उधर कर दूंगा जिससे कि आपकी जो चीज़ें छूट रही हैं वो ना छूटें, ठीक है। ओके गुड, वेरी गुड। चलो आगे बढ़ें, लिख लीजिए आप लोग। उधर जो बगल में निकल जा रहा था उसको भी मैंने दिखा दिया, आप लोग लिख लीजिए। ज्योति झा जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है, ठीक है, आ रहा कमेंट, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। चलें फिर आगे बढ़ें। ओके ठीक है, सब कुछ ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है। लकी वर्मा जी बिल्कुल आपका भी कमेंट आ रहा है। देखिए अगर आपको मैथ नहीं आती है तो आप अपने मन को ये समझाइए, दिल को, कि हमें मैथ आएगी और हम सीखेंगे, बिल्कुल सीखेंगे। ये वादा आपको खुद से करना है कि जीतेंगे हम, ये वादा करो, जीतेंगे हम, ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना छूटे, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना छूटे, तुम मजबूत इतना इरादा करो और इतना मजबूत इरादा कर लो कि फिर उसके आगे मैथ की क्या औकात, ये भी घुटने टेक देगी। समझ रहे हो कि नहीं? तो आप क्या करोगे, मजबूत इरादे के साथ आगे बढ़ोगे और खुद से एक वादा करोगे, एक प्रॉमिस करोगे कि हमें मैथ आएगी, हम मैथ में विजेता बनेंगे, मैथ की वजह से हमारा कोई एग्जाम नहीं रुकेगा। हम ये खुद से प्रॉमिस कर रहे हैं, क्योंकि जब हम किसी दूसरे से प्रॉमिस करते हैं ना तो वो प्रॉमिस अक्सर टूट जाया करता है, लेकिन अगर खुद से करते हैं तो भैया अपने लिए लोग अच्छा ही करते हैं ना। तो भैया इरादा अगर मजबूत है ना तो सब कुछ होने वाला है। भाग देखिए, सबसे पहले आपको एक ट्रेलर दिखा देते हैं जो आप लोग चाहते हो वही चीज़ को यहाँ पे समझिए। देखो बच्चा, एक ये भाग है, जैसे ट्वेंटी में अगर तीन का भाग करेंगे तो कोई बताएगा कितना आएगा? जल्दी मुझे कंफर्म करके बता दो कितना आएगा। हम आज आपको नौ प्रकार की भाग बताएंगे। कितने प्रकार की? नौ प्रकार की भाग बताएंगे। मुझे लग रहा है कि हमारी आवाज़ कुछ ज़्यादा तेज़ निकल रही है क्या, क्योंकि माइक जो है ना इसकी कुछ सेटिंग से कुछ है, आवाज़ बहुत तेज़ सुनाई पड़ती होगी आपको। अगर हम एक और भाग करके यहाँ पे दिखाएं आपको, मैंने कुछ नंबर सेलेक्ट किए हैं, इनको अगर बच्चा हम नौ सौ नब्बे से भाग करें बाबू, तो देखो इनका जो भागफल आएगा ना बड़ा अजीब सा आएगा। ठीक है, कुछ समझ रहे हो कि नहीं आप? ये भाग अलग टाइप की है, ये अलग टाइप की है। अब देखो मतलब समझते चलना। अगर हम ये भाग करें वन में सेवन से, तो ये एक अलग टाइप की हो गई। टाइप मतलब जानते हो ना, प्रकार, अलग अलग प्रकार। अब ध्यान से देखना और क्लास को पूरा एंड तक देखना अगर सीखना है तो। चलते हैं फर्स्ट स्टेप से। सुजीत शर्मा, राहुल यादव, जूली प्रजापति जी, सभी के कमेंट हमें दिख रहे हैं। अब देखिए हम पहले फर्स्ट टाइप से चलते हैं, क्योंकि ये क्लास उनके लिए होती है, उन गार्जियन के लिए होती, माँ बाप के लिए जो खुद पढ़ के और अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं या फिर वो टीचर बनना चाहते हैं। बड़ी मुसीबत है इस देश में, सरकारी स्कूलों में कोई बच्चा पढ़ना नहीं चाहता है, लेकिन पढ़ाना हर कोई चाहता है। क्यों? आप समझ रहे हो ना क्यों? देखो यहाँ पे टाइप फर्स्ट मतलब पहला प्रकार की जो भाग है वो क्या है। पहला तो आप सभी जानते हो, पहला आप सभी जानते हो, ये फर्स्ट टाइप की भाग है। जैसे अगर सात का भाग इक्कीस में करना रहे तो आप कहोगे ये कौन सा भाग है, ये तो बच्चों वाला पढ़ा रहे हो, कक्षा एक वाला। लेकिन हमें अगर ऊपर चलना है तो स्टेप बाय स्टेप तक चलना है, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप ही आगे बढ़ना है। सात त्रिक इक्कीस, पूरा मतलब सुनना, पाँच मिनट क्लास जरूर देखना, आपको पता चलेगा कि काम का चीज हो रही है, ठीक है। ये फर्स्ट टाइप था, दोनों में अंतर समझना, जिनको मैथ नहीं आती उनके लिए विशेष रूप से है। सेकंड टाइप की भाग देखो, इसमें क्या हुआ भैया, इसमें सेवन का टेबल डायरेक्टली पढ़ा और ये क्या आ गया, जीरो आ गया। दूसरी टाइप में अगर हम देखें तो मान लो अगर हम पाँच से भाग करें तिरालीस में, किससे, पाँच से, तो पाँच अठे चालीस। देखो इसमें भी वैसे ही जा रहा है, लेकिन इसमें शेषफल आ रहा है। बोलो आ रहा कि नहीं? मैथ नहीं आती प्यार से देखना, क्लास को पूरा देखना, इस बात को याद रखना, पूरी गारंटी हमारी मैथ आपको आएगी। लेकिन ये छोड़ के मत जाना कि भैया ये तो मुझे आता है, बड़ा छोटा छोटा पढ़ा रहे हैं, ये तो एकदम जीरो पढ़ा रहे हैं।
अपच नहीं करेगा, हजम हो जाएगा। इसको हजम कर लोगे तो फायदा करेगा, बिना हजमोला के हजम हो जाएगा। चलो ये कर लोगे, हम ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, एक टाइप का सिर्फ एक ही बताएंगे। अगला देखो, अगर नाइन का भाग वन नाइन एट में करना हो, यहाँ पे समझना हम ये सब क्यों बता रहे हैं, जिनको मैथ नहीं आती है उनके लिए ये संजीवनी है। आगे समझते जाना, क्लास को देखना पूरा छोड़ के मत जाना। आए हो मेरी जिंदगी में तुम बाहर बन के, समझ रहे हो ना, तो ये बाहर लेके मत जाना, रहना मेरे साथ में ही। चलो अब कितनी बार जाएगा, नौ दूना अठारह, घटाओगे एक आएगा ना बच्चा, ऊपर से आठ उतार लोगे और नौ दूना अठारह। अच्छा मुझे एक बात बताओ सभी बच्चे, यस या नो, क्या ये जितनी भी भाग मैं करवा रहा हूँ सब अलग अलग टाइप का है कि नहीं ना? ये सेवन का इसमें भाग करोगे तो ये देखो पूरा पूरा कट गया, जीरो आया, इसमें भी शेषफल आया, इसमें शेषफल नहीं आया, इसमें शेषफल नहीं आया, इसमें भी नहीं आया, लेकिन अंतर है ना, हाँ बोलो भाग में अंतर है ना। तो ये तीन टाइप के भाग हो गए। अब चौथे टाइप पे चलते हैं, चौथे टाइप पे चलते हैं, ठीक है। बहुत गूगल इंडिया भाई, गूगल यूट्यूब सब पढ़ने लगे। चलो वैसे भी मैथ की शुरुआत भारत ने ही किया था, तो अमेरिका वाले पढ़ेंगे नहीं तो जाएंगे कहाँ, है ना। चलो तो अब चौथा टाइप देखना, इनका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, टाइम टाइम पे स्क्रीनशॉट लेते रहिए जिससे कि आप समझ सको, ठीक है। अनुपम जी कमेंट आपका आ रहा है, एक्चुअली हमारे फ़ोन में बंद हो गया एक एक पता नहीं कौन सी आफत आ गई, तो मैंने सोचा कि बंद हो गया, फालतू क्या बड़बड़ाऊँ मैं, कोई देखा नहीं रहा तो क्या फ़ायदा है। अगला देखो, अब अगर थर्टीन में फाइव थ्री सेवन से भाग करें, थर्टीन में थर्टीन से, ये टाइप फोर है। अब यहाँ पे समझना, ये बताओ अगर इसको हम भाग करेंगे तो थोड़ा सा आपको अंतर समझ में आएगा, ठीक है, थोड़ा सा अंतर समझ में आएगा बच्चा, सब कुछ ठीक ठाक है, कोई प्रकार की दिक्कत नहीं है ना, नो प्रॉब्लम, ठीक है। अब देखो थर्टीन का इसमें अगर हम टेबल पढ़ें तो कितनी बार जाएगा, जरा सोच के बताओ भाई। तेरह चौका बावन होता है ना, मतलब थर्टीन फोर जा, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, तो ये हो जाएगा आपका फिफ्टी टू। इसमें से आप सब्ट्रैक्ट करोगे वन आएगा, ऊपर से सेवन यहाँ पे लिख लोगे। अब यहाँ पे आप लोग समझो, ऊपर से हमने सेवन यहाँ ले आया ना, अब वन टाइम भाग जाएगा, थर्टीन वन जा थर्टीन, सब्ट्रैक्ट करने पे फोर आया। ये चौथा टाइप का भाग था। इसमें देखो बच्चा क्या हो रहा है, इसमें भाग तो मैंने दिया, शेषफल भी इसमें आ रहा है, लेकिन दो स्टेप में भाग गई है। उसमें अगर आप देखो तो दो स्टेप में भाग गई है, लेकिन शेषफल नहीं आया है, तो वो अलग टाइप का हुआ ना, ये अलग टाइप का हुआ ना। हम आपको नौ टाइप की भाग बताएंगे। कितने टाइप की? नौ टाइप की। आप लोग प्यार से देखना। इस तरह की अगर भाग आपको मिलती है तो आप समझ सकते हो ना मैथमेटिक्स की, नहीं समझ जाओगे ना। तो चलो एक और कर लो। अगर सत्रह में पाँच सौ पच्चीस का भाग करेंगे तो कितना होगा? उस पर भाई मैसेज लिख करके वो करो ना, जो लिंक दे रहे हो डायरेक्टली उसमें कुछ लिख रहे हो, लिंक पेस्ट करिए, उसमें लिखिए और पिन कर दीजिए ऊपर, उसमें लिख दीजिए ना कंप्लीट क्लास के लिए ऐप डाउनलोड करें PVR Study का। आपको हम कितनी बार बताएं। देखिए अब यहाँ पे समझिए, हाँ एक और सत्रह का अगर पाँच सौ पच्चीस, आप ये बताओ इसमें कितना आएगा, शेषफल कितना आएगा? सभी बच्चे करके देखो एक बार जल्दी से, चलो फटाफट जल्दी करो, कितना आएगा? कर लोगे ना इसको? अब इसको मैं मिटा दे रहा हूं। अब फिर हम आपको यहाँ पे पांचवा टाइप देंगे, पांचवा टाइप देखना। हम आपको ये दिखाना चाहते हैं जिनको मैथमेटिक्स नहीं आती है कि कितने टाइप के भाग होते हैं और उनको कैसे करते हैं। अभी आगे चल के स्टेप थोड़ा बड़ा होगा, ठीक है, समझ रहे हो ना? चलो आगे बढ़ते हैं। अब पांचवा टाइप देखो, चार टाइप सभी समझ गए ना। पांचवा टाइप में जो हमने आपके लिए लाया वो क्या है, सत्रह में आपने भाग करके देखा कितनी बार गया, ये पांचवा टाइप का था यार। पाँच सौ पच्चीस को सत्रह से भाग करो, फिफ्टी वन आ रहा, जूली प्रजापति बता रही हैं, अभिषेक शर्मा, आरती जी गुड इवनिंग, योगेंद्र, साहिल, राकेश कुशवाहा। देखिए आपको पता है फोर टाइम जाएगा और ये हो जाएगा, नहीं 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 थ्री बार जाएगा, फोर टाइम नहीं जाएगा, फोर टाइम ज़्यादा हो जाएगा, थ्री टाइम जाएगा तो फिफ्टी वन आएगा। कितना आएगा? फिफ्टी वन। सब्ट्रैक्ट करोगे वन आया। अब यहाँ पर आपको एक समझने वाली चीज़ है, जरा ध्यान से देखना। जब हमने सत्रह का भाग किया बच्चा, इसमें सत्रह तिहाई इक्यावन ना, घटाने के बाद वन आया। यहाँ लोग गल, गलती कर देते हैं, बड़े बड़े लोग गलत कर देते हैं इसमें, क्यों पता है? इसलिए गलत कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर बड़ा अजीब सा एक माहौल बनता है। हमने इसको भाग तो कर लिया, वन शेषफल आ गया। अब ऊपर से हम फाइव को यहाँ पे लिख लिए। मुसीबत ये आती है कि अब सत्रह का भाग इसमें जाएगा ही नहीं, बोलो जाएगा कि नहीं?
जाएगा कि नहीं? हमें शेषफल बचाना है बस, हमें दशमलव में नहीं ले जाना है। तब बताओ कितनी बार जाएगा, जरा सोच के बताओ। हमें दशमलव में नहीं ले जाना है। हाँ बताओ फटाफट कितनी बार जाएगा। देखो बच्चा, 1 बार ले जाओगे ज़्यादा हो जाएगा, आप 0 बार ले जाओगे कितनी बार? 0 बार। और हाँ कुछ लोग कहेंगे काहे ले जाएंगे, अगर भाग जा ही नहीं रहा तो काहे ले जाएंगे। देखो एक इसका नियम है, इसकी रस्म है जो निभाना पड़ता है हमें। हम्म देखो कैसे, वो गाना सुने हो ना, होती हैं बेदर्द बड़ी ही इस दुनिया की रस्में, तो वैसे इसकी भी कुछ ऐसी ही है। हमें 0 बार ले जाना जरूरी है। अगर एक भी बार नहीं ले गए, ऐसे छोड़ दिए तो गलत हो जाएगा। देखो गलत क्यों हो जाएगा, गलत इसलिए हो जाएगा क्योंकि इसका जो एक रूल होता है, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल, यहाँ पे देख लो पहले फिर बात करते हैं आगे, और धन शेष, ये होता है ना। अगर इस नियम के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे तो ये गलत है भाग, जो मैंने भाग किया अभी तक ये गलत है जैसे है। अगर यहाँ पे देखो भाज्य कितना है, जिसमें भाग किया गया 525, भाजक 17, भागफल 3 और शेषफल 15। 17 तीन इक्यावन और 15 जोड़ लो बच्चा, ये कभी भी 525 के बराबर नहीं आएगा, ये छाछठ आ रहा है, नहीं गलत है। क्या है ये? ये गलत है। इसलिए हम क्या करते हैं, अगर ऊपर से कोई नंबर हम नीचे उतार रहे हैं तो हमें एक बार भाग ले जाना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जरूरी है, ये बाध्यता है, इसमें करना पड़ेगा। तो अगर 1 बार नहीं जाएगा तो 0 बार तो जाएगा, बस। केवल हमें इससे मतलब था, ये बनाने से मतलब था बस। यहाँ पे क्या आया वो तो फिर वही आ जाएगा, शेषफल चेंज नहीं होगा, शेषफल उतना ही उतर जाएगा। भूपेंद्र सिंह कुछ समझ में आ रहा भैया? भूपेंद्र सिंह चलिए लिख लीजिए। अच्छा एक बात बताओ, क्या हमारी आवाज़ बहुत तेज आ रही है क्या? तो जाएगा बस, केवल हमें इससे मतलब था, ये बनाने से मतलब था बस। यहाँ पे क्या आया वो तो फिर वही आ जाएगा। मतलब इतनी तेज तो नहीं कि चुभ रही है, नहीं है ना? चलो हाँ, क्योंकि मैंने देखा था किसी क्लास में बहुत तेज आवाज़ थी। तो ये हो गया। आगे बढ़े अब पांचवा टाइप आप देख लिए कि नहीं? इस भाग में आपको कुछ समझ में आया? थोड़ा दिमाग की बत्ती खुली? इस तरह के भी भाग होते हैं और अक्सर लोग गलत कर देते हैं। अगर मैं आपसे सवाल पूछता कि भैया इसमें शेषफल बताओ बच्चा, तो क्या होता पता है? आप गड़बड़ कर देते। आप शेषफल तो 15 बता देते, शेषफल वैसे भी 15 आया, लेकिन आपका भागफल गलत था। भागफल अगर आप 3 लिखते तब भी गलत था, 31 लिखते तब भी गलत था, है ना? बात समझ में आ रही ना? तो आप लोग समझते चलो।
चलिए, तो ये हो गया आपका पांचवी टाइप की भाग। अब देखो यहाँ पे छठवां टाइप की भाग, हम आपको नौ दस टाइप की भाग बताएंगे, आप प्यार से देखना, ठीक ना। चलो छठवां टाइप, सिक्स टाइप वाला ध्यान से देखो यार। आप लोग क्लास को शेयर नहीं करते हो, ऐसे मजा नहीं आ रही, मैं पढ़ाऊंगा नहीं, मुझे बिल्कुल मजा नहीं आ रही। अगर बच्चे हंड्रेड के ऊपर भी नहीं गए, तुम लोग आके अपना देखने लगे। पहले जाके आप सभी शेयर करके आओ जल्दी से। दो मिनट का टाइम है आपके पास, दो मिनट नहीं कम से कम पाँच मिनट मान लो। चलो जब तक सब शेयर करके नहीं आएंगे तब तक नहीं पढ़ाएंगे। और इस सेशन को लाइक करो सभी, ऐसे काम नहीं बनता ना। आप सभी से निवेदन है, इस क्लास को लाइक कर दीजिए और शेयर करके आ जाइए, और उसके बाद फिर हम लोग पढ़ते हैं। लाइक तो आधा लोग भी नहीं करें, मतलब वो कहावत सुने हो ना, बैठे मिले खाने को तो काहे जाए कमाने को। जब ऐसे मिल ही रहा है तो फिर काहे मेहनत करो ना। जल्दी करो आप सभी, पाँच मिनट का टाइम है, और चाहे करो और चाहे ऑप्शन क्या है भाई, निवेदन है। चलो जल्दी करो सभी, सभी इतना कर लीजिए, उसके बाद फिर हम अगला टाइप देखते हैं, छठा टाइप। जल्दी करिए लेकिन देर मत करिए, नहीं टाइम वेस्ट हो रहा है, टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी बच्चे जाइए अपने व्हाट्सएप के कम से कम दो ग्रुप में शेयर करके आना, उसके बाद आना। और जो झूठ बोलेगा उसको तुरंत यहाँ पे ब्लॉक कर दिया जाएगा, क्योंकि हमें पता चलता है कौन कौन शेयर किया कौन कौन नहीं, वो कुछ चीज़ें हमें मालूम होती हैं, ठीक ना। अगर तुम झूठ ही यहाँ पे बोल दिए नहीं नहीं हम कर दिए, तो हम इतने बड़े बेवकूफ़ तो नहीं हैं, ठीक ना। सभी जल्दी से करके आओ, तुरंत तुरंत करके आओ। आपके पास पाँच मिनट का टाइम है, बाईस पाँच सत्ताईस, पाँच मिनट का टाइम है, ठीक ना। हम क्लास शुरू नहीं करेंगे, पाँच मिनट का टाइम है, पूरा पाँच मिनट है, पाँच मिनट है। नौ बज के सत्ताईस मिनट पे शुरू करेंगे, दो मिनट बीत गया, तीन मिनट और है। अगर पाँच मिनट में सब लोग कर देंगे तब आगे पढ़ाएंगे, नहीं तो हम बंद ही कर देंगे। भाई यार आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है। अगर हमने यहाँ पे लाखों का सेटअप बनाया, आपके लिए हम हर दिन लाइव आते हैं, सब कुछ छोड़ करके पढ़ाते हैं, तो आप क्या शेयर भी नहीं कर सकते हो भाई? इतना भी सपोर्ट नहीं कर सकते हो? आपकी भी तो कुछ जिम्मेदारियां हैं ना, बिना कहे करना चाहिए ना आपको। अपने जो भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं, आपकी व्हाट्सएप स्टेटस में लगा दो लिंक, उसमें लिख दो कैप्शन में कि जिनको मैथ नहीं आती ज़रूर देखिए, बहुत अच्छा पढ़ाया जाता है, या फिर गंदा पढ़ाया जाता है, जैसे भी तुमको लगे आप मतलब एहसास हो क्लास में, क्योंकि पढ़ तो रहे हो। हाँ सभी जल्दी से करके आओ। अभी पाँच मिनट मैंने टाइम दिया था, अभी तीन मिनट बचा है, तीन मिनट का टाइम बचा है। हम जान जाएंगे किए हो कि नहीं किए हो, हमें पता चल जाएगा कौन नहीं किया है। छठा टाइप मैं यहाँ पे लिखता हूँ, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं अभी। सभी बच्चे आ जाएंगे शेयर करके, तब अगला चलेगा। यार भाई समझो आप लोग, क्लास को लाइक भी करो और शेयर भी करो, तब तो मज़ा आता है। केवल ट्वेंटी थ्री लोगों ने किया लाइक जब से मैंने कहा, बस आप ट्वेंटी सिक्स हो गए, ठीक है। देखो लाइक करने में कुछ जाता नहीं है, एक बार आपको बटन क्लिक करना है और फट से शेयर करके आ जाना है, बस यही तो करना है। दो मिनट और बचे हैं, दो मिनट और बचे हैं, जो नहीं शेयर किए जल्दी से करके आ जाएं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं और फिर पूरा पढ़ते हैं। बहुत ही मज़ेदार सेशन होगा, समझाने की पूरी गारंटी होगी। हम हंड्रेड परसेंट देंगे कि आप समझ जाओ, किसी भी तरह से समझ जाओ। अगर आपकी मैथ में समस्या है तो ये समस्या ना रह जाए, मैथ आपको आने लगे और वो भी घर बैठे फ्री में आने लगे, क्योंकि ये क्लास तो फ्री में ही होती है। तो आपसे हमारी जो उम्मीदें हैं आप उसे पूरा करिए, ठीक है भाई। आप एक काम और करो, इसमें ऐप डाउनलोड करें, ऐप डाउनलोड करें, बीच में नाम भी लिख दो ना, PVR study app download करें, एक बार फिर से करो और उसको इंग्लिश में लिखना। ये चीज़ तो समझो आप ना, कई बार बताएं। Kalpana ji good evening, good evening Vikas Kumar mister. ठीक है, अगर ये आता है ना, जो लोग कह रहे हैं कि हमें आता है, ये बेसिक है, बहुत छोटा है बच्चा, रात को आठ बजे से क्लास देख रहे हो ना, कंपटीशन वाली चल रही, सीटेट वाली, सुपर टेट वाली, उसको भेजते हो, उसको भेजते हो कि वो भी आता है। और आपको पता है सबसे बड़ा बेवकूफ़ वही होता है जो कहता है मुझे सब आता है। जो कहता है मुझे सब आता है वो सबसे बड़ा बेवकूफ़ है। मैं तो कभी नहीं कहता मुझे सब आता है, क्योंकि हम तो हमेशा सीखते हैं, हम तो हमेशा सीखते हैं, है ना। हमेशा सब कुछ किसी को नहीं आता। सिर्फ एक मिनट बचा है, ओनली वन मिनट बचा है, जो लोग नहीं किए जल्दी से कर दें फटाफट। आकृति विश्वकर्मा जी कर दिए हैं, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, तो स्पेशल थैंक यू जो आपने शेयर कर दिया कम से कम। अंशु कुमार सभी कर दिए, केवल एक मिनट बचा था वो भी बीत गया। चलिए ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ, आप लोगों ने किया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए यार, कम से कम सौ के ऊपर तो बच्चे होने ही चाहिए, साठ सत्तर अस्सी बच्चे तो ऑफलाइन क्लास में हो जाते हैं। ऑनलाइन क्लास में अगर ढाई लाख बच्चे लगभग हैं, दो लाख पैंतीस हज़ार इस पे हैं और भी चैनल उन पे हैं, तो कम से कम हज़ार पाँच सौ बच्चे तो आने चाहिए ना। और जिनको ये बहुत छोटा लग रहा है, आठ बजे वाली क्लास देखें, रात के आठ बजे कंपटीशन वाली चल रही है उसको देखिए, ठीक है। रात को आठ बजे से आपकी सभी अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए मैथ की क्लास चल रही, सीटेट सुपर टेट, और हमारी कोशिश है आपकी जो डीएलएड बीटीसी की क्लास चल रही थी वो फिर से चलेगी, ठीक है, जल्दी ही चलेगी। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अगला टाइप में देखिए, अभी अभी हमने आपको ये बताया ये वाला भागफल कैसे किया ना, इसमें देखो थोड़ा सा आप लोग कंफ्यूज हो रहे थे ना। अब आगे देखिए अगला में नेक्स्ट टाइप में, जैसे अगर कोई छोटी गिनती को बड़ी गिनती से भाग करते हैं, जैसे आठ से सात में, ये देखिए आपका सिक्स टाइप का भाग है, इसका आप लोग कर लेंगे भागफल की नहीं? देखो आप लोगों ने ट्राई किया, हंड्रेड के लगभग हो गए ना बच्चे। तो भाई कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लेकिन कोशिश करें ना, ये गड़बड़ है।
वीडियो फंस रहा है क्या? अगर फंसेगा तो बता देना। Poonam Mishra ji good evening, Ismail Ali good evening, Brijesh Yadav ji good evening, Ajay Chaudhary, ठीक है भैया। चलो देखिए यहाँ पे समझिए, पांच टाइप का आपने सीख लिया। इसमें अगर हम भाग ले जाएंगे तो कितनी बार जाएगा? आप सबको पता है इसमें एक भी बार नहीं जाएगा। आप कहोगे सेवन तो छोटा है और ये एट तो बड़ा है, लेकिन जाएगा भाग। वो कितनी बार जाएगा? ये पहले जीरो बार जाएगा। और किसी भी गिनती का अगर हम शून्य में गुणा करते हैं तो ये शून्य आता है, और ये सात यहाँ से क्या आएगा, फिर से आ जाएगा। कुछ समझ में आया? आगे देखते चलिए स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि अभी एक नई बैच शुरू हुई, इस वजह से बहुत छोटी छोटी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं, समझिए। ये हो गया। अब फिर से क्या हम जीरो बार ले जाएं? नहीं, क्योंकि अब फिर से जीरो बार ले जाने का कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब नहीं है फिर से जीरो बार ले जाने का। फिर हम ऊपर दशमलव बढ़ाएंगे, यहाँ पर शून्य उतारेंगे। इधर साइड हो सकता है कम दिख रहा हो क्योंकि इधर ये इसमें आके रुक जाएगा, तो मैं इसको उधर कर सकता हूँ क्या? उधर साइड में हल कर सकता हूँ ना। ये लो, इधर ज़्यादा जगह है तो मैं इसको यहाँ पे करूँगा, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा लंबा हो जाएगा और इधर पोडियम है सामने, तो नीचे इसके आगे लिख नहीं पाएंगे, आपको सब दिखेगा नहीं। यहाँ पे देखो, समझो आ, कौन सा टाइप है ये, छः, टाइप छः। देखिए समझिए, सेवन में एट से हमें पता है पहले शून्य बार जाएगा, फिर ये सेवन आएगा, ऊपर हम डेसिमल उतारेंगे, यहाँ पे जीरो आ जाएगा। अब कितनी बार जाएगा? आप सबको पता है सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स ना, लेकिन क्या एट बार जाएगा, नाइन बार नहीं जाएगा क्या? सेवन सेवन जा, लेकिन एट से भाग करना है ना। कितनी बार जाएगा आप लोग बताओ? एट एट जा सिक्सटी फोर, एट नाइन जा कितना होता है सेवेंटी टू, यानी आठ नौ बहत्तर होता है ना। तो भैया हो अगर नाइन बार ले जाओगे तो सेवेंटी टू हो जाएगा, एट टाइम जाएगा तो एट एट जा सिक्सटी फोर, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे सिक्स आएगा। कितना आएगा? सिक्स आएगा। इसके पहले मैंने फाइव टाइप की भाग बता दिया है, बहुत ही बीच में काफ़ी अड़ंगा फंसाने वाली भाग थी, आपने देखा होगा। जो अभी अभी आए हैं छात्र वो इस क्लास को ख़त्म होने के बाद में एक बार रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप शून्य उतार लोगे, ये जन्मसिद्ध अधिकार हो जाता है। अगर एक बार ऊपर दशमलव बढ़ा लिए तो बार बार जीरो उतारते रहो, उतारते रहो, उतारते रहो, कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। आपको पता है जैसे आजकल हस्बैंड वाइफ की शादी हो जाती है ना, तो एक बार शादी हो गई उसके बाद फिर सारा खर्चा हस्बैंड को देना है, देना है, देना है, मतलब फिर उसमें कोई गुंजाइश नहीं है। समझ रहे हो ना आप? कुछ लोग नहीं समझ पाए होंगे, उनको भी बताएंगे बाद में। फिर से देखो कितनी बार जाएगा आप, सात बार जाएगा, आठ सते छप्पन, फिर घटाओगे कितना आएगा जीरो।
अब अभी अभी बताया, फिर से आप जीरो उतार सकते हो, बार बार उतार सकते हो, अनंत बार उतार सकते हो। तो अब फिर कितनी बार जाएगा, आठ पंचे चालीस। यहाँ पर आप एक चीज़ देख रहे होंगे, शुरू में तो बड़ा मुश्किल लग रहा था, लेकिन ये हो गया कंप्लीट, फाइनल हो गया। हो गया कंप्लीट कि नहीं? हम्म, हमारे ही वीडियो पे हमें ही ऐड दिखाएंगे, ये बड़ी मुसीबत है भाई। चलो लिख लिए, इसको नोट कर लीजिए। यहाँ से आपको कुछ समझ में आया कि नहीं? नीचे जीरो आया शेषफल, शेषफल शून्य आया है, जो नीचे छुप रहा है थोड़ा सा, आप समझ लीजिए सभी। शेषफल जीरो आया है, क्या आया है? शून्य आया है। तो ये आपका हो गया छह टाइप की भाग। कितना? छह टाइप की भाग हो गई, सिक्स टाइप की। जितने भी छात्र पूरा कंप्लीट मैथमेटिक्स सीखना चाहते हैं वो PVR Study का ऐप जरूर डाउनलोड करें, ठीक है। विश्वकर्मा जी नौ बार नहीं जाएगा, नौ बार तो कहीं गया ही नहीं, नाइन टाइम नहीं जाएगा कहीं भी, चूंकि फिर वो ज़्यादा हो जाएगा। और कोई चीज़ अगर ज़्यादा हो जाती ना तो गड़बड़ हो जाता है। अगर खाना खाना है, दो रोटी खाना एक ही खाओ चलेगा, लेकिन दो के बदले अगर तुम छः खा लिए ना तो फिर नहीं चलेगा, सब कुछ रुक जाएगा। चलो आगे बढ़ें। इतना ठीक है ना, सभी को समझ में आया कि नहीं बताओ? ये हमारी क्लास स्पेशल रूप से उनके लिए होती है जिनको मैथ में कुछ नहीं आता है, एकदम लड्डू है, मतलब समझ रहे हो, आया समझ में? चलिए बार बार याद दिला रहा हूँ, कंपटीशन की क्लास आपकी चलती है रात के आठ बजे से। एसएससी, बैंक, रेलवे या फिर आपका अध्यापक भर्ती परीक्षा लगभग सबके लिए होता है रात नौ बजे से, तो बेसिक होती है। आप कंपटीशन वाला रात को आठ बजे से देख सकते हैं। कितना बजे से? रात के आठ बजे से। कंपटीशन वाला जरूर देखिए जिनको इसको नहीं देखना है। अब एक और भाग आती है जो हिकनी टाइप की है, देसी भाषा में लोग बोलते हैं, समझ गए होंगे आप लोग। हिकनी एक तो लोग नचाते लट्टू को बोलते हैं, एक कुछ लोग भी उस तरह के होते हैं। देखो यहाँ पे कैसे, आ, ये टाइप नंबर छः था, ये टाइप सात। देखो इसको, देखो समझो, ये ट्वेंटी में अगर हम थ्री का भाग करें तो कितनी बार जाएगा, आप देखो और बताओ सोच के जल्दी से। सभी बच्चे फटाफट पूरा कोशिश करो, जल्दी करो भाई, फटाफट कोशिश करो सभी। पूरा नहीं दिख रहा है, पूरा दिखाएंगे तो फिर बहुत कुछ दिख जाएगा यहाँ पे, मुसीबत ये, इसलिए पूरा नहीं दिखाते हैं। चलो ठीक है, थोड़ा मैं कैमरा नीचे करवा देता हूँ इधर साइड से, लेकिन ठीक नहीं है, हल्का सा। चलो ठीक है, आप दिख रहा है ना पूरा? आ, लेकिन बात क्या है ना, ये पूरा दिखाने के चक्कर में गड़बड़ हो जाएगा ये आ, कि इधर साइड फिर पोडियम अटकाने लगेगा आप लोगों को, आप समझ नहीं पाओगे। चलो अब दिख रहा पूरा, ये हो गया। अब इधर साइड समझिए, इसको हम भाग करेंगे तो कितनी बार जाएगा? बहुत से बच्चे बता दे रहे हैं six point six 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 जो भी है, लेकिन आप यहाँ पे समझिए, यहाँ पे समझिए क्या समझना है, वो ये समझना है कि ये भाग जाएगा नहीं। और इसको बोलते क्या है, जो दशमलव आता है उसको क्या बोलते हैं आप जानते हो? एक होता है टर्मिनेटिंग डेसिमल और एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, मतलब शांत दशमलव और अशांत दशमलव। आप जानते हो कि नहीं? जल्दी बता दो, सभी जानते हो कि नहीं? शांत और अशांत दशमलव जानते हो कि नहीं जानते हो? चलो ठीक है, दिख तो गया ना, ठीक है। अब ये तीन का भाग भैया पहले छह बार जाएगा, पहली बार तो बड़े आराम से चला जाएगा, ये घटाने पर यहाँ पे दो आ जाएगा, इतना ठीक है। अब इसमें थ्री का भाग जाएगा नहीं, चूंकि थ्री ज़्यादा हो गया, दो जो है वो कम हो गया। आप ऊपर डेसिमल यहाँ पे बढ़ाओगे, यहाँ पे जीरो उतार लोगे, और ये तीन छंग अठारह, फिर इस तरह से आपका ये कितना आ गया दो। एक चीज़ आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि आप चाहे जितनी बार आप शून्य उतारते जाओ, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। जिस तरह से बेरोजगार स्टूडेंट काफ़ी ट्वीट किए खूब दस मिलियन तक, और सरकार पे कोई जू नहीं रोंगी, वही हाल यहाँ पे भी है भैया। देखो समझो कैसे, फिर से जीरो उतार लिया, तीन छंग अठारह, घटाओ फिर से दो आया जीरो, जीरो उतारते जाओ, भाग करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, बार बार करते जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, कुछ भी नहीं बदलने वाला, ये ऐसे जाता जाएगा इस तरह से। इस तरह की भाग को हम क्या बोलते हैं, ये ऐसे डाट डाट करके छोड़ देते हैं, हिकनी भाग बोले सीधी सी भाषा में, समझ रहे हो कि नहीं? देखो अब मतलब समझो, मतलब समझो, फाइनल में अगर इसका आंसर लिखना है तो क्या होगा? आप लोगों से कोई पूछे कि चलो बच्चा ये बता दो बबुआ, बहुत पढ़े लिखे हो तुम, इसका मतलब आंसर कितना आएगा? तो इसका आंसर दो हो सकता है, इसका आंसर टू हो सकता है। पता है दो कौन? अरे दो का मतलब वो एक दो वाला गिनती वाला नहीं। एक तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। ये कौन सी भाषा है? जो हाई स्कूल में या इंटरमीडिएट में साइंस वगैरह पढ़े उन्होंने पढ़ा होगा सार्थक अंक और कोटिमान। तो उसके अकॉर्डिंग अगर कोई गिनती लास्ट वाली एक छः से मतलब पाँच या पाँच से बड़ी है तो उसमें एक जोड़ देते हैं, ठीक है, ये तरीका होता है। इसके अलावा इसका जो एक और भी आंसर होता है ज़्यादा क्लियरली में, वो सिक्स पॉइंट सिक्स और सिक्स के ऊपर बार, ये बार का मतलब हजार बार, वो सिर वाला बार नहीं, समझ रहे हो ना, हजार बार लाख बार मतलब अनंत बार, इसका टोपी लगाने का यही मतलब है ऊपर। सभी समझ गए ना? कपिल जी आ रहा समझ में? उषा मिनोचा जी कुछ समझ में आ रहा है? हाँ लिख लीजिए, छाप लीजिए इसको, फटाफट लिख लीजिए, देर मत करिए।
आगे बढ़ें, एक बात आपको याद दिला दें कि जो भी छात्र इस क्लास को आज पहली बार देख रहे हैं वो अगर जल्दी से जल्दी सीखना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से PVR Study का ऐप डाउनलोड कर लें। देखो कमेंट में सबसे ऊपर ऐप की लिंक दी गई है और डिस्क्रिप्शन में भी दी गई है। आप बहुत जल्दी मैथ सीख जाएंगे। और अगर आपके पास टाइम है पर्याप्त तो फिर आप देखते रहें रेगुलर। हमारी क्लासें रात के नौ बजे से होती हैं, लेकिन इसमें बहुत सारी क्लास रिवाइज करवाई जाती बीच बीच में, क्योंकि बच्चों की रिक्वेस्ट आती है रिवाइज के लिए। इस वजह से कोर्स थोड़ा ज़्यादा टाइम में ख़त्म होगा। तो जो भी आपको अच्छा लगे आप ज़रूर करिए। अब इसको कर लोगे आप सभी, जल्दी से बताओ, एक बार बताओ एक ही ध्वनि में कि सभी कर लोगे ना। सेवन प्रकार की भाग मैंने बता दिया, कितने प्रकार की? सेवन प्रकार की। भैया देखो जिनके कमेंट हम ढूंढ रहे हैं वो लोग कमेंट ही नहीं कर रहे हैं, और जिनके कमेंट हम नहीं देखना चाहते वो मार कमेंटे कमेंट कर रहे हैं। चलो ठीक है, ये हो गया छः प्रकार का, सात प्रकार का हो गया। हाँ मैंने आपको कुछ चीज़ें बताया नहीं ना, आ, वो मैं बता देता हूँ। देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, जहाँ पर भाग पूरा पूरा चला जाता है उसे शांत दशमलव या टर्मिनेटिंग डेसिमल बोलते हैं। ठीक है, समझ रहे हो ना। जैसे अभी मैंने भाग किया था, कौन सा नंबर था वो, एट में भाग इससे किया था किसमें, आ, कितना आया था ये, एट सेवन फाइव लगभग इतना आया था ना, क्यों यही आया था ना एट सेवन फाइव। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, ये फाइनल में हो गया, नीचे जीरो शेषफल आ गया था, आया था ना। तो इसको क्या बोलते हैं आप जानते हो, क्या बोलते हैं जानते हो भैया? हो बच्चा हो, इसको बोलते हैं क्या पता है, इसको बोलते हैं शांत दशमलव, शांत दशमलव, या फिर इंग्लिश में इसको पढ़ते हैं सीबीएसई वाले लड़के लड़कियां का पढ़ते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल है ये। ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं? आगे बढ़ें। काजल राज, देखिए नीचे मैसेज चल रहा है ना, उसमें नंबर दिख रहा है ना, आप उस पर संपर्क कर सकती हैं। भैया देखो ये क्या बज रहा है, चलें आगे, क्यों हो गया? हाँ आप कहोगे अशांत वाला क्या कहाँ गया भाई, वो क्या है? देखो नॉन टर्मिनेटिंग में वो है, जैसे एक प्रकार से अगर हम आपको दिखाएं अशांत दशमलव, जैसे अगर एक छोटा सा भाग यहाँ पे दें, यहाँ पे देखो वन से वन में सेवन का भाग करो तो इसका जो आंसर आएगा आप भाग करके देख लेना, बड़ा ही अजीब टाइप का आएगा, बड़ा ही खतरनाक आएगा। भाग करके देखो जीरो पॉइंट One four two eight five seven one four ऐसे ऐसे आएगा, कुछ बहुत बड़ा सा आएगा, मतलब कभी खत्म नहीं होगा, इसकी कोई एंडिंग नहीं है, समझ रहे हो ना। तो इसको क्या बोलेंगे, नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल बोलेंगे। जैसे अभी अभी मैंने आ, वो बीस वाला किया था, तीन से भाग किया था बीस में ना, सिक्स पॉइंट सिक्स और बार बार गया था हजार बार ना। तो ये सभी क्या होते हैं, टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, इन्हीं को बोलते हैं। समझ गए ना सभी बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप समझिए और सीखिए। सात टाइप की भाग आपने देखा, ये हो गया टर्मिनेटिंग डेसिमल। अब हम बढ़ते हैं आठवां टाइप में, भाग का आठवां प्रकार। आठवां प्रकार बड़ा ही खतरनाक है, बहुत ही डेंजरस है। इसको देखो आठवां टाइप में क्या कहता है, यहाँ पे समझिए आप सभी। यहाँ तक दिख रहा है, लगभग वहीं तक दिख रहा है जहां तक ये लिखा है, ठीक है। यहाँ पे देखो आप, type T Y P E type आठ, ये आठवां टाइप का है। जब हमें वन से भाग करना पड़े, किसमें, वन से नहीं, वन में सेवन से। अब यहाँ पे समझो, सेवन से वन में भाग कर रहे हैं, कितनी बार जाएगा जरा आप सोच के बताओ। इसका भागफल जो आएगा या फिर इसका जो आंसर आएगा फाइनल में, वो बड़ा अजीब टाइप का होगा, बहुत कुछ सिखाएगा एक साथ में थोक रेट में। जरा देखो क्या, अब समझो भाई बबलू जी आ रहा कमेंट आपका, सेवन से कितनी बार जाएगा, आप सबको पता है, मैंने बार बार बताया है। देखो कमेंट देखने से बहुत डिस्टर्ब होता है, लेकिन दिल है कि मानता नहीं, बात ये है। ये जीरो बार जाएगा ना, वन आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, डेसिमल बढ़ाएंगे, ऊपर दशमलव बढ़ाएंगे, यहाँ पे जीरो उतार लेंगे, सात एक कम सात, फिर घटाओगे तीन आएगा। एक बार दशमलव बढ़ा लो तो बार बार जीरो उतार सकते हो नीचे, इसको मैंने आपको बहुत पहले बता दिया है, हाँ बहुत पहले बता दिया ना। आप देखो समझो, तो बच्चा यहाँ पे मैंने क्या किया, शून्य उतार लिया। अब फिर से आप सेवन का भाग ले जाओगे कितनी बार, हम सबको पता है ये सब कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें बीच बीच में इसमें हमें सीखने को मिल रही हैं जो हम लोग प्राय नहीं जानते हैं। अगर आप शुरू से क्लास को देख रहे हो तो आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। तो ये फोर बार जाएगा, घटा लो कितना आया दो। अब देखो समझो, आगे समझो, मतलब की बात को समझो और समझते चलो। फिर से एक बार यहाँ पे शून्य लिखोगे आप, और सात चौक अट्ठाईस गया था ना, कितनी बार जाएगा जरा बताओ। सात तरीक इक्कीस, मुझे लग रहा तीन बार भी ज़्यादा हो जाएगा। और फिर कितनी बार जाएगा ये, दो बार, कितनी बार, दो बार। यहाँ से घटाओगे छः आएगा। फिर से आप क्या करोगे भैया, नीचे जीरो उतार लोगे, नीचे आप शून्य उतारोगे, और सात अठे छप्पन, कितना फिफ्टी सिक्स, घटाओगे चार आएगा।
अब फिर से क्या करोगे, यहाँ पे नीचे शून्य उतार लोगे, फिर से आप यहाँ पे क्या करोगे, शून्य उतार लोगे। अब ये सात पचे पैंतीस, सात छंग बयालीस, पांच बार जाएगा। मुझे नहीं लगता कि इसका कोई अंत होगा क्या, ये जाता जाएगा जाता जाएगा, इसका कोई फाइनल आंसर नहीं आएगा। अगर कोई बता सकता है तो बता दो, मोबाइल से नहीं करना, कैलकुलेटर से नहीं करना, खुद से करके बताओ। चलो जल्दी करो सभी बच्चे बताओ। जूली प्रजापति जी मोबाइल से किया ना आपने, लारू भाई, गेम टीवी, कपिल करणकोट, भाई ये नाम इनके जो अजीब अजीब से हैं ना, ये हमारे यूपी बिहार वाले नहीं हैं, ये उड़ीसा से हैं या पश्चिम बंगाल से हैं या आसाम से हैं, तो वहाँ पे कुछ इस तरह से नाम होते हैं उड़ीसा या आसाम वगैरह में, है ना। मैं सही बोल रहा हूँ ना? तो यूपी बिहार वालों के नाम ऐसे नहीं होते हैं, इसलिए आप लोग कंफ्यूज मत होना। आपको पता है आसाम या उड़ीसा शायद वहाँ के लोग अपने लास्ट के नाम में, नाम के बाद में अधिकारी लगाते हैं। जैसे अगर आपका नाम अन्नू है तो नाम लिखेंगे अनु अधिकारी, मुकेश अधिकारी। हमारे यहाँ लोग अधिकारी मतलब साहब अफसर जानते हैं, है ना। तो ये हर जगह की अपनी अपनी जो है स्टाइल है, भाषा है, जैसे भी समझ लो। चलें फिर, ये आप समझ गए। इसका फाइनल आंसर अगर बोलें तो यहीं पे छोड़ देंगे, बाद में डॉट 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 कर देंगे, इसमें कोई कुछ क्लियर नहीं आ रहा है। इसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल। देखिए अगर आप डिटेल में डेसिमल वाला पढ़ोगे तो वहाँ पे आपको पढ़ाएंगे। एक होता है रिक्वायरिंग, नॉन टर्मिनेटिंग रिक्वायरिंग या नॉन रिक्वायरिंग, ऐसे कुछ होता है ना डेसिमल में, वो भी पढ़ाएंगे जब आप रेगुलर आगे वाला क्लास पढ़ोगे स्टेप बाय स्टेप तब। सभी समझ गए ना? चलिए तो ये हो गया। इस तरह से आपने क्या सीखा आज? आठ प्रकार के भाग देखा ना, नौ प्रकार के। एक और भी है, इसको भी कर लो। अभी जो मैंने बताया था दो सौ तेईस को नौ सौ नब्बे से भाग करो, किसमें? दो सौ तेईस में नौ सौ नब्बे का भाग करो। चलो जल्दी आप सभी इसको कर लेना, इसी नाइन टाइप का है। देखो बच्चा, जैसे ये नंबर है ट्वेल्व ना, बारह, इसको किस किस संख्या से भाग देने पर यह कंप्लीटली कट जाएगा और जिससे ये पूरा पूरा कट जाएगा वही क्या होंगे, इसके फैक्टर होंगे। क्या होंगे, इसके फैक्टर होंगे। जैसे देखो यहाँ पे समझो, आ, अगर हम यहाँ पे ट्वेल्व ले लेते हैं बारह, और इनको एक एक नंबर पे ट्राई करते हैं। नेचुरल नंबर ट्वेल्व से स्टार्ट होती है, आप सबको पता है, बहुत अच्छे से जानते हो आप सभी। तो भैया हो, अगर इनको बारह से हम भाग करें, आओ चलो देखते हैं। ट्वेल्व में वन से भाग करो, हमें पता है ये वन वन जा वन, ये जीरो आएगा, टू उतार लोगे, वन टू जा टू, ये आपका फाइनल में शून्य हो गया। मतलब कि आपका जो क्वेश्चन आया, भागफल आया, वो ट्वेल्व आया। हम ये कह सकते हैं कि वन से ये कंप्लीटली डिवाइड है, वन से कंप्लीटली डिवाइड है, है ना। इसमें इंक डाल दीजिए, लीजिए।
दस पंद्रह, ओके, ये हो गया। इसी तरह से अगर आप इसको दो से भाग करोगे तो दो से भी पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा, कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? हो जाएगा ना। अब देखो दो से भी कट जाएगा। अगर हम तीन से करें तो हो जाएगा कि नहीं? सुजीत शर्मा जी, आशीष कुमार, बातें हमारी समझ में आ रही ना? तो दो से हो जाएगा, तीन से भी हो जाएगा, चार से भी हो जाएगा, पाँच से और छः से। बोलो हो जाएगा कि नहीं? आ, जो लोग ध्यान से नहीं देख रहे हैं ना, गड़बड़ हो जाएगा बच्चा। पाँच से नहीं होगा ये। देखो पाँच से क्यों नहीं होगा? पाँच से कुछ लोग कह रहे होंगे हो तो रहा, ये क्या है ऐसा बता रहे नहीं होगा। देखो कहानी समझ लो एक्चुअली क्या है। अगर हम बोलेंगे कि ये पाँच से डिवाइड हो जाएगा तो ऐसा सही है नहीं। देखो कैसे नहीं सही है, यहाँ पे समझो पूरी कहानी। अगर हम पाँच से इसको भाग दें, आप यहाँ पे समझने की कोशिश करो आगे साइड में, हम जो पीछे लिख दिए उसको मत देखो, जो हमारे सामने दिख रहा वो देखो। यहाँ पे देखो आगे, समझो आगे मतलब की बात। बच्चा पांच से बाबू इसमें भाग तो जाएगा, ऐसी बात नहीं कि नहीं जाएगा। ये देखो पांच का भाग इसमें जाएगा, फाइव टू जा टेन होता है, हम सभी जानते हैं। इसमें सब्ट्रैक्ट करोगे टू आएगा, और चूंकि हमें पॉइंट में नहीं ले जाना है, हमें शेषफल बचाना है, इस कारण से मतलब एक प्रकार से ऐसे बात करें तो हमें सिर्फ और सिर्फ पूर्ण संख्याएं लिखना ऊपर, दशमलव नहीं बढ़ाना है। तो ये कंप्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा है, मतलब अपने मन से नहीं हो रहा है, जबरदस्ती कर दो अलग बात है, लेकिन फिर जबरदस्ती वाला काम यहाँ हमें करना नहीं है। तो ये हम बोलेंगे कि पांच से ट्वेल्व कंप्लीटली डिवाइड नहीं है, जिसे हिंदी में बोलते हैं पूर्णतः विभाज्य नहीं है। बात समझ में आई ना? पांच से बारह पूर्णतः विभाज्य नहीं है, इसलिए पांच इसमें इसके गुणनखंड में नहीं आएगा, इसके फैक्टर में नहीं आएगा। B N S education trust जी बताइए, कुछ आ रहा समझ में? आ रहा ना भैया? चलो देखिए, आप ही लोग हमारा सब कुछ है, प्यार विश्वास साथ, आप ही लोगों से तो सब कुछ हो रहा है। तो आप लोगों से निवेदन है क्लास को लाइक जरूर करें, ठीक है। जितने भी नए साथी आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि घर बैठे पढ़ सकें। ये आपकी जिम्मेदारी है, हम एक दूसरे को समझ के चलेंगे, बेहतर होगा और बहुत आगे बढ़ेंगे, है ना। चलिए एक दो तीन चार छः इतने से कट जाएगा। अच्छा एक बात कोई बताए, ये जो ट्वेल्व है इसके अलावा और किसी भी संख्या से कंप्लीटली डिवाइड होगा क्या? कोई बताए एनीवन? देखो होगा, होगा। कोई भी संख्या खुद से सदैव विभाजित होती है। हमारे अंदर कितनी गलतियां हैं, कितनी कमियां हैं, हमने कितनी चोरी किया, कहां कहां बेईमानी किया, हमें सब पता है। ऐसा नहीं कि हमें ही पता है, तुमको भी पता है तुम क्या क्या कियो, कहां कहां कियो, है ना। तो उसी तरह से इनकी क्या कहानी होती है, चाहे संख्या भाज्य हो अभाज्य हो, किसी भी प्रकार की हो, अच्छी हो खराब हो, खुद का वो सदैव क्या होती है, गुणनखंड एक प्रकार से बात करें तो।
मतलब आप समझ पाए कि नहीं? आरती सिंह जी आ रहा कुछ समझ में? आप देखिए आगे कहानी क्या कहती है, समझिए इधर साइड में। तो ये ट्वेल्व से भी डिवाइड होगा। इस तरह से हम कह सकते हैं कि बारह के जो गुणनखंड हैं वो क्या क्या हैं? एक, दो, तीन, चार, छह और बारह। ठीक है, इसमें किसी को कोई आपत्ति है तो बता दो, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, एक पैसे का टेंशन नहीं लेना। अगर वीडियो में कोई दिक्कत आएगी तब भी बता देना, लेकिन आपका इंटरनेट चलते रहना चाहिए। बबीता कुमारी जी कमेंट आपका आ रहा है, बबीता कुमारी जी आपका कमेंट हमें दिख रहा है, ठीक है। राधिका यदुवंशी जी ठीक है। हम बात करने वाले हैं कुछ और। ये तो था गुणनखंड, क्या था बच्चा ये? ये था भैया गुणनखंड, जिसे बोलते हैं हम लोग फैक्टर। एक होता है प्राइम फैक्टर। क्या कोई इसमें से बताएगा कि दी गई संख्याओं में प्राइम फैक्टर मतलब बारह का प्राइम फैक्टर क्या होगा, जिसे बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड ना। हम्म, यही तो होता है ना, प्राइम मतलब अभाज्य। चलो मैथ की लैंग्वेज में, इंग्लिश में जाओगे तो बड़ी लंबी कहानी, मुझे नहीं पता। फैक्टर। अब यहाँ पे समझो अगला क्या है, अभाज्य गुणनखंड। आप लोग मुझे बताओगे, सभी बताओगे कि बच्चा हो अभाज्य गुणनखंड ट्वेल्व का क्या होगा। मैंने गोच पोच के जैसे भी लिखा, आप समझते चलो, ठीक है, समझते चलो। कोई तो बताओ यार, मैंने एक सवाल पूछा छोटा सा नन्ना सा कि ट्वेल्व का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, कोई बता रहा है भाई? एकेडमिक शिवम कुमार, ट्वेल्व का अभाज्य गुणनखंड। अनुपम यादव, सब ठीक चल रहा है बच्चा, इंटरनेट आपका गड़बड़ है। कल्पना जी बता रही चौबीस। हाँ मतलब तुम लोग कौने ग्रह से आए हो भाई, धरती से आए हो चंद्रमा से भी उतरे हो एक आध लोग? मैंने पूछा है फैक्टर और तुम पता नहीं क्या बता रहे हो। अरे जाग रहे हो ना, नहीं तो पानी वानी मार लो मुंह पे थोड़ा सा, सो रहे हो तो जग जाओ। अभाज्य गुणनखंड, ये अभाज्य संख्याएं हैं मिस्टर हर्षित उर्फ पांडे इंटरप्राइजेज जी, जो आप लिख रहे हो ये अभाज्य संख्याएं हैं। हमने ये नहीं पूछा था, हमने पूछा अभाज्य गुणनखंड, वो भी किसका, ट्वेल्व का। तो बच्चा हो जो ये गुणनखंड आए थे इसमें से कौन कौन संख्याएं अभाज्य हैं, कौन कौन सी संख्याएं अभाज्य हैं? एक है, दो है और तीन है, बस यही ना। लेकिन जब हम ये वाला तरीका करते हैं फैक्टर वाला, ये ऐसे जो निकालते हैं, ये दो छंग बारह और फिर दो से भाग करेंगे दो तिहाई और ये तीन, तो ये दो दो और तीन, तो बारह का जो अभाज्य गुणनखंड है वो दो दो और तीन होगा। मतलब कुल मिलाकर के कहने का ये है फाइनल में कि उनका अगर हम मल्टीपल करें तो वो संख्या आ जाए, है ना। आप समझ पाए ना। इसमें आप एक चीज देखोगे, जितनी भी संख्याएं हैं, जितनी भी नंबर यहाँ पे ये फैक्टर आए हैं वो सभी अभाज्य हैं कि नहीं? जल्दी से आप लोग बताओ फटाफट।
बताइए, सभी बच्चे जवाब दीजिए, सभी बच्चे बताओ फटाफट, आएगा कि नहीं? हम्म, आएगा ना? अब एक बात बताओ, एक दूसरा अगर हम छोटा सा नंबर यहाँ पर आपके लिए देते हैं, आप लोग इसमें ट्राई करोगे, ठीक है, सभी ट्राई करोगे। यहाँ पे समझो, अच्छे से समझना प्यार से, यहाँ पे देखो कैसे, अच्छे से समझना प्यार से। ये तो आप समझ गए। अगर हम इसमें एक नंबर दूसरा दे देते हैं, क्योंकि अभी हमने स्टार्ट किया इसलिए हम छोटे-छोटे स्टेप से चलेंगे। मैथ एक ऐसा विषय है ना जिसमें अगर अभी हम आपको बड़ा सा सवाल दे देंगे तो आप सोने लगोगे। ये नींद की गोली से ज़्यादा अच्छा काम करती मैथ, नींद बहुत मस्त आती है अगर सवाल नहीं आता, और अगर सवाल आ रहा है ना तो ये प्यार मोहब्बत से भी ज़्यादा आगे बढ़ जाती है। जैसे लोग कहते हैं ना उसमें नींद नहीं आती, फिर इसमें भी नींद नहीं आती है। लेकिन अगर जब सवाल समझ में आ रहा हो तब, नहीं आ रहा हो तो ये नींद का गोली बन जाती है। चलो देखो इधर, अगला एक और भी नंबर है थर्टी सिक्स। आप लोग मुझे इसका फैक्टर और प्राइम फैक्टर दोनों बताओ। चलो जल्दी से हर एक बच्चा कमेंट करेगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। जल्दी करिए, फैक्टर एंड प्राइम फैक्टर दोनों बताओ सभी। चलो फटाफट, हम देख रहे हैं हर किसी का कमेंट। जल्दी करो बच्चवा, चलो फटाफट जल्दी करो, जल्दी जल्दी, देर ना करो। हो गया, आगे बढ़ें। देखिए आप लोग अगर यहाँ पर हमारी बातों को समझ पा रहे हो तो आप बता ले जाएंगे। कौन कौन बता रहा भाई? देखो कमेंट हमें थोड़ा सा रुक रहा है अभी, एक मिनट रुक जाओ, आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। ओके वेरी गुड, जल्दी करिए फटाफट। देखो प्राइम फैक्टर एक प्रकार से अगर हम बात करें तो सबसे पहले पॉसिबल फैक्टर की बात करें। देखो फैक्टर कई तरह के होते हैं, एक पेयर फैक्टर होता है। पेयर फैक्टर आप जानते हो क्या होता है? मतलब दो ऐसी नंबर जिनका मल्टीपल करने पे थर्टी सिक्स आ जाए, तो वो हम यहाँ पे बात नहीं कर रहे हैं अभी, ठीक है। अगर आप PVR study apps वाली डिटेल वाली क्लास देखोगे तो वहां पे ये सारी बातें आपको मिल जाएंगी। और आपने अगर ऐप डाउनलोड नहीं किया तो प्ले स्टोर से अभी तुरंत डाउनलोड कर लें और आगे देखते रहें, आगे बढ़ते रहें। देखिए यहाँ पर आगे समझिए हमारी बात, क्या हम बोल रहे हैं वो चीज़ समझना। कमेंट में सबका देख रहा हूँ भाई। रोहित कुमार जी बहुत अच्छे बच्चा, Ajay Kumar U S S academy, DGP gamer जी बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। जो भी छात्र इस समय फोन कॉल कर रहे हैं उनसे विनम्र निवेदन है, फोन कॉल ना करें, सुबह दस बजे के बाद करें या रात ग्यारह बजे के बाद। चलो।
थर्टी सिक्स क्या है भैया ये थर्टी सिक्स? एक बात बताओ, छत्तीस में हम अगर एक से भाग करेंगे तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, शेषफल जीरो आएगा ना, शून्य आएगा ना। प्यार से समझना, अगर हम वन से इसको भाग करेंगे तो जीरो आ जाएगा, पक्का है। यानी वन क्या है इसका पॉसिबल फैक्टर है। देखो इसके संभव गुणनखंड जो है वो मैं लिख रहा हूं, कितने गुणनखंड मतलब कौन कौन सी संख्याएं इसके गुणनखंड होना संभव है। और अगर प्राइम फैक्टर की बात आएगी, अभाज्य गुणनखंड की, तब फिर सबको नहीं लिया जाएगा। आपको पता है जब एग्जाम होता है तो सब बच्चे बैठते हैं, एसएससी का उदाहरण ले लो, रेलवे का ले लो, कुछ भी ले लो, आप ग्रुप डी तक ले लो, लेकिन उसमें जब सिलेक्शन होता है ना तो केवल प्राइम फैक्टर बचाए जाते हैं, बाकी सब निकाल दिए जाते हैं। समझ रहे हो कि नहीं आप? देखो इधर साइड में तो दो भी इसका फैक्टर पॉसिबल है। क्यों पॉसिबल है नहीं समझ में आएगा अभी बता दूंगा, कमेंट करना, ठीक है। इसका फैक्टर तीन भी पॉसिबल है, चार भी पॉसिबल है, लेकिन पांच नहीं है। क्यों? क्योंकि पांच से भाग करोगे थर्टी सिक्स में तो क्या आ जाएगा भैया, पांच से भाग करोगे बबुआ तो क्या आ जाएगा, शेषफल आ जाएगा। छह भी इसका पॉसिबल फैक्टर है, सात आठ नौ दस ग्यारह नहीं होगा, बारह भी होगा, और इसका पॉसिबल फैक्टर में अठारह भी आ जाएगा। और क्या आ जाएगा, अठारह के बाद छत्तीस आ जाएगा डायरेक्ट। आप मुझे ये बताओ कि इसके कुल कितने फैक्टर हुए, जल्दी से कोई बता दे गिन करके। चलो थर्टी सिक्स के कितने नंबर ऑफ पॉजिटिव फैक्टर हैं? पॉजिटिव तो सब हैं फिलहाल, सॉरी पॉसिबल बोले, संभव। जवाब दीजिए। Ravishankar, Himanshu Mishra, Julie Prajapati, life high study आप भी आ गए। और साहब बताइए ठीक ठाक हो ना आप? सनी, किरण मौर्य, उषा जी बताइए, विकास कुमार टेक्निकल भाई आप भी बता दो ना यार। सभी को समझ में आ रहा ना, मजा आ रही ना? वीडियो फंस तो नहीं रहा है ना, चल तो रहा है ना अच्छे से? चलिए ठीक है। ये जो फ़ोन कॉल करके डंडा करें, इनसे निवेदन है कि इस टाइम फ़ोन कॉल ना करें, चाहे जितना वो परेशान हो जाएंगे, कॉल उठने वाली नहीं है, सुबह के टाइम उठेगी। थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, मुझे लग रहा है ये बहुत छोटा दिख रहा है, मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है, आप लोग बोल भी नहीं रहे हो। हाँ क्वालिटी तो बेहतर होगी, लेकिन हाँ थोड़ा सा बहुत मतलब दूर लग रहा था। चलिए अब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। कुल आठ पॉजिटिव, पॉजिटिव नहीं पॉसिबल, मैं कब भूल जाता हूँ क्योंकि मुझे हिंदी आती, इंग्लिश तो आती नहीं। आठ संभव गुणनखंड है। अब हम बात करें प्राइम फैक्टर की, आप लोग बताओ प्राइम फैक्टर मतलब अभाज्य गुणनखंड, आप सभी बताओ अभाज्य गुणनखंड।
इसके अभाज्य गुणनखंड कौन कौन से होंगे जरा सोच के बताओ आप सभी, जल्दी करिए, फटाफट जवाब दीजिए। कितना आएगा भाई, कितना आएगा? जूम हो गया ना, अब कोई दिक्कत नहीं ना, आप बेहतर दिख रहा है ना, पहले से ज्यादा मस्त दिख रहा होगा, काफी दूर था यार, तुम लोग कभी कभी बोल दिया करो कम दिख रहा है, अच्छा नहीं दिख रहा है, छोटा दिख रहा है, मोटा दिख रहा है, हम उसके अकॉर्डिंग चेंजिंग कर देंगे ना, जैसे आपका आदेश होगा वैसे तो करेंगे ना हम। चलो तो भैया हो, इसके जो प्राइम फैक्टर की अगर हम बात करें, प्राइम मतलब आप समझ रहे हो क्या होता प्राइम का मतलब? कहीं से लाइट थोड़ा बहुत चमक रही, क्या लग रहा है मुझे, इसका ही लाइट चमक रहा है, कहाँ चमक रहा है? लैपटॉप की स्क्रीन चमक रही है, उसका थोड़ा नीचे करिए, हल्का सा नीचे को डाउन करिए। आ, कहीं से थोड़ा बहुत आ रहा है, इसको उधर रखिए, ये पकड़िए, यही था मुझे लग रहा है। हाँ थोड़ा बहुत, ओके ठीक है। अच्छा ये यहाँ से हो रहा है, पर्दा वगैरह क्लोज कर दीजिए, थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए अब ठीक है। हाँ तो हम क्या बात कर रहे थे अभी तक, प्राइम फैक्टर ना। देखिए ये इधर साइड में आ जाओ, ये थर्टी सिक्स है ना, ये सबसे अच्छा तरीका है प्राइम फैक्टर निकालने का, सबसे अच्छा तरीका है ये। आप एक काम करिए, उधर से जाके कैमरा थोड़ा इधर करिए, उधर छूट रहा है, पीछे स्क्रीन में दिख रहा है हल्का, उधर उधर देखिए छूट रहा है स्क्रीन पे ना, ये थर्टी सिक्स। अब इधर देखिए, समझिए, यहाँ पे समझिए, अगर हम इसे दो से कंप्लीटली डिवाइड करेंगे, आपको पता है हो जाएगा ना, दो से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा ना, स्क्रीन में समझ में आ रहा है ना आपको, वही दिखाना है बस, ठीक है। अब देखो ये दो से अगर भाग करेंगे अठारह आ जाएगा, फिर से आप दो से भाग करोगे अगर अठारह में तो नौ आ जाएगा, और अगर नौ में तीन से भाग करोगे तो तीन आ जाएगा, फिर तीन, यानी कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि इसके जो प्राइम फैक्टर हैं वो दो, दो और तीन और तीन, यानी इसे आप शॉर्ट फॉर्म में दो का घात दो और ये तीन का घात दो या तीन का स्क्वायर बोल सकते हो। सभी को समझ में आया ना? A factor that is a prime number, in other words any of the numbers that can be multiple to give the original number is called prime factor. जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको किरण मौर्य जी इंग्लिश बताने के लिए। वैसे भी मुझे इंग्लिश नहीं आती थी तो मैंने बता दिया फिलहाल इंग्लिश में। जो लोग सुनने वाले हैं वो सुन लें। देखिए ये ट्रांसलेटर का काम करेंगी भाई, अच्छा रहेगा। वैसे भी मुझे इंग्लिश नहीं आता। चलिए, तो हमें पता है बहुत से हमारे सीबीएसई बोर्ड के भी स्टूडेंट्स आते हैं और उनको काफ़ी अच्छे से इंग्लिश में मालूम होता है। तो अभी इंग्लिश की क्लास आपकी चलेगी इंग्लिश मीडियम में, लेकिन अभी नहीं हो रही।
आप समझ पाए कि नहीं? लो पूरा कर देता हूं। ये थ्री से इसको करोगे फिर थ्री से वन। अच्छा एक बात बताओ, ये सबको समझ में आया कैसे हुआ कि नहीं? नहीं अगर समझ में आया तो बता दो भैया। व्लादिमीर पुतिन जी बताइए। अजय चौबे, अरविंद, प्रिया चौधरी जी, जैसे आप लोग लिखें ये गलत है, कामा बीच में लगाना बहुत ही जरूरी है। रोहित कुमार, नीलिमा यादव, और कोई एनीवन? दो दो, ये कामा लगाया हूं बीच में मैं, ये दो हजार दो सौ तैंतीस नहीं लिखोगे गलत है फिर वो। कहीं भी अगर इस तरह से लिख के आ गए ना सब सत्यानाश हो जाएगा, समझ रहे हो ना? आगे बढ़े फिर हम। चलिए, कमेंट ज्यादा देखने से नुकसान होता है। तो ये आप समझ गए। अब कुछ नंबर हम लेते हैं मजेदार, क्योंकि आप कहोगे ये तो इतना आसान आसान बता रहे हैं, इसमें तो मजा आ नहीं रही है। अब ऐसे नंबर लेंगे जिसमें तुम लोग का दिमाग लगाना पड़ेगा, खोपड़ी की बत्ती जला करके। देखो कैसे, यहाँ पे समझो, अब समझो और प्यार से समझो सभी। देखो नंबर मैं क्या लाया हूं, जरा देखो ध्यान से देखो। नाइन सिक्स नाइन, चलिए नाइन सिक्स नाइन। सबसे पहले आप ये बताओ इसके कुल कितने पॉसिबल फैक्टर हैं, कितने संभव गुणनखंड हैं, जल्दी करिए। इसके कुल कितने संभव गुणनखंड हैं बताइए, आप ही से पूछ रहा हूं साहब, जवाब दीजिए ना। और हाँ, वो कौन कौन से हैं? यशोदा मौर्य जी बताइए, जवाब दीजिए। नरेश सैनी, आकांक्षा रावत, आप सभी लोगों को मिल करके बताना है, अकेले कोई कुछ नहीं करेगा। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती, है ना। और लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती। ये लाइनें सही हैं, परिणाम भी आपको दिख रहा होगा कुछ ना कुछ। कोई बता रहा दो, भैया हर्षित जी, हर्षित पांडे जी गलत है। देखिए कैसे, अगर हम इसके फैक्टर की बात करें तो हमें ये भाग कर करके ट्राई करना पड़ेगा। ये नाइन सिक्स नाइन, आपको थोड़ा सा आइडिया बताता हूं मैं, पढ़े लिखे की तरह आप यहाँ पे दिमाग का प्रयोग करिए। सबसे पहले आपको इसको नंबर को देखना है प्यार से, मतलब बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा बहुत प्यार से। ये किस प्रकार की संख्या है, इसकी प्रकृति क्या है, ये कौन से समूह की है, कौन से ग्रुप की है। तो इसका लास्ट का डिजिट नाइन है, ये एक विषम संख्या है। क्या है ये? एक विषम संख्या है। और चूंकि लास्ट का जो डिजिट है ये क्या है, नाइन है और सिक्स नाइन है, इस प्रकार से ये लग रहा है ये भाज्य संख्या है। विषम है और भाज्य है, यानी ये सम संख्या से तो डिवाइड नहीं होगी, कतई नहीं होगी। कहने का ये मतलब ये किसी भी सम संख्या से नहीं कटेगी, दो चार छह आठ दस बारह अठारह अट्ठाईस किसी से नहीं कटेगी। अब बारी आती है विषम संख्या से कटेगी। अब विषम संख्या की शुरुआत कहाँ से होती है?
बताइए, जवाब दीजिए। तो चलो फटाफट कर लो, सबसे छोटी संख्या से तो कटेगा नहीं। जैसे एक स्टेप आप आगे बढ़ोगे आपको मिल जाएगा, दो से नहीं कटेगा, तीन से कटेगा, ठीक है। किससे कटेगा बचवा? ये तीन से कटेगा बबुआ, ये तीन से कटेगा। चलो तीन से भाग करके मुझे बता दो कितना आएगा जल्दी से। तीन तरीक का नौ, तीन दूना छह और तीन तरीक का नौ, ठीक है। तो ये इसका एक फैक्टर हो जाएगा तीन। ये सभी जानते हैं भाग करना, इतना तो आप लोग सीखे ही हो बचपन से। ऊपर से छः उतार लिया, तीन दूना छः, और ये जीरो, ऊपर से नौ उतार लिया और ये तीन दूना छः। हाँ गड़बड़ है, तीन तरीक का नौ मतलब थ्री टू थ्री। अब सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप पे पहुंच गए हो। अच्छा एक बात ये बताओ बच्चा, कोई भी ये 323 किससे कटेगा? जो सबसे पहले बताएगा हम जान लेंगे कि वो मैथ सबसे पहले सीख लेगा। ऐसा नहीं कि जो नहीं बता पाएगा वो नहीं सीख पाएगा, समझ रहे हो ना? It's going to difficult but difficult does not mean impossible. English हमारी भले ही गड़बड़ हो लेकिन आप मतलब समझ गए होंगे, है ना। वैसे इंग्लिश मुझे आती नहीं, कभी कभी हम कोशिश करते हैं दो चार लाइनें इंग्लिश में बोल देते हैं, लोग मजा ले लेते हैं बस थोड़ा सा। चलिए वीडियो नहीं चलेगा, रुकेगा तो आप बताइएगा, ठीक है। सुन रहे हैं ना? आगे चले, कोई बताएगा इसका? एनीवन? डीजीपी गेमर, बच्चा तुम तो बहुत लंबा बता दिए कहानी, हाँ ठीक है, बहुत अच्छे भाई। बालाजी कांत गलत है बच्चा, बिल्कुल गलत है। चलिए देव दबाई जी, देखो नंबर जा रहा ना बाबू स्क्रीन पे, आप नंबर लिख लो, दिन में संपर्क करना, और PVR study app download करके आप जाके अभी ज्वाइन कर सकते हो, आज ही कर सकते हो तुरंत। प्ले स्टोर पे हमारा ऐप उपलब्ध है, देखो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी गई है। अनुष्का शुक्ला काय को मुंह बना रही? हाँ हमारी इंग्लिश इतनी खतरनाक है कि मुंह टेढ़ा हो जा रहा सुन के। चलो तो 323 जो कटेगा, अगर हम बात करें तो 17 से कटेगा। किससे कटेगा? 17 से कटेगा। तो हम ये कह सकते हैं, इधर साइड में देख लो सब स्टेप बाय स्टेप, नौ छः नौ, तीन से भाग करे थे तो 323 आया था। हाँ अब 323 को हम किसी से भी भाग करके देख लें, सात नौ ग्यारह किसी से नहीं कटेगा, ये डायरेक्ट कटेगा तो कटेगा किससे? 17 से कटेगा। सत्रह एकम सत्रह, ये देखो घटाओ, बारह में से सात गया पाँच।
दो दो में से एक गया एक और ये तिरपन, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन, सेवनटीन नाइन जा वन फिफ्टी थ्री। यानी आप कह सकते हो कि इसके जो पॉसिबल फैक्टर हैं वो क्या क्या हो सकते हैं, थ्री, सेवनटीन और एक नाइनटीन, चूंकि नाइनटीन तो आया ही है, और एक अभी आया था बड़ा खतरनाक तीन सौ तेईस। क्यों, ये भी तो इसका फैक्टर हो सकता है कि नहीं, तीन सौ तेईस तिहाइयां हो जाएगा ना। तो नॉर्मली हमने मोटे मोटे जो फैक्टर थे वो इसके लिख दिए, ये इतने इसके क्या हैं, पॉसिबल फैक्टर हैं, है ना। इसके अलावा और भी नंबर हैं, जैसे रविशंकर वगैरह बता रहे भाई 51, 57 और भी हो सकते हैं, लेकिन हम बात करने वाले मुख्य रूप से आपको प्राइम फैक्टर सिखा रहे हैं, बाकी ये सब भी हो सकते हैं। हाँ हो सकते हैं, देखो कैसे बनते हैं। एक्चुअली दो को आपस में गुणा कर लो तो एक नई संख्या बन जाएगी, वो भी इसका क्या होगी, फैक्टर होगी। भाई सीधी सी बात है, सत्रह का इसको उन्नीस में गुणा करो तो क्या होगा, एक नई संख्या बन जाएगी और वो है तीन सौ तेईस, ये भी क्या हो रही, इसका फैक्टर हो रही। आप उन्नीस का इसमें गुणा कर लो, उन्नीस का गुणा इसमें कर लो, देखो एक नई संख्या बन जाएगी। मतलब कुल मिलाकर के हर एक नंबर जो है अलग अलग बदलते रहेंगे। तो अब हम बात करते हैं, उसको छोड़िए, प्राइम फैक्टर की। किसकी? प्राइम फैक्टर की। नाइन सिक्स नाइन। वैसे मुझे लग रहा है इसके जितने भी फैक्टर आए हैं सब प्राइम ही है पहले से, है ना। बात समझ में आ रहा कि नहीं सभी को? देखो भैया आप लोग क्लास को शेयर करो तभी मजा आएगा बाबू, नहीं तो मजा नहीं आ रही ऐसे ऐसे जैसे आप कर रहे हो ना ऐसे मजा नहीं आ रही, क्योंकि बच्चे बहुत कम आते हैं, बिल्कुल भी मजा नहीं आती ऐसे। चलें आगे बढ़े, चलिए अब देखिए समझिए आगे की कहानी समझते चलिए। इनके प्राइम फैक्टर यही हो जाएंगे तीन, सत्रह और उन्नीस, सबका गुणा कर लोगे तो क्या आएगा, ये नंबर आ जाएगा। देखो एक्चुअली प्राइम फैक्टर का मतलब ये होता है, उनको अगर कंप्लीटली आपस में गुणा कर लिया जाए, कंप्लीटली आपस में गुणा कर लिया जाए तो ओरिजिनल संख्या आ जानी चाहिए, रियल वाली नंबर, समझ रहे हो ना। लेकिन वो फैक्टर हमेशा प्राइम होने चाहिए, अभाज्य होने चाहिए। बात सभी को समझ में आ गई कि नहीं आई ना समझ में? यानी प्राइम फैक्टर की बात करें अभाज्य गुणनखंड की, तो वह गुणनखंड होते हैं जो अभाज्य होते हैं, लेकिन अगर उनका सबका आपस में गुणा कर लिया जाए तो वो वास्तव वाली संख्या आ जाती, मतलब वास्तविक संख्या जिसका हमने फैक्टर किया था। जैसे ये नाइन सिक्स नाइन, अगर हम इन तीनों का गुणा कर लें तो ये आ जाएगा। बात समझ में आई ना? और नाइन सिक्स नाइन का जो पहला वाला फैक्टर था थ्री, ये भी क्या है, प्राइम फैक्टर है, ये एक अभाज्य संख्या है। इसमें से कौन कौन अभाज्य नहीं जानता?
जल्दी से कमेंट करके बता दो, क्या आपको अभाज्य संख्या नहीं पता? हमने फैक्टर किया था, जैसे ये नाइन सिक्स नाइन, अगर हम इन तीनों का गुणा कर लें तो ये आ जाएगा। बात समझ में आई ना? और नाइन सिक्स नाइन का जो देखिए अभी आपको आवाज रिपीट सुनाई पड़ी होगी, क्योंकि मैंने सुना था कि कैसे वॉइस आ रही है, तो कोई दिक्कत नहीं आवाज में, सब कुछ मस्त आ रहा है। हाँ ये हो गया, आप सभी समझ गए। एलसीएम भी निकाल सकते हैं, यहाँ पे एलसीएम कहाँ से आ गया, मतलब दिमाग नाम की कोई चीज है कि नहीं। अब इधर समझिए, आगे कुछ और भी नंबर देते हैं, उसमें दिमाग दौड़ाइए। चलिए 231 का बताओ आप सभी, 231 उमेश शुक्ला पता है तो मैं आप ही से पूछ रहा हूँ। Santosh Kumar ji love you too बेटा, ठीक ठाक रहो बस, बहुत ज्यादा नहीं, नहीं तो ज्यादा हो जाता है ना तो पढ़ाई वढ़ाई नहीं होती है, समझ रहे हो ना मिस्टर संतोष कुमार, आप हमारी बातों को समझ रहे हो कि नहीं। चलिए खुद से और एक से कुट जाए, कुट जाए मीन्स जिसकी कुटाई हो जाए। अब चलो समझो इधर साइड में, एक मैंने और भी नंबर आपको दिया अभी 231, इसका हमने कहा कि आप सभी फैक्टर बताओ और प्राइम फैक्टर बताओ। देखो फैक्टर अलग बात है और प्राइम फैक्टर अलग है। भाई संतोष कुमार को 5 मिनट के लिए होल्ड कर दीजिए तो। हाँ अब देखो यहाँ पे समझो 231, इसके अगर हम फैक्टर यहाँ पे तलाशें तो ये किससे किससे कंप्लीटली डिवाइड हो सकता है। आप एक चीज अगर यहाँ पे देखो तो ये पहला नंबर तो एक विषम संख्या है। क्या है ये? एक विषम संख्या है, है ना, विषम संख्या है ना। लेकिन यहां पर आप एक चीज और भी समझो, एक चीज और भी समझो आप, वो क्या है, ये अभाज्य है क्या? बताओ जल्दी से, ये अभाज्य है क्या? नहीं, ये अभाज्य संख्या नहीं है। क्यों? अच्छा कोई बताइए किससे कटेगी? एक कोई छोटी से छोटी अंक बता दो, कोई छोटा से छोटा डिजिट बता दो जिससे ये पूरी तरह कट जाए। तुम लोग को थोड़ा सा दिमाग की बत्ती दौड़ानी पड़ेगी। पहले तो ये विषम संख्या है तो ये सम से तो कटेगी नहीं, ये कटेगी विषम से ही। तो सबसे पहले हम 3 से ही ट्राई करते हैं। अनूप, अनूप यादव, अंकुश पाल जी, अनुपम, ठीक है, किरण मौर्य, दीप्ति सिंह जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। क्लास को पूरा देखना। ये 3 से कट जाएगा, तीन सते इक्कीस। अब कैसे कट जाएगा ये, जिनको नहीं समझ में आ रहा ना भैया, ऐसे भाग कर लो लंबी वाली। तीन सते इक्कीस घटाए लो, इनमें से दो आ जाएगा, फिर ऊपर से एक उतार लोगे, तीन सते इक्कीस, कितना आएगा? सेवेंटी सेवन। अब इनको आप काट लोगे बड़े ही प्यार से, क्योंकि सेवेंटी सेवन तो बड़ा आसान है, जैसे मूली कट जाएगा, हाँ आराम से। चलो काट के देखो। और आप लोग क्लास को शेयर नहीं कर रहे हो भाई, ये बहुत मतलब बोल नहीं सकते, इतनी गंदी बात है। मतलब मैं बोलूं, अब मैं खड़ा हो जाऊं कि नहीं, तब तक तुम शेयर नहीं करोगे, मैं अगला अक्षर नहीं लिखूंगा, तब तुम करोगे ना। रुक जाओ, फिर इसको करवा देता हूं, तब मैं धरने पे बैठ जाता हूं फिर यहाँ पे, और फिर देखता हूं कौन कौन मानता है हमारी बात। चलो आगे इसको देख लो। सेवन से काटते हैं, सेवन वन जा सेवन, और फिर ये इलेवन से कटेगा। फाइनल में इसके जो पॉसिबल फैक्टर हैं वन थ्री सेवन इलेवन। भैया कुछ लोग कहेंगे वन कहाँ से आ गया, तो वन एक ऐसा नंबर है ना जो सब में टांग अड़ाए रहता है, ये सब का गुणनखंड है। वन हर एक संख्या का क्या है, गुणनखंड है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही ना? अब देखिए अगर इसके प्राइम फैक्टर की बात करें तो आप बताओ, हमें लग रहा है ये जितने भी फैक्टर इसके आए हैं सब प्राइम हैं। हाँ, कौनो सस्ता नहीं है, सब महंगा है। चाहो तो वन को भी लिख लो, इसी में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ एक बात है, वन ना तो भाज्य है ना अभाज्य है, क्योंकि ये किसी का रूल फॉलो नहीं करती है। संख्या जो वन है उस पर भाज्य अभाज्य कोई भी नियम लागू नहीं होता है। इस कारण से वन को हम ना तो भाज्य बोलते हैं ना ही अभाज्य बोलते हैं। और इस तरह से सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो ली जाती है। इस बात को आप जानते हो कि नहीं? सबसे छोटी अभाज्य संख्या को दो बोला जाता है, मतलब दो होती है। अब आप सभी पांच मिनट में क्लास को सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करके आओ जल्दी से। इसके आगे हम तभी लिखेंगे एक को अक्षर। भाई काहे बैन कर दे रहे हो इन लोग को, रोक काहे दे रहे हो? गरिया और यार का हाँ धंधा बंद कह रहा है का? <laughs> अच्छा, पांच मिनट का टाइम है, आप लोग शेयर करके आओ फटाफट। सभी लोग भैया शेयर करके आ जाओ जल्दी से, सिर्फ पांच मिनट। वैसे जितनी जल्दी आप लोग कर दोगे उतनी जल्दी जहां डेढ़ सौ के ऊपर गए बच्चे तुरंत हम शुरू कर देंगे। पांच मिनट मैक्सिमम टाइम है, हम भी धरने पे बैठने वाले हैं। वैसे ही हमारा पोडियम काफी मजबूत नहीं, नहीं तो हम इसी बैठ जाते चढ़ के, लेकिन ये टूट जाएगा। हाँ समझ रहे हो ना? आप लोग जल्दी से शेयर करके आओ। देख रहे हो आजकल हमारा देश धरने से ही चल रहा है। दिल्ली में किसान बैठे हैं पिछले तीन महीने ज्यादा हो गए, ठंडी में कितनी बारिश की गई, पानी डाला गया, कोई असर नहीं पड़ा। अब दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल भी धरने बैठ गए, अगर हम भी यहाँ बैठ जाएं तो अच्छा नहीं लगता ना, इसलिए आप लोग शेयर कर दो और हम लोग अपना काम करते रहें। उन लोग का काम है, वो लोग अपना बैठे रहें, ठीक है। चलो जल्दी से फटाफट करके आओ।
रुखसांदा नाजिब, हिमांशु भैया देखो झूठ नहीं बोलना, ठीक है, झूठ नहीं बोलना आप लोग। इसमें कौन सी हम अपनी उससे बात कर लेते हैं जो पर्सनल बात हो जाती है। हाँ, तुमको कौन सी बड़ी मुसीबत हो रही है? अब यहाँ पे हम अकेले तो सब पकड़ नहीं लेंगे, संभाल नहीं लेंगे, तो थोड़ा बहुत करना पड़ता है हल्का फुल्का। कर दिए सभी? अरे लाइक तो ऐसे कर सकते हो यार। भाई देखो हमने आपको कहा है मैक्सिमम पाँच मिनट, पाँच मिनट उसके बीच में ही शुरू हो जाएगा तुरंत क्लास। आप सभी जितने भी बच्चे जुड़े हैं सभी की अपनी जिम्मेदारी है। देखो इसको जबरदस्ती मत समझना, क्योंकि कोई भी काम जबरदस्ती नहीं होता है। ताली एक हाथ से नहीं बजती, ऐसे ऐसे हिलाते रहो, लेकिन दोनों हाथ लगता तब बजती है। तो उसी तरह से हमारा और आपका रिलेशन है। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो हम आपको क्लासेस दे पाएंगे, समझ रहे हैं ना? तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है, कोई देखे या ना देखे जबरदस्ती भेजो, सबके नंबर पे भेज दो। जो आपका अपना होगा वो आपको ब्लॉक तो करेगा नहीं, और जो दिखावा करने वाला होगा वो ब्लॉक कर देगा, कहेगा हटाओ, रोज रोज भेजे रहता है, समझ रहे हो ना? तो इतना भेज दो लोगों को कि लोग जरूर क्या करें, देखें, मजबूरी में आके देखें। फैक्टर का मतलब गुणनखंड होता है, फैक्टर का मतलब क्या होता है, गुणनखंड होता है। किसी का कोई सवाल है तो बताइए फटाफट, जल्दी करिए, फटाफट बताइए। अभी शेयर नहीं किए ना आप लोग, मैं देख रहा हूँ दो मिनट केवल बचा है, ओनली टू मिनट बचा है, तीन मिनट बीत गया। जो एकदम नालायक टाइप के हैं, हमसे भी ज़्यादा बेशरम है, वो भी अभी तक नहीं किए। अब यही कहेंगे और क्या कहेंगे भाई। देखो मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं खड़ा हूँ और तुम लोग शेयर कर नहीं रहे हो, टाइम सबका वेस्ट हो रहा है। हाँ, अब सिर्फ एक मिनट बचा है, ओनली वन मिनट बचा है, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। सागर माथुर, और तुम क्या कर सकते हो? शेयर करने को बोल रहे हैं तो सब लोग हमारे पास ही शेयर कर दे रहे हैं। हाँ मतलब हम तो खुद ही देख रहा हूँ, खुद ही चिल्ला रहा हूँ, अब मैं क्या करूँ, पढ़ाना आके बंद करके उधर बैठ के देखने लगूँ, अपना ही थोबड़ा देखूँ? हाँ हो गया, सभी कर दिए, जल्दी से फटाफट बताओ। सब दस लोग अभी तक भेजे हैं भाई। ये सब आप ना लिखो ना, ये सब प्राइवेट बातें हैं, ये मत बताओ ना। दस लोग भेजे हैं कि पांच लोग।
चलिए आगे बढ़े, फिर आगे चलें, चलिए फटाफट फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ओके ठीक है, गुड, टाइम हो गया ना, तो भैया जो भी हमारे साथी लोग थे उन्होंने कर दिया होगा, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब प्राइम फैक्टर क्या होता है राधिका जी? प्राइम फैक्टर वो होता है, एक ही तो होता नहीं पहला नंबर किसी भी संख्या का, जो प्राइम फैक्टर होते हैं एक से अधिक होते हैं। कुल मिलाकर के कहने का ये मतलब है कि अगर उनको आपस में गुणा कर दिया जाए, ठीक है, अगर उनको आपस में गुणा कर दिया जाए तो वो संख्या आ जाए जिसका हमने फैक्टर निकाला था। प्राइम फैक्टर का यही मतलब होता है। और वो संख्या क्या हो, सभी अभाज्य हो। जैसे देखो अगर हम तीन, सात और ग्यारह का गुणा कर दें आपस में तो ये दो सौ इकतीस आ जाएगा। बोलो आ जाएगा कि नहीं? आ जाएगा ना। और जो संख्या तीन है ये क्या है, एक प्राइम नंबर है। फैक्टर नहीं बोलोगे, ये अकेले कोई फैक्टर नहीं है, ये एक प्राइम नंबर है, मतलब अभाज्य संख्या है। और अगर हम बात करें संख्या सात की, तो ये भी क्या है बच्चा, एक प्राइम नंबर है, ये भी क्या है, एक अभाज्य संख्या है। समझ रहे हो आप लोग कि नहीं, हमारी बातों को समझ रहे हो कि नहीं आप लोग? अब देखो अगर हम इलेवन की बात करें तो ये भी क्या है, एक अभाज्य संख्या है, प्राइम नंबर है। तो इसका मतलब आप समझ गए कि नहीं, प्राइम फैक्टर का मतलब वो होता है कि जितने भी फैक्टर आपने लिखा है उनका आपस में मल्टीपल करने के बाद में वो संख्या आ जाए जिसका फैक्टर आपने निकाला था, और वो सभी संख्या प्राइम होनी चाहिए, मतलब अभाज्य होनी चाहिए। समझ गए ना? किरण मौर्य जी पंद्रह अप्रैल के बाद कक्षा दस, नौ और ग्यारह, बारह का जो क्लास है पंद्रह अप्रैल के बाद डिसाइड होगा क्या होगा। पंद्रह अप्रैल के बाद कक्षा नौ से बारह तक की जो मैथमेटिक्स है वो नौ से बारह तक ये सारी क्लासें आपको हम उपलब्ध करवाएंगे PVR study 3.0 channel पर पंद्रह अप्रैल के बाद। आगे बढ़े, वीडियो फंस रहा है, ये कैप्चर कार्ड का कमाल है, वीडियो फंसता है, पता नहीं कौन सी इसकी अपनी मुसीबत है। चलो आगे देखें, एक नंबर और बताओ फटाफट, ग्यारह सौ अट्ठासी। चलो ग्यारह सौ अट्ठासी, इसका सभी बच्चे जल्दी से फटाफट फैक्टर बता दो और प्राइम फैक्टर भी बता दो। चलो जल्दी करो, फटाफट करो भैया, फटाफट फटाफट, रेडी। आगे बढ़े हम लोग, चलिए जल्दी करिए, जल्दी से बताइए आप लोग, हो जाए तो आगे बढ़ते हैं। चलें आगे चलें फिर।
ओके ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे आपको समझना क्या है, वो चीज देखिए। वीडियो चल रहा है, आवाज नहीं आ रही क्या? मैं हट गया था ना इसलिए। देखो इसको क्या करना है, ग्यारह सौ अठासी, हमें पता है कि जो ग्यारह सौ अठासी नंबर है, देखो वीडियो चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो चल रहा है, इससे ये अनुमान लगा लो जो नीचे मैसेज चल रहा है वो तो चल रहा है ना। अगर वो मैसेज चल रहा है पीले कलर वाला, इसका मतलब वीडियो चल रहा है। वीडियो रुकने का मतलब वो रुक जाएगी लाइन। देखिए ग्यारह सौ अठासी जो है भैया, ये क्या है, एक सम संख्या है। ये सम संख्या है ना, अगर ये सम संख्या है तो ये दो से पक्का कटेगी, कटेगी ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई दो राय नहीं है। तो यानी इसका जो पॉसिबल फैक्टर हो जाएगा वन टू, अगर इसे हम दो से काटेंगे तो कितना आएगा आप सभी यहाँ पे देख लो, दो पंचे दस और ये दो नौ अठारह और दो चौक आठ। इसके बाद ये फिर से दो से कटेगा ना, बोलो कटेगा कि नहीं? हमें इससे लेकिन कोई मतलब नहीं है, दो से कटेगा कि नहीं कटेगा इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे आप ये चीज देखो, वो क्या है, ये तीन से भी कट सकता है कि नहीं? क्या ये कभी तीन से कटेगा एक आध बार कि नहीं, आप लोग ये बताओ। अभी ये फिर से दो से कटेगा ना, कटेगा ना? वीडियो चल रही, बच्चा का है परेशान हो यार। सस्पेंदर राजपूत जी आ रहा ना दिख रहा है, अनुपम यादव ठीक है। देखो हम प्राइम फैक्टर की नहीं बात कर रहे, सिर्फ और सिर्फ फैक्टर की बात कर रहे हैं। तो ये तीन से भी कटेगा ना, ये तीन से भी कटेगा, तीन से भी कट सकता है। आप लोग भाग दे के देखो एक बार सभी बच्चे, देखो इसको फिर से अगर हम दो से काटें तो दो दूना चार और ये दो नवा अठारह, दो सत चौदह, तीन से काटोगे तीन सते इक्कीस, तीन अठे चौबीस, तीन नवा सत्ताईस, तीन नवा सत्ताईस, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं ना। यानी हम कह सकते हैं कि दिए हुए जो ये नंबर है इसके जो फैक्टर है वन टू थ्री, और ये बच्चा थ्री से अभी फिर से कटेगा और इलेवन आ जाएगा। क्यों, ये सही है कि नहीं? सही है ना? हाँ हो जाएगा कि नहीं? आप लोग एक काम करो, जितने भी नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि वो रेगुलर पढ़ सकें। याद रखें हर दिन रात के नौ बजे से क्लास होती है, एवरी नाइट रात नौ बजे से और सुबह सात बजे से, रात नौ बजे से और सुबह सात बजे से दोनों टाइम जरूर देखें। शाम को जो क्लास चलेगी स्टेप बाय स्टेप चलेगी कंटिन्यू, सुबह जो चलेगी वो टॉपिक टॉपिक के अनुसार चलेगी, मतलब सुबह टॉपिक के अनुसार चलती है, जैसे जो भी टॉपिक होता है टॉपिक टॉपिक सुबह पढ़ाया जाता है, ठीक है।
समझ रहे हो ना? चलो तो ये हो गए इसके क्या पॉसिबल फैक्टर। देखो जो एकल नंबर है हम सिर्फ उनकी बात करेंगे फैक्टर की। ऐसे अगर फैक्टर बनाओगे तो बहुत सारे बन जाएंगे। इनका आपस में गुणा कर लो, दो का तीन में तो छह भी एक फैक्टर हो गया, ग्यारह का तीन में कर लो तैंतीस भी हो गया इसका, तीन का ये ग्यारह में किया तैंतीस हो गया, ग्यारह का दो में किया बाईस हो गया, तो ये सब इसके फैक्टर बन जाएंगे। आप समझ रहे हो ना? लेकिन हम सभी को नहीं लिखेंगे यहाँ पर, हमें बनाना नहीं, सिर्फ जो है वास्तव में सिर्फ उनको ही लिखना है, ठीक ना। तो ये इसके एक प्रकार से क्या हो जाएंगे, पॉसिबल फैक्टर हो जाएंगे। अगर हम इनके प्राइम फैक्टर की बात करें तो क्या क्या होगा आप लोग बताओ, चलो फटाफट। अगर इनके प्राइम फैक्टर की बात करें तो भैया देखो, अगर इनको आपस में गुणा करो अभी तो क्या ये कंप्लीटली जा रहा है क्या? करके देखो जाएगा क्या? हाँ, दो तिहाई छः, ग्यारह तिहाई तो हो जाएगा छाछठे हो रहा अभी, अभी तो पूरा हुआ ही नहीं। हाँ चलो आगे आपको बताते हैं, मतलब समझिए पूरा। जैसे अगर हम इसको दो से भाग किए तो दो पंचे दस, ये दो नौ अठारह, दो चौक आठ। पहले हम प्राइम फैक्टर ही निकाल देते हैं, फिर कंप्लीट फैक्टर आपको दिखा देंगे उसी के अकॉर्डिंग। हाँ चलो, फिर दो से भाग करोगे, दो दूना चार और दो नौ अठारह, दो सते चौदह। अब इनको तीन से भाग करोगे, आपको पता है नौ बार जाएगा, तीन नौ सत्ताईस और तीन नौ सत्ताईस। फिर तीन से करोगे, तीन त्रिका नौ और तीन त्रिका नौ। फिर से आप तीन से करोगे और फिर से ग्यारह से। इस तरह से आपका जो प्राइम फैक्टर आएगा वो कुछ इस तरह से आएंगे। ये तो मैंने सिंपल वाले फैक्टर आपके लिए लिख दिए थे। हाँ, ग्यारह सौ अट्ठासी का जो प्राइम फैक्टर है वो क्या होगा, दो का पावर टू इंटू थ्री का पावर थ्री इंटू इलेवन। ये प्राइम फैक्टर है जिनका आपस में मल्टीपल करने के बाद ये आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसका पूरा फैक्टर क्या क्या होगा। यहाँ पे समझिए, देखो बातों को समझते चलिए आप लोग, ठीक है। ये अभी इसका फैक्टर नहीं हुआ, हमने क्या क्या लिखा है, टू थ्री और इलेवन, यही लिखा है ना। तो ये और किस नंबर से कट सकता है आप ये बताओ सभी बच्चे। ये ग्यारह सौ अट्ठासी जो है वो चार से कटेगा, जरा ट्राई करके बताओ। चार दूना आठ, हाँ बचेगा तीन, हो जाएगा अड़तीस, चार नवाई छत्तीस, तो दो बचेगा अट्ठाईस, चार सते अट्ठाईस। यानी इसका अगर हम फैक्टर की बात करें तो फोर भी इसका क्या है, फैक्टर है। बोलो है कि नहीं सभी बच्चे, बोलो है कि नहीं? हाँ, चार भी क्या इसका फैक्टर है। अब पांच का तो कोई उम्मीद नहीं इसके, छह के पहाड़ा में छह से भी हो सकता है। देखो छह कम छह, पांच बचा हो गया अट्ठावन और छह नवाई चौवन, नौ छंग चौवन ना।
अट्ठावन था, चौवन, चार बचा ना, छः अठारह अड़तालीस, ये छः से भी तो कट रहा है ना यार, छः भी तो इसका फैक्टर होगा। देखो छः से कट रहा है ऐसे, देख लेता हूँ, ग्यारह सौ अट्ठासी, काफ़ी कंफ्यूजन ना हो यहाँ पे, समझिए आप मतलब की बात। हम इसके पॉसिबल फैक्टर देख रहे हैं, कितने पॉसिबल फैक्टर हैं, ये तो इसके वो हो गए क्या, मतलब प्राइम फैक्टर। तो छः से देखो छः कम छः घटा लिया, पाँच आया आठ, छः नवाई चौवन, चार आया, हाँ आठ छः अठारह अड़तालीस, छः भी इसका क्या है, पॉसिबल फैक्टर है, हाँ है कि नहीं यादव जी, है ना, इसमें इंक डालिए, ठीक ना, समझ गए आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ ये चीज करना है, जिनको आती है वो जाएंगे नहीं, और जिनको नहीं आती, मतलब जिनको आती वो जाएंगे, जिनको नहीं आती वो नहीं जाएंगे। चलो भिन्न होती क्या है इसके बारे में हम आपको बताए हैं क्या? नहीं बताए हैं। आवाज हमारी एकदम मस्त आ रही, कोई दिक्कत तो नहीं है। देखो भैया भिन्न होती क्या है ये चीज समझ लो, फिर हम जोड़ना घटाना गुणा भाग करेंगे, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं होगा, बातचीत कतई नहीं करेंगे। जिनको पढ़ना है चुपचाप पढ़ें, जिनको नहीं पढ़ना है जाओ चले जाओ यहाँ से। चलो देखो भिन्न होती क्या है इसको समझो एक छोटे से उदाहरण से। जैसे ये है एक अमरूद, अमरूद जानते हो, इसे गुआवा या गवावा पता नहीं क्या बोलते हैं इंग्लिश में, बड़ी खतरनाक अंग्रेजी होती है। मान लो कि हमारे पास एक अमरूद है, क्या है, अमरूद है। अब भैया इस अमरूद के हमने क्या किए, चार टुकड़े कर दिए। वैसे हम चार भाई हैं ना, इस वजह से अब समझना, कितने टुकड़े कर दिए, चार टुकड़े कर दिए। अब आगे की कहानी देखो कैसे बदल रही है। हम आपको सिखाना चाहते हैं कि आखिर भिन्न क्या होती है, व्हाट इज फ्रैक्शन, फ्रैक्शन क्या है। तो अब मान लो कि हम लोग के चारों भाइयों का जो नाम है, मैं नाम तो नहीं बताऊंगा यहाँ पे आप लोगों को, बड़े खतरनाक हो तुम लोग। चलो ए बी सी डी मैंने रख दिया, चारों नाम अलग अलग ए बी सी डी, ठीक है। तो मुझे ये बताओ कि अमरूद तो एक था, अब इसमें से ए को कितना हिस्सा मिलेगा? भैया अमरूद तो एक का था, मम्मी को मिला था, उन्होंने चारों लोगों के लिए बराबर बराबर हिस्सा लगा दिया, तो बताओ हमको कितना मिलेगा? तुम लोग को नहीं बता रहे हैं, हम चार भाई हैं। अब जरा समझो, देखो यहाँ से एक अच्छी चीज समझने वाली ये है, इसके चार भाग हुए हैं ना, कितने भाग हुए? चार। मान लेते हैं ये हमारा नाम है ए, अमरूद कितना था? एक, कितना था? एक, तो आप एक लिख दोगे। इसके कितने टुकड़े हुए हैं? चार हुए हैं ना, कितने हुए हैं? चार। इसलिए हमें कितना मिलेगा भैया? एक बटा चार भाग मिलेगा, मतलब कि पूरे अमरूद का वन अपान फोर भाग हमें मिलेगा। बात आपको समझ में आई? और जो हमें भाग मिला ये गिनती क्या है? भिन्न है।
ये क्या है? भिन्न। इसी को फ्रैक्शन बोलते हैं। लेकिन इसे आप कैसे डिफाइन करोगे, इसकी डेफिनेशन कैसे दोगे, जरा एक मिनट के लिए सोचो। भिन्न क्या है? ऐसे आप कह सकते हो कि भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी एक पूर्ण संख्या या वस्तु के किसी एक भाग को दर्शाती है। बात समझ में आया ना? भिन्न एक ऐसी संख्या है, ऐसे ही बोल सकते हैं ना, जो किसी पूर्ण संख्या या वस्तु का कोई भाग को दर्शाती है। मतलब यहाँ पे संख्या की बात तो मैंने किया नहीं, यहाँ पे मैंने वस्तु की बात किया था। वस्तु में अमरूद था, अमरूद मतलब फल था, वो गुआवा या गवावा क्या बोलते हैं इंग्लिश में, समझ रहे हो ना, अमरूद। इसके हमने क्या किए, चार भाग किए, जो हमें फ्रैक्शन मिला वो क्या दिखा रहा है कि इस अमरूद का एक बटा चार भाग हमें मिला है। और जब हम उसको निकाल लेंगे उसमें से तो पता है कितना बचेगा, जरा देखो। जब हम ये एक बटा चार भाग निकाल लेंगे तो ये अमरूद कुछ इस तरह से दिखेगा आपको। कैसे दिखेगा? ऐसे दिखेगा। सबको दिख रहा है कि नहीं? सुनाई पड़ रहा है कि नहीं? मुझे लग रहा है कोई दिक्कत नहीं हो रही है। भगवान जी की दुआ से, माँ शारदा की कृपा से आज सब कुछ मस्त चल रहा है, कोई प्रकार की समस्या नहीं हो रही है, सब बढ़िया चल रहा है। हाँ, अब देखो इधर साइड में समझो, ये तो हो गया। अच्छा ये बताओ हमारे छोटका भैया को कितना मिलेगा भाई? भाई चार लोग थे, हाँ चार लोग थे, एक बटा चार तो हमें मिल गया। अब मान लो ये ये छोटा भाई था, इसको कितना मिलेगा? आप लोग जरा सोच के बताओ कितना मिलेगा, बताइए जल्दी करिए, कितना मिलेगा? देखो जब माँ बाप किसी चीज का हिस्सा लगाते हैं बच्चों के लिए, भाई कोई चीज अगर थोड़ी सी है या ज्यादा है, अगर उनके दो बच्चे हैं तो वो कोशिश करते हैं बराबर बराबर देते हैं। हाँ कुछ लोग आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं, कहते नहीं मम्मी उनको ज्यादा प्यार करती है, हमसे तो बड़ी दुश्मनी इनकी दूसरे जन्म की, हाँ जबकि ऐसा होता नहीं है। तो इसमें सबको क्या मिलेगा, बराबर बराबर हिस्सा ही मिलेगा, किसी को ज्यादा कम नहीं मिलेगा। तो एक बटा चार इनको भी मिलेगा और इनको भी क्या मिलेगा एक बटा चार, और इनको भी क्या मिलेगा एक बटा चार। हम अपना हिस्सा भी इसमें जोड़ देते हैं जो मैंने काट लिया था, ये भी कितना एक बटा चार। अच्छा एक बात और है, एक बात और ये है कि आप इन सबको अगर जोड़ो तो फिर से एक आना चाहिए। अच्छा ये बताओ क्या ऐसा हो रहा कि नहीं? बताओ ऐसा हो रहा कि नहीं? विनय यादव बच्चा समझ में आ रहा है? नीतू कुमारी, विनोद कुशवाहा, आकृति वर्मा जी समझ में आ रहा कि नहीं? हम्म कुछ थोड़ा बहुत दिमाग में घुस रहा है, बुझा रहा कि नहीं? देखो समझो, इधर साइड में समझो, चार पार्ट हुए थे ना, अगर चारों को हम जोड़ दें तो एक आ जाना चाहिए। जैसे one upon four plus one upon four plus one upon four और प्लस वन अपान फोर।
बोलो एक आएगा कि नहीं? सभी बोलो यस या नो, यस या नो। प्रतिभा केसरवानी, ब्रिजकांत कुशवाहा, मयूर, भाई नाम आपका बड़ा सुंदर है, आप भी बड़े सुंदर होंगे मिस्टर मयूर। चलो हाँ देखो इधर साइड में, मुझे नहीं पता कैसे आप, आप खुद ही बताओगे। वन अपान फोर ना, इसको मैंने चार बार जोड़ा है। हमारा शकल दिखे या ना दिखे बोर्ड पे, लेकिन जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो दिखना चाहिए, हमारी प्राथमिकता यही होती है, तो इसलिए मैं सामने से हट गया हूँ। आप देखो इधर, इनको सबको जोड़ोगे, सभी के हर बराबर है ना बच्चा? तो बाबू जब सभी के हर बराबर हैं तो ये नीचे जो फ्रैक्शन में है देखो फोर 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 सब में ना, इसको एक बार लिख देते हैं, ऊपर के जितने भी अंश हैं सबको जोड़ लेते हैं। क्या करते हैं, सबको जोड़ लेते हैं, तो one plus one plus one plus one, ये चार बार जुड़ेगा तो चार बटा चार और बराबर एक आ जाता है, चूंकि ये कट जाता है। बात समझ में आई आप सभी को कि नहीं आई? सभी को समझ में आई ना? तो इसका यही मतलब हुआ, ठीक है। जितने भी साथी नए नए आए हैं पहली बार, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, बिल्कुल भी भूलना नहीं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। हो गया ना इतना? किसी को कोई दिक्कत है तो बता देना बिल्कुल भी। लखन पवार जी, कोई दिक्कत हो रही है बच्चा? हर्ष गेमिंग, समझ में आ रहा है ना? अच्छा ठीक है, अब अगर तुम लोग को समझ में आ रहा है तो हम फिर आगे बढ़ते हैं फटाफट, देर नहीं करना है, टाइम बचाने की भरपूर गारंटी। भैया समय बड़ा कीमती है, बातचीत करने से कोई हल नहीं निकलने वाला है, रविवार को बातचीत करेंगे। चलो ये एक क्या है, लड्डू है। अब पता नहीं लड्डू तुम लोग जानते हो कि नहीं, गणेश जी का बड़ा फेवरेट है ये। ये क्या है, लड्डू है। अब मान लेते हैं कि हमारे पास एक ही लड्डू है, अब आपके हमारे पास तीन स्टूडेंट आ गए भाई, जैसे मान लो महेश गुप्ता जी आ गए, मृत्युंजय आ गए और कपिल देव आ गए। अब हमें उसी लड्डू में तीनों लोग को बांटना है। हमने क्या किए, इसके तीन टुकड़े किए। भाई देखो अब मजा मत लेना, एक ही था तो मैंने सोचा चलो तीनों लोग को दे देते हैं। तो ये कौन है भाई, ये है कपिल। अब नाम से आप लोग गाली मत देना। ये है विशाल। हाँ, मृत्युंजय का नाम बड़ा कठिन है इसलिए मैं करण लिख देता हूँ। तो ये बताओ इसमें से करण को कितना मिलेगा, जल्दी करो सभी फटाफट बता दो। एक लड्डू था, इसके मैंने तीन टुकड़े कर दिए थे, ये कपिल का हिस्सा हो गया, विशाल का हो गया, करण का हो गया, तो करण को कितना मिलेगा? शाहबाज आलम, बच्चा दांत मत निकालो, पढ़ाई पे ध्यान दो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। रुक जाओ, मैं पानी वगैरह भी ले लेता हूँ क्योंकि आज मुझे आदेश मिला है पानी पीने के लिए। देखते हैं भगवान ने क्यों ऐसा कहा है। तो प्यास चूंकि लगती है, अब गर्मी आ गई है ना धीरे धीरे। चलो तो सब कुछ ठीक चल रहा है ना, कोई दिक्कत, कोई आफत, कोई परेशानी? चलो देखो इधर समझो।
ब्रिजकांत, आकृति वर्मा, विशाल, राहुल, रोहित, देव धबाई। भाई नाम इतना कठिन तुम कहाँ से बनवाते हो? हाँ? जानते हो कि मुझे इंग्लिश बहुत कम आती है, थोड़ा आसान नाम रखा करो। देखो समझो, आज हम लोग समझ रहे हैं कि फ्रैक्शन होती क्या, आखिर भिन्न क्या है, व्हाट इज फ्रैक्शन। रट नहीं रहे, सीख रहे हैं, क्योंकि मैं पहले से बोल रहा हूं, हम नेता वाला कोई जुमला नहीं देते हैं, जो बोलते हैं वो करते हैं। हम पढ़ाते नहीं बल्कि सिखाते हैं और जीरो से हीरो बनाते हैं। सलमान खान और करीना कपूर नहीं बनाते, पढ़ाई वाला हीरो बनाते हैं। देखो इधर समझो, एक लड्डू था जिसके तीन पार्ट किए गए थे, एक हिस्सा कपिल का था, एक विशाल का था, एक करण का था, ठीक है। तो भैया लड्डू कितना था, एक ना, हमें निकालना है कपिल का हिस्सा कितना होगा। लड्डू एक था, इसके पार्ट कितने हुए थे, तीन, तो इसलिए कपिल को एक बटा तीन मिलेगा। कितना मिलेगा, एक बटा तीन। अब इधर देखो समझो, अगर मान लो एक सेकंड के लिए नहीं, दस सेकंड के लिए कि भैया ये करण और कपिल ये दोनों बोले देखो यार हमारा तुम्हारा नाम मिलता है, का से करण का से कपिल, हम दोनों अपना हिस्सा अलग अलग नहीं करवाएंगे, एक में कटवाएंगे। अब बताओ ये दोनों अपना हिस्सा एक में मिला लेते हैं तो फिर इनको कितना हिस्सा मिलेगा, जल्दी बताओ अब सभी। इसके तीन पार्ट हुए थे, अगर करण और कपिल का हिस्सा एक में निकालें तो कितना हिस्सा हो गया, कोई बता पाएगा? एनीवन, कोई तो बताएगा ना यार, तुम लोग बैठे काहे लिए हो, चलो बताओ। करण और कपिल दोनों का मिला के हिस्सा कितना होगा, कोई बताएगा? राकेश कुशवाहा जी, देव दुबे, उजमा अख्तर ने सबसे पहले बताया, एमपी का राजा ऑफिशियल। बेटा देखो नाम तो तुम्हारा राजा है, लेकिन तुम मिस्टेक कर रहे हो। और कोई किसी को कोई हैरानी परेशानी, कोई आफत नहीं ना? पानी पीना भी मुझे नहीं आता लग रहा है कहाँ। चलो ठीक है, आगे देखते हैं। आ, कोई और भी समस्या होगी तो बता देना। चलो देखो इधर साइड में समझो, मतलब समझो भैया, इसके तीन हिस्से हुए थे। करण और कपिल का अगर हिस्सा दोनों एक में मिला देंगे तो कितना हो जाएगा आपको पता है? देखो बचवा, ये तीन हिस्सा था, इनका दो हिस्सा ये मिलके एक में हो जा रहा है, तो यानी ऊपर क्या लिखोगे, दो। टोटल कितने टुकड़े हुए थे, कितने पार्ट हुए थे उस लड्डू के, तीन ना, तो दो बटा तीन, यानी कि दोनों मिला करके दो बटा तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो बटा तीन।
ये भिन्न है, फ्रैक्शन है, रीजनिंग का बेस है। जिनको यूपीएसआई देना है, सुपर टेट देना है, सी टेट देना है, रीट देना है, एमपी टेट देना है, कहने का हमारा एक ही मतलब है, आपको अच्छे से सिखा देना है कि कोई भी अध्यापक भर्ती परीक्षा देख रहे हो, एसआई की देख रहे हो, या फिर आप टेट सी टेट और भी कुछ कर रहे हो अलग तरीके से, तो सभी लोग मैथमेटिक्स में बिल्कुल भी एकदम शेर बन जाओ, समझ रहे हो ना। देखो इधर साइड में अब आगे फिगर के माध्यम से अगर मैथमेटिक्स सीखोगे कभी भूलेगा नहीं, रटोगे तो याद आएगा नहीं, फिर वही याद आएगा जो आपको आता है। देखो इधर मान लो कि एक ये है चॉकलेट। अब भाई चॉकलेट का नाम लेते ही काफी लोगों को काफी बातें याद आ गई, भूली बिसरी, तो दिमाग यहीं पर लेके आना, वहां मत जाना। वो लाइट चार्जिंग में लगा दीजिए वो। देखिए समझिए, देखो ये क्या है, एक चॉकलेट है। अब चॉकलेट सभी जानते हो, स्पेलिंग तो बहुत से लोगों को नहीं आती, मुझे कुछ कुछ आती है शायद लग रहा है, यही होती है ना चॉकलेट की स्पेलिंग बड़ी खतरनाक होती है। अब यहाँ पे समझो मैं बताने वाला क्या हूँ, यहाँ पे समझो मैं बताने वाला क्या हूँ, आप लोग समझो, अच्छे से समझो। पवितपाल सिंह, पवितपाल, कुछ समझ में आ रहा बच्चा? संध्या बच्ची आपको भी आ रहा ना? देखो भाई इनका नाम है संध्या बच्ची, इन्होंने लिखा है इसलिए मैंने ऐसा बोला, मुझे लग रहा है वही लिखा है। देखो ये क्या है, चॉकलेट है भाई, है तो चॉकलेट एक ही। अब फ्रेंड में क्या होता है ना, कोई चीज अगर इतना बड़ा भी होता है तो मुंह से निकाल के खा लेते हैं। अब भाई ये फ्रेंड की संख्या यहाँ पाँच है, कितनी है, पाँच है। अब आप लोगों को ये बताना है कि अगर इस चॉकलेट के पांच टुकड़े हुए, भाई गरीबी में है ये इसलिए एक में पांच खा रहे हैं, तो इधर साइड समझना आप। अब ये ज़्यादा कम हो जाए उसके लिए टेंशन मत लेना, किसी का थोड़ा ज़्यादा हो गया, किसी का थोड़ा कम हो गया, आ, तीन हो गया, चार हो गया और ये पाँच हो गया। हमने अपने हिसाब से बराबर बराबर किया, थोड़ा बहुत ज़्यादा हो सकता है। अब आप लोग ये बताओ मुझे जल्दी से कि इसमें मान लो कि हम भी हैं, आप किसी से कम नहीं, तो ये मान लो हमारा हिस्सा है भैया, किसका है ये, हमारा है। चलो तो आप मुझे ये बताओ कि इसमें से मुझे कुल कितना हिस्सा मिलेगा, कोई बताए एनीवन? जूली प्रजापति जी बताइए, जवाब दीजिए, बताइए फटाफट, हमारा हिस्सा कितना होगा? अरे हमारा नहीं, मान लो तुमको भी मिल रहा है, सबको मिल रहा है, ये तुम्हारा हिस्सा है। चलो बताओ तुमको इसमें से कितना हिस्सा मिलेगा? देखो मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो, समझने की कोशिश करो। भैया चॉकलेट तो एक का था, एक ही था ना, टुकड़े तो उसी में से हुए हैं, ऐसा तो नहीं कि हाँ बढ़ गया चार पाँच आठ आ गया, हाँ तो एक ही ना। देखो तो ये हमें मिल कितना रहा है, हमें मिल कितना रहा है, एक ही मिल रहा है ना, मतलब जितने टुकड़े हुए हैं उन टुकड़ों से सिर्फ एक मिल रहा है। पांच टुकड़े हुए थे, पांच में से एक मिल रहा है, तो हम यहाँ पे एक लिखेंगे। लेकिन नीचे क्या लिखेंगे, नीचे ये हिसाब लिखेंगे कि आखिर इसका कितना टुकड़ा हुआ था टोटल का, पांच टुकड़ा हुआ था ना बच्चा, तो ये पांच। इस तरह से आपको कितना मिलेगा, टोटल चॉकलेट का एक बटा पांच भाग मिलेगा। अच्छा ये हमें फिर कितना मिलेगा, हमारा हिस्सा तो तुम लोग गड़बड़वाई दिए बात बात में, कितना मिलेगा भैया, टोटल जितने टुकड़े हुए थे उसमें से हमें कितना मिल रहा है, एक मिल रहा है, सिर्फ एक मिल रहा है, कोई बेईमानी नहीं। तो एक हो गया और टोटल पांच टुकड़े हुए थे तो पांच, यानी एक बटा पांच। बात समझ में आया ना? खुशबू यादव जी आ रहा समझ में, राम सागर आपको भी आ रहा है, राजकिशोर बच्चा कुछ दिमाग उमाग में घुस रहा है कि नहीं? थोड़ा बहुत भी समझ में आ रहा हो तो क्लास छोड़ के मत जाना, क्लास को पूरा देखना, एंड तक देखना, सब समझ में आएगा। राम सागर आपको भी आ रहा है, राजकिशोर बच्चा को दिमाग उमाग में घुस रहा है कि नहीं? थोड़ा बहुत भी समझ में आ रहा हो। देखो मैं खुद भी सुनता हूँ कभी कभी, जिससे कि आवाज़ वगैरह में कोई दिक्कत ना हो। कल्पना कनौजिया आ रहा कुछ समझ में? सभी जल्दी से बोलो यस, फटाफट एक बार यस बोल दो, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। और हाँ भैया, जो भी छात्र इस सेशन को लाइक नहीं किए बाबू, जल्दी से लाइक कर दो जिससे कि आगे बढ़े हम लोग, ठीक है। टाइम वेस्ट ना होने पाए, समय बहुत कीमती है। आप लोग सेशन को तुरंत लाइक करो, बिल्कुल देर ना करो, एक भी सेकेंड भाई देर ना हो जाए, कहीं देर ना हो जाए, ऐसा मत करो कि देर हो जाए। फटाफट जल्दी से लाइक कर दो, देर ना करो, तुरंत। देखो सभी को एक बटा पांच पांच हिस्सा मिल रहा है। अब मान लो इसमें आ गया कोई बहुत ही भूखा प्यासा, काफी दिन से मतलब एकदम अंतिम अवस्था में चल रहा है, कह रहा है मुझे चॉकलेट अगर मिल जाए तो मैं नहीं मरूंगा, जिंदा हो जाऊंगा, और मुझे दो दे दो इसमें से जितने टुकड़े हुए हैं। हाँ आप समझो, अब पूरी बात समझो। अब मान लो इसमें से एक आ गया जिसका नाम था, चलो नाम यहाँ पे लिख दे रहा हूं, आप लोग समझना क्या नाम है इनका, इसमें से कोई है तो नहीं? हाँ चलो आ गए, इनका नाम क्या है, खेतान। खेतान आ गए भाई, और ये बोले मुझे दो दे दो। अब बताओ इनको कितना मिलेगा, कोई बता दे जरा एक बार सोच के प्यार से, कितना मिलेगा भैया? इसके टुकड़े तो पांच हुए थे, अब लेकिन खेतान साहब के बड़ा तेज भूख लगी है, अब ये अंतिम अवस्था में चल रहे हैं, ये बोल रहे हैं मुझे दो दे दो बस, मेरी जिंदगी लौट आएगी, एक नवा जीवन हो जाएगा। तो कितना मिलेगा? किरण मौर्य, बबीता यादव, कुछ कुछ आ रहा है, हाँ कुछ कुछ के बाद पूरा होता है, क्लास पूरा देखो अभी सब समझ में आएगा। चलो देखो इनको कितना मिला भैया, इनको दो टुकड़ा मिला है, पांच हिस्सा हुआ था, तो पहले तो दो लिखोगे, टोटल पांच हिस्सा हुआ था तो पांच दो बटा पांच, यानी कितना, टू अपान फाइव। शैतान एक शैतान, बहुत अच्छा, सही कहा आपने। चलो अब आगे समझो।
अब देखो ये हो गया। अच्छा एक बात मुझे अब ये बताओ, ये फलाने को कितना मिलेगा यार, इनका नाम है एफ, इनको कितना मिलेगा? एफ का मतलब क्या क्या नाम हो सकता है, तुम लोग सोच लेना, कितना मिलेगा इनको जरा बताओ। देखो हर किसी को वन अपॉन फाइव मिलेगा जिसको एक टुकड़ा मिलेगा, क्योंकि इसके पांच पार्ट हुए हैं, सबको समझ में नहीं आएगा, जो दिमाग लगाएंगे उन्हीं को समझ में आएगा, जो आएंगे जाएंगे आते जाते रहेंगे उसी झोंके में उड़ते रहेंगे, उनको कुछ ना समझ में आएगा। मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ दिमाग लगाना पड़ता है। तो इनको भी एक ही हिस्सा मिल रहा है, टोटल पांच हिस्सा हुआ एक बटा पांच। अच्छा मुझे एक बात ये बताओ, हमने ये तो बड़ी इसमें वजाई कर लिया, ये जितने जितने टुकड़े हुए हैं सबके, सबको एक एक टुकड़ा मिल गया है, अगर हम उसको जोड़ेंगे तो क्या एक हो जाएगा? बोलो यस। आकृति वर्मा, अजय, विशाल, किरण, सुरेश, क्या सबको जोड़ेंगे तो एक हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हम्म, हो जाएगा कि नहीं? जल्दी बताओ फटाफट, और जोड़ के एक बार ट्राई करो, जल्दी से ट्राई करो, जल्दी करो फटाफट, देर मत करो, और हर कोई बताएगा भाई। हाँ जल्दी करो, आगे बढ़े, चलिए चलो ठीक है। चंद्र प्रकाश, अंकित, ठीक है। देखो इधर साइड समझो, इन सबको जोड़ो, एक बटा पाँच, एक बटा पाँच, एक बटा पाँच और एक दो बटा पाँच। कहाँ पे जोड़ोगे? साइड में आ जाओ भाई, साइड में आ जाओ, साइड में। अगर ये एक हो रहा है तब तो ठीक है, अगर एक नहीं होता है तो ये बंटवारा गलत है, ये माना नहीं जाएगा, ये बंटवारा ही सारा गलत हो गया अगर एक नहीं आया तो। चलो देखो एक हो रहा है कि नहीं। लो बच्चा जोड़ दिया, एक बटा पाँच, दूसरा वाला दो बटा पाँच, तीसरा का वाला एक बटा पाँच, चौथा वाला भी एक बटा पाँच। अगर इनको सबको जोड़ने पे एक आ रहा है इसका मतलब सब हिसाब ठीक हुआ है, अगर नहीं आ रहा तो ये सब गड़बड़ है, मिस्टेक है सारा। देखो हर हर बराबर है नीचे का, तो पांच ऐसे लिख लेंगे, एक दो और एक एक, यानी one plus two plus one plus one, तो ये five upon five equal final में वन आ जाएगा बचवा, कितना आ जाएगा? एक आ जाएगा इसमें। अब तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसी को, आ रहा है ना? हाँ हर बराबर है नीचे का, तो पांच ऐसे लिख लेंगे। उधर साइड मुझे लग रहा है कुछ निकल गया, एक बटा पाँच एक थी साइड निकल गया है, नहीं दिख रहा है आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिला के आप मतलब समझ गए हो, है ना। इधर साइड एक बटा पाँच एक और है जो नहीं दिख रहा आप लोग को, किनारे साइड में एक बटा पाँच एक और है जो बाहर हो गया है, ठीक है, आप मतलब समझ गए। चलिए तो आप भिन्न आप समझ चुके हो कि भिन्न आखिर है क्या, भिन्न क्या होती है ये आप सीख चुके हो। अब हम लोग क्या देखेंगे पता है, अब हम लोग देखेंगे जो हमारा टॉपिक चल रहा था सीरियल से, उसमें आगे बढ़ेंगे। भिन्न का जोड़ना जब इनके हर एक समान हो। चलो हेडिंग लिखो जल्दी जल्दी सभी बच्चे, भिन्न का जोड़ना जब इनके हर एक समान हो। देखिए ये जीरो लेवल मैथ है, जिनको मैथ नहीं आती स्पेशली उनके लिए है, जिनको आती है उनसे मुझे कोई दिक्कत नहीं है, वो कहीं भी पढ़ सकते हैं, बहुत सारे चैनल हैं। जिनको नहीं आती है उनकी ये बड़ी गुप्त बीमारी है, एकदम सीक्रेट वाली है, किसी से कह नहीं पाते वो, यहाँ तक कि हस्बैंड वाइफ है तो वो भी नहीं शेयर कर पाते कि हमें मैथ नहीं आती, इतना छोटा छोटा चीज नहीं आता है, क्योंकि एक दूसरे का हंसी मजाक बना लेते है ना। तो भैया हो, ये छुपाने वाली चीज़ नहीं है। अगर आपको नहीं आती कोई भी चीज़, अगर आपको नहीं आता, आप उसको शेयर करिए एक दूसरे से कि हाँ हमें सिखाइए और सीखिए। सीखने में कोई शर्म नहीं है, समझ रहे हो ना। इसमें जो करे शर्म होके फूटे करम, ये कहावत सुने हो कि नहीं? चलो देखो इधर, फिलहाल ऐसा नहीं करना, आप समझो। अब इसमें ए डालो, भिन्न का जोड़ जब हर समान हो। अब ये हर कौन से शैतान का नाम है, ये हर जुआट हमें पूरा बताएंगे, अच्छे से बताएंगे, बने रहो हमारे साथ। चलो देखो इधर साइड में, आखिर ये हर क्या है? जब हर समान हो। देखो बच्चा, कुछ बच्चे बोलते हैं इंग्लिश में, हर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डेनोमिनेटर। डेनोमिनेटर यानी addition of fraction when denominator is equal. English ऐसे तो बोलेंगे ना। देखो उदाहरण समझो, इधर साइड में, इधर साइड में देखो, समझो कुछ फटाफट। जैसे हमने एक क्वेश्चन लिखा, क्वेश्चन तुम्हारो भाड़ में जाए, इधर देखो बिन क्वेश्चन का मैंने लिखा थ्री अपान फाइव। तो बच्चा हो, इसमें एक गिनती ऊपर होती है, एक नीचे होती है। जैसे ट्रेन में गए हो, ट्रेन में एक ऊपर वाली बर्थ होती है, एक बीच वाली होती है, एक नीचे वाली होती है। तो हम मान लेते हैं कि एकदम नीचे वाली छोड़ देते हैं, दो ले लो। तो भैया चाचा यहाँ बैठे हैं, चाची यहाँ बैठी हैं, एक ऊपर है एक नीचे है, मतलब एक सीट पे नहीं है, अलग अलग समझो। तो जो ऊपर होते हैं इनको क्या बोलते हैं भाई? चचा को क्या बोलेंगे? अंश। अंश मतलब नुमरेटर, नुमरेटर इंग्लिश में इनको नुमरेटर बोलते हैं। और जो गिनती नीचे होती है इसको हर बोलते हैं, डेनोमिनेटर। आप लोग तो समझ गए होंगे, हम लोग किसान परिवार से बिलोंग करते हैं। जब पहली बार गुरुजी ने हमें हर बताया था तो हम लोग को बड़ी हंसी आ रही थी। ये हर वही है जिससे बैल से खेत जोतते हैं, और गुरुजी फिर नेवराग बहुत मारते थे, मतलब समझ रहे हो, सिर पकड़ के ऐसे झुका के पट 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 इतना मारते थे कि जब तक मुंह गीला ना हो जाए। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, भाई ये एटी नाम से कमेंट आ रहा है, इनको होल्ड करो पाँच मिनट के लिए, और आप थोड़ा एक्टिवेट रहिए, निवेदन है आपसे, और इनको होल्ड करिए। चलिए आगे बढ़े। तो हाँ, अब जिनके डेनोमिनेटर, यहाँ हर की बात हो रही, न्यूमरेटर की नहीं, हर समान हो। यहाँ समझो, जैसे अगर मैंने लिख दिया एकदम छोटा सा सवाल है, प्यारा सा नन्हा सा, तीन बटा पाँच ही ले लो, और इसमें बच्चा जोड़ना एक बटा पाँच, इनको दोनों को क्या करना है, एडिशन करना है, मतलब जोड़ना है। अब देखो जरा प्यार से समझो, इधर साइड में समझो कैसे। देखो बच्चा इनको जोड़ेंगे कैसे, जिनको मैथ नहीं आती वो बिल्कुल तन मन लगा के यहाँ पे देखेंगे। वो तीन चीज होता है, तन मन धन, लेकिन हम धन नहीं बोलेंगे क्योंकि ये फ्री क्लास है। हाँ, पेमेंट वेमेंट सब पहले हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो केवल तन मन दोनों लगाना बस, खाली काम कुछ दूसरा कर रहे हो, मन इसमें लगाओ तब भी नहीं हो पाएगा, और अगर मन यहाँ लगाए हो आधा अधूरा तब भी नहीं होगा। देखो नीचे वाली गिनती को क्या बोलते हैं, हर बोलते हैं, अभी मैंने अच्छे से आपको समझा दिया है। तो बच्चा क्या करोगे बाबू, इनको उतार लोगे आगे करके, ये पांच ऐसे लिख लोगे सुंदर सा, जैसे है वैसे लिख लोगे, टेढ़ा मेढ़ा, जितना मोटा पतला यहाँ था वैसे यहाँ लिख लो, कोई छेड़छाड़ नहीं, नो। अब ऊपर क्या था, थ्री, ये थ्री मैंने यहाँ लिख दिया, मतलब यहाँ से पकड़ा यहाँ ला के रख दिया, ये शांत हो गया यहाँ पे। ये फाइव, सॉरी फाइव नहीं, प्लस जो चिन्ह लगा है ना इसको यहाँ लगा दोगे। एक एक पॉइंट बता रहा हूं, अगर इसमें भी तुम्हें ना समझ में आए ना तब भी देखो, देखो ये वन है ना, वन ऐसे लिख दिए। अब तीन में एक जोड़ोगे ये तो हर कोई जोड़ लेगा, अब इतना बड़ा तो गधा हो नहीं तुम, हाँ इतनी बड़ी खच्चर तो हो नहीं कि इतना भी नहीं कर पाओगे। अब थ्री में वन तो ऐड कर लोगे ना, कि इसको भी ऐसे बताएं उंगली पकड़ के, एक दो तीन चार, और आगे चेतन बैठे घर के द्वार। कहावत सुने हो? अरे कहावत नहीं, कविता थी कहीं ये शायद। चार पाँच छः सात आठ, मतलब पहाड़ा पढ़ाने के लिए, गिनती गिनाने के लिए बच्चों को पढ़ाया जाता था। इस तरह से ये फोर अपन फाइव आया। सभी जल्दी से ये बताओ कि समझ में आया? आया समझ में? कुछ दिमाग में घुसा कि नहीं? भाई बिहारी लोग कुछ बुझाया कि नहीं बुझाया? हम्म, बुझा रहा है ना। अरे जो यूपी वाले हैं वो भी भाई भाई हैं, उनको भी बुझा रहा होगा थोड़ा बहुत। चलो जल्दी से बताओ, और आगे कोई दिक्कत है तो बता दो। ये हो गया सबको, आ, मतलब जल्दी बोलना भी गड़बड़ है। चलो एक और बता दो। पाँच बटा नौ प्लस एक बटा नौ। अभी जब आगे पढ़ाएंगे तो हम बताएंगे आपको टाइप ऑफ फ्रैक्शन, ये भिन्न किस प्रकार की है, ये सम है कि विषम है, मतलब प्रॉपर है इम्प्रॉपर है, ऑड है कि इवन है, किस टाइप की फ्रैक्शन है, ये भी बताऊंगा, लेकिन जब रेगुलर देखोगे तब। अर्चना राय आ रहा समझ में? विनोद चौहान, अमन शर्मा, आरती सिंह, नित्या जी बिल्कुल बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड।
देखो भैया, यहाँ पे जो बच्चे बोलते हैं वही दिखाते हैं, हम कोई सरकार की तरह फर्जी काम नहीं करते हैं। आपको पता है आज एक बड़ी मजेदार खबर इंटरेस्टेड आ रही बंगाल से, बंगाल में चुनाव होने वाला है। वहां पर अभी हाल ही में कल परसों के पेपर में एक महिला की फोटो छापी गई, उसमें मोटा मोटा लिखा गया कि भैया खुशहाल परिवार है, मतलब वो मजदूर थी, कहीं वर्क कर रही थी महिला, उसकी फोटो खींच ली गई, पेपर में छपवा दी गई कि इसको मिला है भैया पीएमजेवाई, मतलब प्रधानमंत्री की जो योजना थी आवास योजना, उसके अंतर्गत घर मिला है, बड़ी खुश है ये। और भैया आजकल जान रहे हो डिजिटल युग में सब बड़े जानकार हो गए, ये खोज निकाले, उसको पकड़ निकाले, वो पाँच सौ रुपया के कमरा में लेके रहती थी, मीडिया उसके मुंह तक माइक लेके पहुंच गई, बताओ तुमको कहाँ मिला है? बोली अरे हमें तो पता ही नहीं, हम तो उत्तराखंड में काम करने गई थी, वहां ये लोग का फोटो खींच लिए, मुझे पता ही नहीं है। मतलब अजीब सी हाल है। विज्ञापन में जो तुम देख रहे हो वो सच नहीं है, समझ रहे हो ना, और जो सच है वो तुमको दिखाया जाता नहीं है। इसलिए कहते हैं पढ़ लिख लो, जागरूक बन जाओ। जागरूक बन जाओगे तो चूतिया नहीं बनाए जाओगे, समझ रहे हो ना। नहीं तो आजकल बेवकूफ बनाने वालों की कमी नहीं है, बिल्कुल भी कमी नहीं है, बेवकूफ बनाने वाले घूम रहे हैं चारों तरफ। देखो इधर ऐसी बहुत सारी घटनाएं होती हैं। अभी एक और नाम लेखपाल बनाया गया था अभी हाल ही में एक लोग को, उनका भी ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा था, यूपी सरकार की तरफ से ट्वीट हुआ था कि भैया इनको लेखपाल बना दिया गया, जबकि वैकेंसी 2015 में आई थी, तब से आई ही नहीं। ये सारी बातें क्यों बोल रहे हैं? इसलिए बोल रहे हैं कि आप लोग जागरूक बनो, जिससे कि फर्जी की फालतू की बातें आपके दिमाग में ना बैठाई जाएं, जो सही है वही सही रहे, समझ रहे हो ना। अब देखो इधर ये नाइन नाइन है ना, इसको ऐसे नाइन लिख लोगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं, जैसे था वैसे उतार लिया। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, ऊपर का फाइव और वन ऐड कर दोगे, ठीक है, ऊपर का फाइव और प्लस वन ऐड कर दोगे तो ये सिक्स अपान नाइन हो जाएगा। देखो यहाँ पे कोई प्रकार की पॉलिटिकल बात नहीं हो रही, राजनीति का हम कोई प्रकार का प्रचार नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपको बात बता रहे हैं कि हम आपको सिखाते हैं, ये हमारा उद्देश्य है, ये हमारी कोशिश है कि जनता जागरूक हो, सही गलत का वो खुद से निर्णय कर पाए, समझ रहे हो ना। फर्जी की फालतू की कोई बात कोई आपके दिमाग में ना घुसेड़ पाए। जब आपको जानकारी रहेगी तभी ऐसा होगा, जब आपको पता ही नहीं कि जोड़ घटाना गुणा भाग का होता है तो फिर कुछ होने वाला है नहीं, समझ रहे हो ना। बाकी यहाँ पे किसी बुराई बड़ाई की बात नहीं कर रहे हैं, आपका जो मन करे वो करो, आपके क्या विचार हैं वो आप समझो अपने से। चलो ये हो गए चंदन कुमार जी, ठीक है, अच्छी बात है। चलो अब इसको मिटा दें, ये हो गया ना। तो इस तरह से आप लोग कर लेंगे। तो मुझे एक और बताओ, देखो इसमें अभी हम लोग पढ़ेंगे सिंप्लीफिकेशन। जैसे अभी सिक्स अपान नाइन आया था ना, तो ये फाइनल आंसर नहीं था। सिक्स अपान नाइन जो आया था ये तो मैं स्टार्टिंग में सिखा रहा हूँ इसलिए इसके आगे नहीं गया, लेकिन सिक्स अपान नाइन ये फाइनल आंसर नहीं था, अभी और भी हल होगा, ये अभी और भी हल होगा। इधर साइड में देखो, समझो समझो यहाँ से, जैसे अगर मैंने एक ले लिया forty seven upon five plus ये वन अपान फाइव। इसको आप लोग कर लोगे, जल्दी से करके मुझे आंसर बताओ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। जल्दी करो फटाफट, सभी बच्चे बताओ, जल्दी करो भाई। हाँ विनोद जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बच्चे, very good very good very good भाई। आकृति वर्मा जी बहुत अच्छे। विनोद बार बार कमेंट ना करो बाबू, ठीक है। चलो आप कमेंट देखिए और इनको हाइड भी करते जाइए जो फालतू की काम कर रहे हैं। अब अगला हेडिंग डालिए, जब हर असमान हो, क्या हो? असमान हो। चलो अगला लिखो। ये हम सिर्फ और सिर्फ आपको बेसिक कंसेप्ट आज सिखाएंगे, इसके आगे का स्टेप कल सिखाएंगे, इसलिए हर पार्ट का थोड़ा थोड़ा सीख लो आज, थोड़ा थोड़ा, ज्यादा नहीं, नहीं अपच हो जाएगी, हजम नहीं होगा। हजम भी होना चाहिए, यहाँ पे हजम होने का मतलब आपका दिमाग उसे हजम कर सके, ज्यादा नहीं होना चाहिए। असमान, जब हर असमान हो। अब हर और अंश क्या है ये तो मैं पहले बता चुका हूं। एकदम छोटा सा क्वेश्चन हम करवाते हैं जिससे कि हर किसी को समझ में आए, और एक बार जब समझ में आ गया ना तो मजा आती है। और मैथमेटिक्स में जब मजा आती ना तो नींद नहीं आती है, आंखों में नींद ना दिल में करार। आगे तुम कहोगे ना मोहब्बत भी क्या चीज होती है यार। देखो भैया, यम से मोहब्बत होती है, यम से मैथ होती है। अब तुम मोहब्बत की जगह पे मैथ लगा दो ना, अच्छा हो जाएगा। समझ रहे हो ना? हाँ तो करके देखो एक बार, समझ गए ना पूरी बात हमारी कि नहीं? और हाँ, जिनको नहीं आती ना मैथमेटिक्स, ये मैथमेटिक्स क्या होता है, नींद की गोली से ज्यादा काम करती है। मैथ जब नहीं आती ना बहुत मस्त नींद आती है। जो सवाल समझ में नहीं आते ना नींद बहुत आती है। बोलो है सही कि नहीं? सही बोल रहा हूं ना? है ना सही? देखो ये बराबर है नहीं, तो क्या करते हैं भैया, इसमें दो चीज है। पहला तरीका सीखो, फिर दूसरा तरीका सीखो। पहला तरीका है कि इनका क्रॉस मल्टीपल कर दो ऐसे ऐसे, और दूसरा तरीका है कि एलसीएम ले लो। इधर देखो तो बच्चा, पहला तरीका हम करते हैं क्रॉस मल्टीपल। इधर समझो, क्रॉस मल्टीपल मतलब ये ऐसे और इसका ऐसे, तिरछा गुणा। तीन का तीन में कर लो बच्चा, नौ हो गया, और बीच में जो चिन्ह था प्लस वही लग जाएगा, और दो का एक में कर लिया तो ये दो हो गया। और फिर नीचे भी ऐसे कर लेते हैं, हमारी तीर समझना, एक यहाँ से यहाँ आई है, एक यहाँ से यहाँ गई है और एक इधर गई है, तो इस तरह से ये छः हो गया। फाइनल में ये nine to eleven upon six हो गया। अच्छा, जो लोग जानकार हैं बड़े कह रहे हैं बड़ा छोटा छोटा है, एकदम इतना छोटा काहे पढ़ा रहे हो, तुमको शर्म नहीं आती इतना छोटा पढ़ाने में? वो बड़े समझदार हैं, वो ये बताएं मुझे ये किस प्रकार की भिन्न है।
टाइप ऑफ फ्रैक्शन बताओ, प्रॉपर फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर है, लाइक है या फिर अनलाइक है, किस टाइप का फ्रैक्शन है ये, जल्दी बताओ भाई। आरती सिंह आपसे निवेदन है कि पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, नहीं तो कमेंट आपका हाइड हो जाएगा। जल्दी बताइए ये किस प्रकार की भिन्न है, किस टाइप की भिन्न है ये। मैं क्यों चिल्लाऊं इतना तेज, प्यास भी लग जाती ना। चलो देखो, अब मैं ये नहीं बताऊंगा किस टाइप की भिन्न है, क्योंकि ये तो मैं नेक्स्ट टाइप में पढ़ाऊंगा जब, तब बताऊंगा। लेकिन आज जो काफी समझदार गुरु हमारे आ गए हैं वो लोग बता दें किस टाइप का फ्रैक्शन। कोई असमान बता रहा है, हाँ प्रॉपर है कि इम्प्रॉपर है, चलो बता देना, अपने से समझ लेना। हाँ इसी में एक और देखो, इसी में एक और देखो बच्चा, मतलब एक अलग तरीका। एक तो क्रॉस मल्टीपल हो गया, जैसे एट अपान फाइव और प्लस थ्री अपान टू। इसमें अब हम आपको सेकंड मेथड बताएंगे, जरा गौर से देखना जनाब, जरा गौर फरमाइएगा, सेकंड मेथड पे आइएगा। कैसे हम एलसीएम का क्या, एलसीएम का नहीं भाई, हर का, हर का एलसीएम लेंगे। क्या करेंगे, हर का एलसीएम लेंगे। तो फाइव और टू का एलसीएम लोगे तो क्या हो जाएगा, टेन। ये टेन ऐसे लिख दोगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद क्या करोगे, इस टेन में, मतलब जो एलसीएम आया टेन, उसमें क्या करोगे, पहली भिन्न के हर से भाग करोगे। पहली भिन्न के हर से क्या करोगे बचवा, भाग करोगे बबुआ। तो चलो कर लो ना, रोका किसने है, कर लो ना। पाँच से भाग करो दस में, चलो जल्दी करो, पाँच से भाग करो, पाँच दूना दस, कितना ये दस, ये घट गया, कितना आ गया जीरो, कितना आ गया जीरो। अब देखो ऊपर कितना आया, हमें मिला क्या, दो ना, कितना मिला दो। अब देखो यहाँ पे समझो, तो जो ये दो मिला इसको क्या करोगे आप, जरा समझो, इसको दो ले लो यहाँ से और ला करके इसके अंश में गुणा कर दो। तो दो का जब इसमें गुणा कर दोगे तो कितना हो जाएगा ये सोलह। बस इतना समझ में आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। उसके बाद क्या करोगे आगे समझो, फिर आप प्लस का चिन्ह बीच में था तो प्लस लगा दोगे, और दूसरी वाली जो भिन्न दी गई थी आपकी, पहले वाली का तो हो गया इसका काम, हिसाब हो गया इसका, दूसरी में फिर क्या करोगे, फिर से भाग करोगे, किससे, एलसीएम में हर से। पाँच से भाग किया था तो दो आया था, अब दो से भाग करोगे दस में तो कितना आएगा, सभी बताओ जल्दी से, दो से दस में भाग करोगे तो कितना आएगा बताओ भैया, दो से सभी दस में भाग करोगे पाँच आएगा, और पाँच का तीन में गुणा करोगे बचवा तो ये पाँच तीन पंद्रह। इस तरह से फाइनल में जोड़ोगे पंद्रह पंद्रह तीस होता है, इकतीस बटा दस आएगा। क्या आएगा, थर्टी वन अपान टेन। कितना आएगा, थर्टी वन अपान टेन। अब कोई समस्या है तो बता दो, कोई मुसीबत है तो बता दो।
नहीं ना? सब कुछ ठीक चल रहा है ना? चलिए फिर छाप लीजिए इसको। हाँ ये बताओ ये किस टाइप की फ्रैक्शन है? ये मिश्र फ्रैक्शन है, प्रॉपर फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, किस टाइप की फ्रैक्शन है जो आई? जो समझदार है जिनको आती वो बता दें, जिनको नहीं आती उनकी तो अभी स्टार्टिंग वाली क्लास है, पांचवी क्लास है तो उनको भी आएगी, अगली क्लास में बताएंगे। देखिए इसमें हर छोटा है, अंश बड़ा है, और ये मैंने बताया था इस टाइप की फ्रैक्शन को मिश्र फ्रैक्शन बोलते हैं और इसको हिंदी में मिश्रित भिन्न बोलते हैं, है ना। विकास कुमार जी इम्प्रॉपर, आकाश चौहान, चंदन, कपिल, ऋतिक कुमार, मुकुल सिंह, विशाल राठौड़, ठीक है। चलो कोशिश करते रहो। तो भिन्न का जोड़ना हो गया जब हर समान हो, जब असमान हो। एक चीज मुझे ये बताओ कि पहला मेथड था क्रॉस मल्टीपल, दूसरा था एलसीएम वाला, आप लोगों को कौन ज्यादा अच्छा लगा? जल्दी से बोलो फटाफट। क्रॉस मल्टीपल वाला जिनको ज्यादा अच्छा लगा, ज्यादा आसान लगा, वो ए लिख के कमेंट करें। जिनको ये दूसरा वाला मेथड अच्छा लगा वो बी लिख के कमेंट करें, एलसीएम वाला। और उसके बाद फिर हम भी बताएंगे कि हमें कौन सा अच्छा लगा। जल्दी करो सभी फटाफट। नीतू कुमारी, आरती सिंह, सागर, पवन, प्रतिभा केसरवानी, विशाल। देखिए एक बात आपको बता दें, अगर फ्रैक्शन छोटी है तब तो आप क्रॉस मल्टीपल वाल चाहे जो कर लो, तब हो जाएगा, खिचड़ी पका लो। लेकिन अगर भिन्न बड़ी बड़ी है तब आप क्रॉस मल्टीपल करोगे तो खोपड़ी आपकी काम नहीं करेगी, प्रोसेसिंग हो नहीं पाएगी दिमाग में, तो उसका आउटपुट आएगा नहीं। जैसे देखो एक एग्जांपल, तब आपके लिए एलसीएम वाला ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, इसलिए आपको दोनों सीखना है। अभी तो ये मैं बच्चों वाली पढ़ा रहा हूँ, छोटी छोटी तो आप कर ले रहे हो, लेकिन जैसे अगर मान लो कहीं फ्रैक्शन का एड आ गया वन फोर फाइव अपान यहाँ पे फाइव फोर थ्री और प्लस वन नाइन एट और यहाँ पर आ गया टू थ्री फाइव। अब अगर तुमको कहेंगे कि बचवा क्रॉस मल्टीपल कर लो तो तुम दो सौ पैंतीस का एक सौ पैंतालीस में गुणा ही नहीं कर पाओगे। अगर करोगे तो दस मिनट में करोगे, तब तक छुट्टी हो जाएगी, घंटी बज जाएगी। समझ रहे हो ना? तो ये क्रॉस मल्टीपल इसको अगर करवाएंगे हम तो ये बड़ा लंबा हो जाएगा, फिर ये हजम नहीं होगा। समझ रहे हो ना? इसलिए यहाँ पे क्या करोगे, एलसीएम वाला मेथड करोगे, एलसीएम लोगे तो ये छोटे हो जाएंगे, थोड़ा बहुत आसान हो जाएंगे। आगे चले, चलिए देखिए समझिए, इसको नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, अगर कोई समस्या है तो बता दो, बिल्कुल भी टेंशन मत लो। चलो देखिए आपने सीख लिया, भिन्न का जोड़ना सीख लिया, अब घटाना इसी तरह से होगा, इसको भी कर लो।
हाँ हेडिंग में मिटा देता हूँ, भिन्न का घटाना वैसे ऐसे कर लोगे, कोई नई बात नहीं है, एक बता देता हूँ छोटा सा, क्योंकि हमारी ये कोशिश है कि जिनको भी नहीं आती मैथमेटिक्स, एकदम कुछ नहीं आता, वो भी सीख जाए। और नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, अगर आपको भी मैथ पढ़ना है और शुरू से पढ़ना है तो आप नंबर जरूर नोट कर लेना। नीचे नंबर चल रहा है स्क्रीन पे, दौड़ रहा है तेजी के साथ, आप मैसेज पढ़ो। क्लास का टाइम भी उसमें दिया है, लेकिन अब ये टाइम बदल रहा है, सुबह पाँच बजे हो जाएगा। बेसिक मैथ का टाइम जो सुबह सात बजे था वो पाँच बजे से होने वाला है, लेकिन अभी उस पर कोई कंफर्मेशन हम आपको नहीं दे रहे हैं। देखो अभी कंफ्यूजन है, घटाने में क्या होगा, जैसे एक छोटा सा एग्जांपल ले लो नंबर का एकदम, ये लो माइनस यहाँ पे समझो अठारह बटा तीन है और ये मान लो सात बटा दो है, लेकिन पहले तो हमें हर को बराबर ही करना है ना। फर्स्ट वाले में जब हर बराबर हो, क्यों, यही तो था ना। कुमारी संगीता जी कुछ समझ में आ रहा है? आ रहा समझ में? प्रीति शुक्ला, अर्चना यादव, उजमा अख्तर, सर जी आप पता दिए, हम पता नहीं का का लिख रहे हो भाई, साफ साफ लिखो। चलो इसमें सेम वैसे करते हैं जैसे जोड़ने वाले में था। सबसे पहले एक बड़ी सी लाइन खींचते हैं और जो नीचे बराबर हर वाला है उस गिनती को लिख लेते हैं, उसके बाद ऊपर जैसे है वैसे का वैसे लिख देते हैं, बस कुछ नहीं बदलते। जैसे यहाँ पे एटीन था और ये माइनस, ये सात था, ये सात। घटाना हर किसी को आता है, ये भी सिखाने वाली चीज़ नहीं है, आप सभी सीख चुके हो। एटीन से सेवन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो इलेवन आएगा और इलेवन अपान थ्री ये हो गया। ये था एकदम बेसिक, यहीं से आप लोग पढ़ना शुरू करते हैं। जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता है उन लोगों को यहीं से शुरू करना है। बात समझ में आई ना? तो भिन्न यहीं से शुरू होती है फ्रैक्शन। इसके बाद रेगुलर अगर देखोगे आप तो आपको आगे का जो भी सारी क्लास है वो मिलेंगी। ये आप लोग कर लिए, लिख लिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसको हम मिटाएं, आगे बढ़ें। शिवम जी आ रहा कुछ समझ में? रिहान पांडे, आशीष, देखिए इसी तरह से घटाने वाले में जब हर बराबर नहीं होगा तब भी आप कर लोगे। अब चलते हैं गुणा वाले में, वो थोड़ा अलग होता है भाई। होल्ड करना, किसी को ब्लॉक नहीं करना एकदम से, ठीक है? पाँच पाँच मिनट के लिए होल्ड करना। चलो देखो अगला, अगला क्या है, भिन्न का गुणा। यहाँ पर एक चीज आपको ये समझना है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं multiple of fraction. Multiple of fraction, English वाले, सीबीएसई बोर्ड वाले या जिनको हिंदी नहीं समझ में आती वो सुन लें, मल्टीपल ऑफ फ्रैक्शन। देखिए कैसे होता है, इसमें चाहे तो हर बराबर हो या ना बराबर हो, जो भिन्न दी गई है आपको फ्रैक्शन, वो चाहे किस किसी भी प्रकार की भिन्न हो, चाहे तो वो प्रॉपर हो, इम्प्रॉपर हो, या मिस फ्रैक्शन हो, या फिर इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो, कोई प्रकार की फ्रैक्शन हो, उससे कोई मतलब नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपको एक चीज जानना है, वो क्या है, देखो इधर, जैसे ये एक फ्रैक्शन है, छोटा सा एक नमूना आपके सामने है, इसमें आपको अंश का अंश में गुणा कर लेना है, ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे, बस इतना ही करना है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। ना तो हर बराबर करना है, ना ही अलग कोई प्रक्रिया करनी है। तीन का एक में गुणा कर लोगे तीन, और सात का पाँच में करोगे सात पचे पैंतीस, इस तरह से थ्री अपान थर्टी फाइव आ जाएगा, बस ये हो गया, ठीक ना। इसमें कोई समस्या है तो बता दो, बिल्कुल टेंशन मत लो। बोर्ड मास का फुल फॉर्म लगभग सभी जानते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन इधर साइड में हम देंगे, आप लोग इसका जवाब देना, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक ना। अगर कोई दिक्कत होगा तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। चलो ठीक ना, इसमें कोई समस्या किसी को अगर है तो बता देना। इसका मान कितना आएगा, कोई इसको हल करके बताए। ये पूरा दिख रहा है, हट तो नहीं रहा है ना? ठीक है, अंजलि दूसत जी बिल्कुल बहुत अच्छे हैं, ठीक है, बस आप लोग क्लास पे ध्यान दीजिए। आकृति वर्मा जी गुड इवनिंग। अब इधर देखिए, समझिए, पी का मतलब यहाँ पर है ब्रेकट, ओके, ओ का मतलब है यहाँ पर ऑर्डर। देखिए ये चीज़ तो सेम हो सकती है, क्योंकि मैं सुबह जो पढ़ाया था उसमें भी इसमें भी ये ब्रेकट जो है ऐसे ही होते हैं। मझला कोष्ठक के बीच वाला ये बड़ा कोष्ठक है, ये छोटा कोष्ठक है। कोष्ठक कुल मिला करके लगभग मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। सब कुछ सही आ रहा ना? कोई प्रकार की किसी को कोई समस्या कोई आफत तो नहीं हो रही ना? आ, थोड़ा सा मुझे लग रहा है आवाज़ वगैरह में कुछ आज बात अलग होगी, हाँ वॉइस में थोड़ा चेंजिंग होगी, सही है सब कुछ। देखो डी का मतलब वही डिवीजन जो आप जानते हो पुराना वाला, एम का मतलब ये आ, देखो मल्टीपल, क्योंकि हमें पढ़ाना तो स्टार्टिंग से है। ए का मतलब एडिशन, क्या होगा एडिशन, और यस का मतलब सब्सट्रैक्शन, सब्सट्रैक्शन मतलब घटाना। ये होता है बोर्ड मास का जो फुल फॉर्म होता है, स्क्रीन पे आपके सामने दिख रहा है, आप लोग नोट कर लीजिए। अगर थोड़ा बहुत इधर उधर हो रहा है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, वो भी सही हो जाएगा। चलिए क्लास अभी अभी शुरू हुई है, कोई लेट नहीं हुआ, सब टाइम से आए हैं, बस जाना नहीं, अगर मैथ सीखना है तो पूरा देखना। मैंने ये सवाल पूछा था, इसका जवाब कोई नहीं दिया। भाई आप लोग पढ़ने के उद्देश्य से आए हो ना, कोशिश कर लो ना यार, कोशिश करने में क्या जाता है। हाँ एक बार ट्राई कर लो ना। चलो देखो इधर साइड में राज त्रिवेदी पीयूष, प्रतिभा केसरवानी बता रही कि माइनस बारह होगा, पीयूष बता रहे हैं कि भैया बारह होगा, अंकित भी बता रहे हैं नौ आएगा, राज त्रिवेदी का भी नौ आ रहा है और किसी का अठारह भी आ रहा है। मतलब जितने लोग हैं उतने आंसर। सुबह की क्लास पाँच बजे, सुबह पाँच बजे, और जो गधों की तरह सोते रहते दस बजे तक, मलिक्षों आलसियों उठ जाया करो, समझ रहे हो ना, उठ जाया करो। अरे हम भी उसी में से हैं, हम भी कभी कभी लेट हो जाते, नहीं चलती, टेंशन ना लेना ज़्यादा।
हम भी आपकी कैटेगरी के हैं। चलो देखो इधर साइड में इसका आंसर कितना आएगा, आप लोग एक बार कोशिश करके देखो। हमें पता है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें ब्रैकेट्स, ब्रैकेट्स के बाद तब ऑर्डर वाला, ऑर्डर का मतलब इसमें ऐसे आता है जैसे एक्स का स्क्वायर या फिर अंडर रूट में कोई नंबर है, इसका मतलब ये है। या फिर कहीं कहीं आता है जैसे मान लो अगर ऐसे आ गया पाँच का पाँच बटा आठ, तो ये का, ये भी इसी ऑर्डर का ही एक पार्ट है। तो कहीं कहीं बोर्ड मास रूल में ये सवाल भी आते हैं, अगर आप सीरीज से सारे क्वेश्चन देखोगे सिस्टम से तो ये भी आपको मिलेगा। एक बार हम आवाज़ चेक कर लेते हैं, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें ब्रैकेट्स, ब्रैकेट्स के बाद तब ऑर्डर वाला, ऑर्डर का मतलब इसमें ऐसे आता है जैसे एक्स का स्क्वायर या फिर अंडर रूट में कोई नंबर है, इसका मतलब ये है। या फिर कहीं कहीं आता है जैसे मान लो अगर ऐसे आ गया पाँच का, ठीक है, आवाज वगैरह सब कुछ ठीक है। अब देखो इधर साइड में समझो, अब समझो तो सबसे फर्स्ट टाइम में हम लोग कोष्टक हल करेंगे, ब्रैकेट वाला करेंगे। तो ब्रैकेट इसमें देखो है कहीं, हाँ है, एक ब्रैकेट वाला है, देखो मगर प्यार से देखो, दिख रहा है ना, देखो समझो। तो ये कोष्टक वाला हल करेंगे, उसके पहले जितना भी जैसे है उसको वैसे लिखते जाएंगे, ये इसमें कोई बदलाव नहीं करेंगे। ये थ्री तक मैंने वैसे लिख लिया, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं किया। अब देखो आगे, अब ये प्लस का चिन्ह लगा जुड़ जाएगा, तो भैया अगर ये जुड़ेगा तो पाँच तीन आठ। अब आप कहोगे का इसे लिख देंगे इसको हवा में, नहीं हवा में नहीं लिखेंगे, जहाँ पे कोई चिन्ह नहीं होता इस तरह से, उस पर क्या मानते हैं पता है आपको? देखो बच्चा, इस पे गुणा का चिन्ह माना जाता है, मल्टीपल का साइन माना जाता है, ठीक है, ओके। तो इस पे क्या हो जाएगा, ये आठ और माइनस का वन ऐसे हो जाएगा, बस हो गया ना। चलिए कोई और समस्या है तो बता देना, टेंशन मत लेना, सब कुछ ठीक चल रहा है ना? चलिए ठीक है, आवाज आ रही ना आप? देखो बीच बीच में बंद हुई होगी थोड़ा सेकंड के लिए। चलो हाँ, तो अब क्या होगा, ये पहला हो गया कंप्लीट, फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकंड स्टेप में देखो, फर्स्ट में क्या था हमारा, ब्रेकर था, कोष्टक, कोष्टक इसमें से गायब हो गया, कोई कोष्टक नहीं है। उसके बाद ऑर्डर वाले पे आते हैं, यहाँ पे कोई स्क्वायर में है या कोई अंडर रूट में है, सभी जल्दी से बोलो यस या नो, क्या कोई इसमें स्क्वायर में है या अंडर रूट में है, जल्दी बताओ। तो अब क्या होगा, नहीं है ना।
चलो कोई नहीं है इसमें, नो कोई भी नहीं है, तो यानी कि हमें ओ से कोई मतलब है नहीं। अब अब डी पे चलते हैं, डिवीजन। क्या इसमें कहीं भाग का चिन्ह लगा है? हाँ, भाग का चिन्ह लगा है, हाँ लगा है, ये लगा है। तो जितना अंडरलाइन कर रहे हैं हम सबसे पहले इतना हल करेंगे। अगर हम तेरह का भाग करें एक सौ उनहत्तर में, यानी थर्टीन से डिवाइड करें वन सिक्सटी नाइन को, तो थर्टीन आएगा, बिकॉज जो थर्टीन का वर्ग होता है वो वन सिक्स नाइन होता है। ये आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो कि नहीं? बताइए सही लिखा हूँ कि गलत? ठीक है ना, इसमें किसी को कोई मुसीबत नहीं ना, सब कुछ ठीक है। देखो आप समझो, इस तरह से क्या हो जाएगा थर्टीन, कितना हो जाएगा थर्टीन, ठीक है। चलो और बता देना अगर कोई दिक्कत होगी किसी को तो। चलो अब देखो, ये जितना मैंने अंडरलाइन किया था उसकी जगह पे थर्टीन आ गया, बाकी सब ठीक है, बाकी कहीं कोई प्रकार की दिक्कत नहीं है। पूरा वैसे लिख लेंगे, माइनस और ये तीन और ये गुणा का आठ, आठ जो भी था माइनस का वन। देखिए जितने भी चिन्ह लगे हैं उतने लाइन में इसको हल करते हैं। बोर्ड मास का यही मतलब होता है, ये नहीं कि तुम एक के लाइन में खिचड़ी कर दो इसको सब एक के में, नहीं, ऐसे नहीं हल करेंगे। अगर बोर्ड मास के रूल का हम पालन करेंगे तो स्टेप बाय स्टेप करना होगा। जैसे देखो ये, अब ये थर्टीन हमें पता है कि हमने भाग वाला कर लिया, अब गुणा है और घटाना है, दो ही चिन्ह लगे हैं। तो मल्टीपल जो होता है, ये देखो डिवीजन के बाद मल्टीपल, फिर सब्सट्रैक्शन, फिर एडिशन। मैंने उल्टा बोला ना, मल्टीपल के बाद एडिशन तब सब्सट्रैक्शन। तो इसमें कहीं एडिशन है नहीं, कहीं प्लस का चिन्ह है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, ये माइनस का चिन्ह ऐसे लगा देंगे, इसको गुणा कर लेंगे तो तीन अठे चौबीस माइनस का वन। अब यहाँ पर एक समझने वाली चीज है, वो समझने वाली क्या है कि कुछ लोग क्या करेंगे, इन दोनों को घटाएंगे या जोड़ेंगे, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं करना है। हमें ये करना है, थर्टीन ऐसे लिख लेंगे माइनस, हमें पता है आपकी क्या करेंगे, घटाना करेंगे। अब घटाना है कहाँ, जरा सोचो कहाँ है। अगर हम बोर्ड मास के रूल का पालन करें तो इसमें कहीं घटाना है, बताओ। अगर कहीं ऐसी कंडीशन मिलती है तो माइनस माइनस वाली गिनती जुड़ जाती है, प्लस वाली में कोई चेंजिंग नहीं होता है। तो थर्टीन को हम ऐसे लिख के इसको क्या कर देंगे, पच्चीस, इस तरह से घटाएंगे, माइनस का बारह आएगा। कितना आएगा, माइनस का बारह। इसमें कुछ लोग और भी गड़बड़ कर रहे होंगे, इधर साइड में देखो, जैसे देखो भैया सभी के कमेंट्स हम नहीं पढ़ सकते हर समय, ठीक है। निवेदन है, क्लास को अगर सीखना है तो पूरा देखो, अच्छे से देखो। अभी बीच बीच में हम देखेंगे, कमेंट सभी के आ रहे हैं। अभिषेक यादव जी आपका भी कमेंट आ रहा है, अमन कुमार आपका भी आ रहा है, सभी के कमेंट्स आ रहे हैं और हमें दिख भी रहे हैं। चलो।
देखिए कुछ लोग यहाँ पे कंफ्यूज होंगे एक चीज में, वो मैं यहाँ पे दिखा दूं। जैसे देखो बच्चा, ये थर्टीन है माइनस का ट्वेल्व ट्वेंटी फोर है ना, ये इसमें इंक डाल दीजिए दोनों में, ठीक है। अब देखो समझो, आ, कुछ मिनट के लिए समझना। ये थर्टीन है ना, दूसरी लाइन देखो, माइनस का ट्वेंटी फोर है, माइनस का वन। इसमें कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं, कहीं कहीं सही भी हो जाता है ये तरीका, लेकिन अक्सर ये गलत माना जाता है, गलत हो जाता है। जैसे अगर तेरह से इसको घटा लो कहो तो भैया तेरह से घटाओगे कितना आएगा, आप सबको पता है कितना आएगा, बारह बारह चौबीस होता है, अगर तेरह हो जाएगा तो ग्यारह आएगा, माइनस का ग्यारह माइनस का एक बराबर ये भी माइनस का बारह आएगा। यानी आप कहोगे यहाँ पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, मतलब वही हुआ ना। लेकिन बात ये है, हाँ बात ये है कि ये रूल जो है अगर इसके अकॉर्डिंग चलोगे तो हर जगह सही होगा, नहीं हो सकता यहाँ पे सही हो जाए लेकिन हर जगह ये सही नहीं होता है, समझ गए ना। तो आप लोग लिख लीजिए। आरती जी गुड इवनिंग, सभी के कमेंट आ रहे हैं भाई, करुणा पाल, कपिल पाल जी, सभी के आ रहे हैं, सभी के, ठीक है। अब आप लोग समझ गए, जल्दी से बोलो यस। और जितने भी नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें। सुन रहे हैं ना, पागल है आप। देखो इधर अगला सवाल देखो, अगला देखो, समझो, चलो इधर भी सुनो, इसमें ही डालो। चलो देखो आप समझो अगला, वन फोर और फोर। अब यहाँ पे समझना, समझना यहाँ पे समझना, ये डिवाइड बाई, देखो ये फोर्टीन है माइनस का टू है और इंटू फाइव है और माइनस नहीं है प्लस का वन है। आप ये बताओ इसको कैसे सॉल्व करोगे। आ, यहाँ पे दिख रहा है एकदम क्लियर ना, बोडमास का रूल यहाँ पर भी लगेगा। अब देखो समझो, इधर साइड में समझो। देखिए साथियों हम लोग जानते हैं, अभी मैंने आपको बोडमास का सीरियल दिखाया था, कैसे सीरीज से हम लोग हल करते हैं। पहले पी यानी ब्रैकेट, फिर ओ मतलब ऑर्डर, डी मतलब डिवीजन, बोर्ड हो गया, M A S multiple addition and subtraction, एक एक अक्षर का एक एक मतलब होता है, ठीक है। अब देखो तो अभी हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं, इसलिए पहले हम बहुत ही छोटे छोटे प्रश्न करेंगे, एकदम छोटे छोटे। देखिए अगर आपको छोटे छोटे क्वेश्चन आने लगेंगे तो आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और आप मैथमेटिक्स पढ़ोगे, मतलब अच्छे से पढ़ोगे और आप समझ पाओगे। कोई इसका उत्तर बताएगा, जल्दी से आप लोग ट्राई कर लो, फिर हम बताते हैं। चलो अजय ठाकुर की कमेंट आ रहा है, ठीक है। कपिल, अमन, हेमराज, सभी के कमेंट्स आ रहे हैं। चलो ठीक है, फिर बताओ आप लोग।
पीयूष, हरिओम, ठीक है, कमेंट आपका भी आ रहा है। किरण मौर्य, अमित, मैंने एक क्वेश्चन दिया ऊपर, आपको दिख रहा होगा हमारी खोपड़ी के ऊपर दिख रहा है ना, उसका जवाब दीजिए, कितना आएगा? चलिए ठीक है ना, अब किसी को कोई समस्या कोई परेशानी नहीं ना। चलो अब देखो यहाँ पे समझो, ठीक है, जेपी यादव बता रहे इकसठ आएगा, विनोद चौहान का भी आ रहा है, अंजलि दुसद, दिलीप, बीरबल, अशोक। चलो देखिए बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग हम सबसे पहले ब्रेकट हल करेंगे, पहले ढूंढेंगे बत्ती लेकर के कहीं इसमें ब्रेकट और एकट लगा है, हम्म, लोगों को दिखता भी कम है, हाँ फरियार आ कि नहीं, बहुत सारी लैंग्वेज होती है, कुछ उर्दू है कुछ भोजपुरी है, जो भी सुने वही बोल देते। चलो देखो इधर, तो ब्रेकट यहाँ पे लगा है, हम ब्रेकट तक पहुंचेंगे किसी तरह गिरते पड़ते, इसको वैसे लिख लेंगे जैसे है 144 डिवाइड यानी भाग का चिन्ह वैसे लग जाएगा जैसे था। उसके बाद ये हम क्या करेंगे, हल करेंगे जो भी कह रहा है वो करने को, यानी 14 माइनस टू आप सब्ट्रैक्ट करोगे कितना आएगा, 12 आएगा, 12 आएगा। तो बच्चा ये 12 ऐसे लिख दोगे और इंटू ये 5 और ये माइनस का 1, अच्छा प्लस था, ठीक है, पहली लाइन हो गई, फर्स्ट स्टेप आपका कंप्लीट हो गया। अब आगे देखो, अगला स्टेप देखो, यहाँ साइड में ब्रेकट हो गया। ब्रेकट के बाद आप क्या करेंगे, अब ब्रेकट अगर हो गया बच्चा तो ब्रेकट के बाद हम लोग करते हैं वो क्या करते हैं भाई, बी से मतलब हो गया खत्म ऑर्डर वाला, इसमें कहीं वर्गमूल या कहीं स्क्वायर तो है नहीं, यानी हम सीधा सीधा आप किस पे आएंगे, भाग पर, जो हमें दिख रहे हैं, जैसे यहाँ पे भाग का चिन्ह है, गुणा का है, जोड़ने का है, तो भाग करेंगे ये। अब आप लोग जल्दी से एक बात बताओ, चुप्पे से बताना, कोई सुनने ना पाए। बारह जानते हो ना, बारह मतलब ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होगा, चलो जल्दी से फटाफट देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। अरे भाई पढ़ लिख के भी आया करो, हाँ मोबाइल में घुसे रहते हो चौबीस घंटा, पढ़ते नहीं हो और करते क्या हो भगवान जाने, या तो तुम जानो या तो तुम्हारा वो जाने, मतलब समझ गए ना। चलो अमन, आकांक्षा राजावत, ए के मतलब उजमा, दिनेश, और कोई एनीवन, एक ही बार कमेंट करो भाई, अपना नाम ज्यादा रोशन करने के लिए दूसरे की नैया मत डूबो, इसलिए एक ही बार बताओ। आरती सिंह, नाम में आप काफी स्टाइल बदलती रहते हैं भाई, कुछ लोग ऐसे हैं, क्यों? अपना जो कैरियर है ना उसको बदलिए, नाम बदलने से कुछ नहीं होगा, नाम तो हमारे मुख्यमंत्री जी भी बदल रहे हैं, समझ गए ना। कुछ लोगों को लगेगा ये तो एंटी नेशनल है, लेकिन कुछ बातें सही है जो बोलना चाहिए। चलो।
बात समझ में आ रहा ना? आगे बढ़े, ठीक है, बहुत अच्छे प्रकाश जी, बहुत अच्छे, हरिओम, रितु जी ठीक है, सही है, काजल, सौरभ, मृत्युंजय, आकृति वर्मा, योगेश, रामचंद्र सिंह। 144 आएगा, कितना आएगा? 144 आएगा। तो बच्चा हो, अब तो तुम समझ गए होगे, मुझे बताना ही नहीं पड़ेगा। यहाँ पे समझो, यहाँ पे समझो, हम जब 12 से इसको डिवाइड करेंगे, जो इतना मैंने अंडरलाइन किया है, तो ये अंडरलाइन की जगह पूरा पूरा बारह आ जाएगा, 12, ठीक है। बस अब क्या करेंगे, ये इंटू फाइव और प्लस वन, इसको ऐसे लिख देंगे, इसमें कुछ नहीं होने वाला है। अब क्या होगा, ये बारह पंचे साठ, भैया गुणा का चिन्ह जोड़ने का है, जितना अंडरलाइन किया इसकी जगह पे साठ हो जाएगा, प्लस का वन इक्वल हो जाएगा इकसठ। बस लिख लो सिक्सटी वन इसका आंसर आएगा। योगेश जी बहुत अच्छे भाई बच्चे, काफी मजा ले रहे हो तुम लेकिन बेटा। हाँ, अजय ठाकुर, सुशील, आ, मयूर अहेर, भाई नाम आप थोड़ा अजीब टाइप का है, मैं रोज बोलता हूँ ऐसा क्यों? आप पहले ये बताओ हो कहाँ से, मतलब तमिलनाडु से हो, उड़ीसा से हो, या कर्नाटका से हो, कहीं और से हो? क्योंकि मुझे ऐसा कुछ लग रहा है ये नाम हमारे यूपी बिहार वाले नहीं रखते। ठीक है भाई। यश टोप्पू, बच्चा तुम कहाँ से आए हो, धरती से आए हो कि चंद्रमा से आए हो कि मंगल से आए हो? टोप्पू जी कहाँ से आए हो? हम्म, चलो देखो इधर समझो, ये हो गया, आप कर लो इसे, छाप लो फटाफट, आगे बढ़ते हैं। देखो जल्दी जल्दी लिखते जाओ, कुछ ना कुछ कोशिश करते रहो, हाथ पैर पटकते रहो, मतलब ये नहीं करें सिर में लड़ा लो खोपड़ी फोड़ लो, ये नहीं बोल रहा हूँ, मतलब कोशिश करो। कुछ तो ऐसे मरीज की तरह देखते रहते हैं, ये कभी बार कमेंट ही नहीं करते, उनको शर्म लगती है, कमेंट कर देंगे तो बड़ी गंदी बात है। चलो आ, इसको छाप लो, मैं इधर मिटाता हूँ, दिख रहा है ना उधर साइड में। आ, अब इसमें दो पार्ट मैंने कर दिया, आधा साइड में एक क्वेश्चन होगा, आधा साइड में एक होगा। देखिए ये क्लास उनके लिए होती है स्पेशली रात के नौ बजे से सुबह पाँच बजे से, जिनको मैथ नहीं आती है और वो सीखना चाहते हैं, क्योंकि दो तरह के प्राणी हैं, प्राणी मतलब स्टूडेंट में एक हैं जिनको आता नहीं, वो सीखना चाहते भी नहीं है, बस हाँ पढ़ते हैं कुछ लाज शर्म के मारे, कुछ डर के मारे और कुछ दिखाने के लिए। और एक होते हैं जो अंदर अंदर घुटते रहते हैं, बहुत कोशिश करते हैं फिर भी नहीं आता है, तो ये क्लास उनके लिए होती है कि जो चाहते भी हैं लेकिन होता नहीं है। चाहत के बिना तो कुछ होता नहीं है, आपको पता है। हाँ चलो देखो भाई, अब ज़्यादा चाहत ना करो, इधर समझो क्वेश्चन समझिए। Five upon fourteen into ninety eight plus, कितना दूर दिखेगा, आ, थोड़ा बड़ा दिखेगा ना, समझो, प्लस भाई क्वेश्चन बनाने तो नहीं, हल नहीं होगा अगर ये कठिन हो जाएगा तो मुसीबत हमारे लिए हो जाएगी। हाँ हाँ ठीक है।
Six two five divide by twenty five. ये तो बड़ा अजीब टाइप का बन जा रहा है, बट छोटा है, चलो इतने कर लो, ठीक है, इससे बड़ा नहीं होना चाहिए। चलो जल्दी बताओ कितना आएगा। एंजल सिंह, ठीक है, आएगा, बिल्कुल आएगा। जिनको नहीं आता वो बिल्कुल टेंशन न लें, कोशिश करते रहें, बिल्कुल कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, और कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती। कुछ लोग तो ऐसे आते हैं कॉमेडी देखने, देखो कॉमेडी कितना अच्छा कर रहा है, हाँ ठीक है, तुम कुछ भी देखो, जाकी रही भावना जैसी और आगे हरी मूरत देखी ता तैसी। समझो बोर्ड मास रूल के मैं मतलब रूल में मैंने बताया कि सबसे पहले हम लोग ब्रेकट हल करते हैं, ब्रेकट के बाद भाग वाला चिन्ह करते हैं, भाग के बाद गुणा करते हैं, गुणा के बाद जोड़ना, फिर घटाना ना, यही ना, ये दिमाग में बस जाना चाहिए आपके, step by step, step by step आपके दिमाग में बस जाना चाहिए। जैसे आपको याद होगा कि मंडे के बाद ट्यूसडे आता है, वेडनेसडे आता है, थर्सडे आता है, सप्ताह का दिन तो याद है ना तुम सबको कि नहीं याद? सबको याद है कि नहीं बता दो। अरे वो जानते हो ना, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, जानते हो, स्टेप बाय स्टेप जानते हो ना किसके बाद कौन आता है। ऐसा तो नहीं कि सोमवार के बाद शनिवार आ जाता है। तो बस वैसे यहाँ पे स्टेप याद कर लो बस, और कुछ नहीं करना है। तो सबसे पहले हम लोग इसमें क्या करेंगे, कोष्टक वाला हल करेंगे। तो कोष्टक तक चलेंगे, उसके पहले कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे, जैसे है वैसे लिखते चलेंगे। ये इसमें कोई चेंजिंग कहीं पे नहीं होगा। हमने इनको लिख लिया ऐसे इज्जत के साथ, इनको भी पूरे सम्मान के साथ यहाँ पे उतारा और इनको भी वैसे घसीट लिया। अब हम पहुंच गए यहाँ पे जहाँ पर हम ये अंडरलाइन कर रहे हैं, ये ठीक है। बस समझते चलो, पीछे वाला मत देखो, अब आगे वाला देखो, यहाँ पे समझो। तो बच्चा क्या करेंगे हम, आप सबको पता होगा कि 25 का स्क्वायर कितना होता है, जल्दी बताओ। जब हम पढ़ा रहे थे कि बच्चा हो, भैया हो, बाबू हो, स्क्वायर याद कर लो, तब तो तुम्हारी नानी मर रही थी, याद नहीं किए, हाँ स्क्वायर नहीं याद किए, घन नहीं याद किए, आज इसी में खोपड़ी पटकोगे, कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए याद कर लो, अभी टाइम है। आप लोगों को कम से कम 30 तक का वर्ग और घन याद होना चाहिए, 30 तक का कम से कम। 430 आ रहा है, विकास बता रहे 625, मोहम्मद साजिद, ठीक है, किरण मौर्य, पूजा, उजमा, मयूर, राजकिशोर, सोनिया, प्रतिभा केसरवानी, दिनेश, अंकिता, अंतिम, काजल, हरिओम। बस हरिओम के बाद बचता है क्या, देखो समझो। तो ये होता है 625। इस तरह से इसको हम भाग करेंगे तो कितना आएगा बच्चा, ये आएगा क्या, ये 25 आएगा, क्योंकि 25 से जब 625 को भाग करेंगे तो 25 आएगा। अब बीच में कोई चिन्ह नहीं है तो इसमें हम गुणा का चिन्ह लगा देंगे, लेकिन याद रहे यहाँ पे कोष्टक नहीं लिखेंगे, लगाएंगे नहीं। अगर कोष्टक लगाएंगे तो अकॉर्डिंग द रूल हम फिर यहीं पहुंच जाएंगे, इसलिए हम कोष्टक नहीं लगाएंगे इसमें। एक बार कोष्टक अगर हल कर दिया तो दोबारा कोष्टक नहीं आना चाहिए।
तो कितना आ रहा है? पच्चीस आ रहा है, ट्वेंटी फाइव। तो कुछ नहीं है तो मल्टीपल का चिन्ह होता है, गुणा का चिन्ह छुपा रहता है, समझ रहे हो ना। जैसे इंसान की शक्ल देख करके आप नहीं जान पाते हो ईमानदार है कि चोर है कि बेईमान है, मतलब वफादार है कि बेवफा है। शक्ल से तो नहीं लगता है, शक्ल से तो बहुत अच्छा लगता है, चाहे मेकअप किया है बिना मेकअप का है, लेकिन बाद में आपको मालूम चलता है, कुछ दिन बाद तब मालूम चलता है ना। वैसे ये क्या है, जहाँ पे कोई चिन्ह नहीं लगा वहां पे मल्टीपल का चिन्ह माना जाता है, गुणा का माना जाता है, जहाँ पे कोई चिन्ह नहीं होता, ठीक ना। यानी जब आगे प्रोसेस करोगे तब मालूम हो जाता है। अब इस तरह से क्या करोगे, अब इनको हल कर लो, यहाँ पे भी गुणा का चिन्ह है, यहाँ पर भी है, बस हो गया काम खत्म। सभी को समझ में आ रहा ना। चलो देखो इधर साइड में बच्चा, इनको काट दो, चौदह सत्ते अट्ठानबे, फोर्टीन सेवन जा नाइनटी एट होता है। कुछ लोगों को टेबल ही नहीं याद होगा, अब मैं उनके लिए कौन सी दवाई लाऊं अलग से। हाँ, चौदह सत्ते अट्ठानबे होता है ना, और ये अब पांच गुणे सात बन गया, पांच सत्ते पैंतीस, इसको गुणा कर लो एक में, ये हो गया पैंतीस प्लस ये तीन, और पच्चीस का तीन में गुणा कर लो बच्चा, तो पच्चीस तिया हो जाएगा पचहत्तर। जोड़ लो पाँच पाँच दस हासिल एक, सात तीन दस एक ग्यारह, एक सौ दस आ रहा है। इन गधों का तो चार सौ तीस आ रहा था, कोनो कोनो तो इतने बड़े खच्चर हैं उनका चार सौ से भी ज्यादा आ रहा था, मतलब हद है यार। चलो लिख लो, जल्दी से लिख लो, आगे बढ़ते हैं। नाबो क्या नाम है भाई आपका? नाबेद, ठीक है, आ रहा ना समझ में? चलो देखो इधर, इधर देखो, समझने की कोशिश करो। अगर आपको मैथ नहीं आती है आप बिल्कुल भी निराश मत हो, ये गारंटी के साथ यहाँ पे इलाज होता है मैथ से पीड़ित छात्र छात्राओं का। भाई बाबा रामानी नहीं, हम प्रमाण पत्र नहीं देंगे गारंटी का, बस क्लास देखोगे उम्मीद हो जाएगी कि हाँ आएगी, समझ में आए बस, जो भी पढ़ाया जाए दिमाग उसी में लगाओ। और रेगुलर देखो रात के नौ बजे से और सुबह पाँच बजे से। एक बार फिर से बोल दूं, अगर जिंदगी में कुछ करना है सुबह पाँच बजे उठ जाना। आपको बताएं एक बड़ी बात, सुबह पाँच बजे हम भी नहीं उठ पाते हैं, या फिर सुबह कोई भी नहीं उठ पाता ठंडी में। हम थे ना, अभी जो ठंडी का महीना बीत गया, हमारा एक दोस्त भी साथ में रहता था, वो भी बगल में ही लेटता था। हम मोबाइल में रिकॉर्डिंग करके उसमें लगाते थे, खुद को ही डांट डपट के कि लाइफ में कुछ करना वरना है, केवल सोना ही है। और वो जब सुबह टाइम हो जाता था तो वही बात वो बोलता था फ़ोन में, और दिमाग में वो सुनाई पड़ती थी तो मालूम चलता था कि हाँ शाम को खुद ही तो बोला था। फिर आँख खुल जाती है और तुम गाना लगा दिए, कौन सा, दिल ले गया, और आगे जान रहे हो ना, तो भाई तब तो मस्त हो गए तुम, गाना भी सुन रहे हो सो भी रहे हो। तो इसलिए अलार्म में कोई ऐसा कड़वा टून लगाओ, कोई ऐसी ऐसी बात लगाओ कि कोई अगला ना सुन ले, और जैसे बजेगा तुरंत उठ जाओगे, समझ गए ना। लेकिन अगर अच्छा वाला सॉन्ग लगा दिए तो फिर गड़बड़ है, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ चलो ठीक है। मजे लेने वालों को भाई हाइड कर दो एकदम से, परमानेंट निकल रही है लोग, क्योंकि पढ़ने वाले हैं नहीं। चलो देखो इधर साइड में लिख लिए, कर लिए, चलो इधर आगे समझो।
अमन कुमार बच्चा तुम्हारा ही नाम जपे क्या, कहो तो अगरबत्ती भी जला दे दो चार ठीक। हाँ देखो इधर समझो, अब आप लोग कर लोगे कि नहीं इस तरह के क्वेश्चन, पहले ये बताओ मुझे, कर लोगे ना? सभी लोग कर लोगे ना? मुझे उम्मीद है कि हर कोई कर लेगा। अब अब इसमें कुछ नहीं बचा है, अगली जो क्लास होगी वो थोड़ा टफ होगी, थोड़ा डिफिकल्ट होगी, उसका कुछ नमूना मैं दिखा दे रहा हूँ कैसे। इधर देखो 158, यहाँ पे ये कोष्टक लगेगा और डिवाइड बाई किससे, किसी से नहीं, यहाँ पे एक टिकेट और लगेगा और यहाँ पे क्या रहेगा वन फोर फोर्टीन, एक पहले माइनस रहेगा, एक गेट यहाँ और लगेगा। समझने की कोशिश करना, ये बोर्ड मास रूल का अगला स्टेप का क्वेश्चन है, थोड़ा इसका लेवल हाई है, अभी तक जो किए हो उसके थोड़ा ऊपर है, ठीक है। समझो इधर साइड में बच्चा, और जो ये घास पात कूड़ा करकट भूत प्रेत लगा के भेज रहे हैं साथ में ना, उनसे निवेदन है ये सब ना करें। जैसे मिस्टर मयूर जी कॉपी किताब ये पेड़ पालो जो भेज दे रहे हो ना, ये सब मत भेजो, यहाँ पे जगह काफी कम है। चलो नाइन प्लस सेवन, यहाँ से ये बंद हो गया, यहाँ से ये बंद हो गया। चलो अब बताओ, देखिए मैं आपको एक बार फिर से यहाँ पे थोड़ा सा समझा देता हूँ, समझो। आ, देखो बच्चा, जो कोष्ठक होता है ये इसको बोलते हैं बड़का कोष्ठक, यानी ये बड़काऊ है, इनका नंबर सबसे लास्ट में आता है। और ये कोष्ठक कौन सा है, देखो समझना, ये कोष्ठक नहीं बनता है, ये बड़ी मुसीबत है, इसको बनाने में बड़ी शर्म आती, जल्दी से ये बनता नहीं था, लेकिन ये तो थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस हो गया। इधर वाला तो बन जाता है, इधर वाला तो बिल्कुल एकदम अजीब टाइप का बनता है भाई, देखो नहीं बनाना। आप लोगों में से इसको कौन बना लेगा अच्छे से? देखो राइट वाला नहीं बनता, लेफ्ट वाला तो बन जाता है। आ, ये ऐसे ही बनाया जाता है, ये लो सुंदर लग रहा है, ठीक है। ये मझला कोष्टक है, ठीक है। और ये कौन है? ये छोटका कोष्टक, इसे छोटा कोष्टक बोलते हैं, इसे रेखा कोष्टक बोलते हैं। देखो आपने एक चीज देखा होगा अपनी जिंदगी में, अगर आपके घर में भाई बहन है और भी, तो जो छोटा होता है उसकी लोग सुनते हैं, कहते हैं वो बड़ा लोग उसको लाड प्यार करते हैं, बड़ा दुलारा होता है, है ना? सुने हो ना? कहोगे ये सब कहानी का है बता रहा बीच में, ये जरूरी है, मैथ सीखने के लिए जरूरी है। देखो समझो कैसे, तो ये क्या है, छोटा है, ये सबसे छोटा है, तो इसको सबसे बड़ी प्राथमिकता मिलती है, मतलब ये बड़ा दुलारा प्यारा है। तो अगर कहीं ये सारे कोष्ठक एक साथ आ गए तो सबसे पहले ये हल करते हैं, ठीक ना, समझ गए ना। और अगर उससे भी थोड़ा बहुत प्यार बच गया तो छोटका वाले से जो बड़ा है उसको मिलता है, और अगर इससे भी बच गया, थोड़ा छूटन उटन बच गया तो इसको मिलता है तीसरे नंबर पे। और लास्ट में जब सबसे बच गया अगर तो बड़के को मिलता नहीं, बड़का बेचारा वैसे रह जाता है। इसलिए घर में बड़ा होना भी गड़बड़ है, समझ गए ना। चलो वैसे हम मजले पे हैं, समझ गए ना, मतलब ना ज़्यादा अच्छे में ना ज़्यादा बुरे में, जो मिला वही संतोष। अब देखो इधर साइड में समझो, इसका मतलब मैंने क्यों बताया, मैंने इसको इसलिए बताया, मैंने इसको इसलिए बताया बच्चा कि अगर यहाँ पे अगर आप देखो तीन तरह के कोष्ठक हैं, तो सबसे पहले आप कौन करोगे, जल्दी बताओ कमेंट करके, सबसे पहले कौन करेगा, जल्दी करो फटाफट। ब्लॉक कर दिया क्या इसको? सुबह चलता है उसको बता दीजिए ना, सुबह पाँच बजे चलता है। हाँ हाँ तो बता दिया करिए ना, अगर कोई टाइम पूछ रहा है तो क्या हाइड कर रहा हूँ, कमेंट पढ़ के तो किया करिए, फालतू के नहीं। लोग भाग जाएंगे, रिसियाएंगे, गुस्साएंगे, भाई स्टूडेंट ही तो हमारे बहुत ही अच्छे हैं, सब हमारे स्टूडेंट ही तो है ना भाई, किसी को भी कोई प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। चलिए सबसे पहले कौन सा कोष्ठक हल करेंगे, मैंने पूछा अभी, किरण मौर्य ने कहा स्मॉल कोष्ठक, डी के राज बोल रहे हैं छोटा, विकास भी बोल रहे हैं भैया छोटा वाला, अंकित गौतम छोटा, ठीक है, लगभग सब जानकार हैं, ठीक है ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सबसे अच्छे वाले बच्चे हो तुम। इधर देखो, तो सबसे पहले छोटा कोष्ठक तक हम चलेंगे, आ, छोटा कोष्ठक तक चलेंगे धीरे धीरे, इनको ऐसे लिख लेंगे 158, ये भाग का चिन्ह ऐसे ही रहेगा और ये कोष्ठक ऐसे लगा देंगे जैसे लगा है, ये 14 को ऐसे लिख देंगे। भाई ये वैसे है जैसे किसी आप बड़ी बिल्डिंग में गए हो और आपका काम जो है वो 10 फ्लोर वाली बिल्डिंग में है, यहाँ तो नहीं मिलेगा, ये मुंबई दिल्ली में मिलेंगी बड़ी बड़ी बिल्डिंग। हाँ बाकी हमारे यहाँ लोग एक दो बनाते हैं बस, उससे ज़्यादा नहीं होता है। हाँ प्रयागराज की बात करें तो चार छः फ्लोर वाली मिल जाएंगी शहर में बस। तो आप क्या करते हो, जिस बिल्डिंग पर आपका काम है आप वहीं पे जाओगे सीधा ना, बाकी सब छोड़ते जाओगे हर एक फ्लोर, कहीं नहीं उतरोगे। तो वैसे क्या करना है हमें, हमें इस बिल्डिंग पे चलना तीसरी वाली पे, तो हम इसको वैसे लिख लेंगे जैसे जैसे है, ये माइनस का चिन्ह वैसे लगा दिया, यहाँ तक मैंने लिख लिया, इसमें किसी को कोई समस्या नहीं ना, ठीक है। अब समझो, अब हम पहुंच गए यहाँ, अब ये कोष्ठक खत्म हो जाएगा, नाइन प्लस सेवन लिखा है तो नाइन में सेवन ऐड करके बताओ कितना आएगा। अच्छा एक बात बताओ, इसका उत्तर कितना आएगा, सभी बच्चे बताओ, फाइनल में इसका आंसर कितना आएगा, कितना आएगा, जल्दी बताओ कितना आएगा, एक बार ट्राई करो। सेवेंटी नाइन बता रहा कोई, आदर्श यादव, ठीक है। आ, मयूर जी भाई परेशान ना हो यार, ठीक ना, अब मुझे नहीं पता आप कौन हो। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो इधर साइड में समझो, ये नौ सात सोलह हो जाएगा। अब ये कोष्ठक खत्म हो जाएगा, लेकिन मझला कोष्ठक अभी ऐसे लगा दोगे, देखो बड़ा सुंदर बन गया यार, ये तो बना रहा था तो नहीं बना, इसी को कहते हैं ना लक की बात होती है। देखो ये कितना अच्छा बना, ऐसे ही कोष्ठक होता रियल में, लेकिन ऊपर देखो कैसे बना था गंदा गंदा। तो ये हो गया। और ये कोशिश करना कि कोष्ठक इधर और इधर का बराबर रहे, ऐसा नहीं कि एक ही छोटा हो जाए एक ही बड़ा हो जाए। जैसे देखते हो कुछ लोग की शादी होती है, हाँ दूल्हा इतना बड़ा होता है, दुल्हन इतनी बड़ी होती है, ये थोड़ा सा कम अड़बड़ लगता है। हाँ देखो इधर, अब क्या करोगे भैया, जो बोर्ड मास का रूल कहता है वो तो ये कहता है बच्चा, क्या कहता है कि पहले भाग करोगे फिर जोड़ घटाना गुणा भाग करोगे, लेकिन इसमें सबसे पहला रूल कहता है कि सबसे पहले कोष्ठक हल करोगे। कोष्ठक में भी क्रम है, तो हम सबसे पहले अब ये मझला कोष्ठक हल करेंगे। कौन सा करेंगे? मझला कोष्ठक हल करेंगे। इधर समझो 158 ऐसे लिख देंगे, ये डिवाइड का चिन्ह ऐसे लग जाएगा। अब भाई ये नहीं लगेगा, रुक जाओ एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ बच्चे, ये नहीं लगेगा ऐसे। अब ये घटाओगे दोनों, कितना आएगा? माइनस का दो आएगा ना, कितना आएगा? माइनस का दो आएगा, ठीक है, कितना आएगा? माइनस का दो। बस इसको कोष्ठक में हम क्यों लिख रहे हैं, तो बड़ा अजीब टाइप का बन जा रहा है यार। देखो क्वेश्चन मैंने खुद से बनाया था, इस वजह से हो सकता है इसमें आपको बड़ा अड़बड़ लगे, हाँ बड़ा अड़बड़ लगे हो सकता है ना। इसको आप दो से भाग कर लो, कितना आएगा भाई? आ, इसका आधा कितना होगा? दो सौ चौदह दोनों अट्ठारह, माइनस का सेवेंटी नाइन आएगा। लेकिन यहाँ पे ये बड़ा अजीब सा दिख रहा है ना, बहुत अलग सा दिख रहा है ना। अब यहाँ पे मजबूरी में ये कोष्ठक लगाना पड़ेगा, जबकि बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग तो ये अलग टाइप का है, है ना। देखो इधर साइड में, आप समझ रहे हो कि नहीं भाई? पीटी जिसका नाम है बच्चा, निवेदन है आपसे, विनम्र निवेदन है कि कमेंट ना करिए, फालतू का पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। तुम काहे सजेशन दे रहे हो किसी को? हाँ, किसी का नाम लेके कोई कमेंट नहीं करेगा। पढ़ना है चुपचाप पढ़ लो, नहीं पढ़ना जाके कोई काम करो, फालतू डिस्टर्ब ना करो, भीड़ बटोरने की जरूरत नहीं है। हाँ, जिनको वास्तव में पढ़ना है सीखना है वो आए सीखे, उनका स्वागत है। और जो फालतू की इधर उधर की नौटंकी करना है जिनको, उनकी यहाँ बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, वो और कोई काम देखें, जिंदगी बहुत अभी आगे भी ले चलनी है ना। चलो लिख लिए, और हमें लग रहा है कि इसको अब हर कोई कर लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसमें ज़्यादा हाई लेवल के आज क्वेश्चन और भी करवा देंगे इस तरह के, तो आप लोग गड़बड़ाने लगोगे। और हाँ, ये क्वेश्चन अगर हम पहले से बनाए रहेंगे तो आपके लिए आसानी होगी, नहीं तो ये मुश्किल भरे बन जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हम क्वेश्चन जब तुरंत बनाते हैं ना तो क्वेश्चन कठिन हो जाते हैं, आसान हो जाते हैं, कई तरह के हो जाते हैं। हाँ, या फिर कहीं अगर मिल गया इकट्ठा ढेर सारे क्वेश्चन तो उसको करवा देंगे, अच्छा रहेगा। ठीक है, अब देखो इधर साइड में समझो, इस तरह के सारे सवाल आप लोग कर लोगे ना। अब बोर्ड मास रूल का क्वेश्चन आज नहीं करवाएंगे, इसके बाद फिर से करवाएंगे, इसके बाद फिर से करवाएंगे। एक क्वेश्चन आप लोग बता दो परसेंटेज का, ठीक है। चलो क्या रॉन्ग है? ए के जी बोल रहे हैं रॉन्ग है। भैया रॉन्ग क्या है? हाँ आ, क्या रॉन्ग है, कहाँ से रॉन्ग है, कुछ गड़बड़ है? चलो जो भी है इसको छोड़ो, ये क्वेश्चन भी मुझे लग रहा है अजीब टाइप का था, आ, इसको हम करवाएंगे बाद में जो भी है। ये इसका हाँ आंसर फिलहाल इसका आ गया है, ठीक है, आंसर आ गया, लेकिन ये क्वेश्चन बड़ा अजीब टाइप का बन गया था, मतलब अड़बड़ टाइप का बन गया था। अब परसेंटेज में आप लोग कुछ बता दो, उसके बाद फिर हम बंद करते हैं, चूंकि कुल मिलाकर रिवीजन करेंगे, बस रिवीजन करेंगे। जो पढ़ लियो हो उसी को थोड़ा सा रिवाइज कर लो, क्योंकि अपने से तो कभी करोगे नहीं। तो परसेंटेज का बताना बाद में, पहले ये बताओ, इधर साइड में ये बताओ क्या है वो, आ, ये बताओ क्या बोलते हैं उसे, आ, एंगल के बारे में बात कर रहे थे। 165, 165 अंश का कोण है, तो ये किस प्रकार का कोण है आप बताओ, जल्दी से नाम बताओ इसका। ये अधिक कोण है, न्यून कोण है, या बृहत कोण है, या फिर ये कंप्लीट एंगल मतलब संपूर्ण कोण है? बताइए, जवाब दीजिए फटाफट बताइए। बोलो तिवारी, अमरेश, फटाफट सभी बताओ, जितने बच्चे हैं सभी जल्दी करो। ट्रायंगल वाला मैं पढ़ाया हूं पहले से, किस प्रकार का एंगल है ये? ऑब्ट्यूस एंगल है भाई, किरण मौर्य बता रही। और कोई एनीवन? और कोई एनीवन नहीं पता? जिनको नहीं पता वो बोलेंगे हमें नहीं आता, या फिर नो लिख के कमेंट कर सकते हैं, या ओ नो। देखिए जो एंगल है इसका मैं कंसेप्ट आपको बताया था ना, ये किस तरह का है पता है आपको? अधिक कोण 91 से शुरू होता है ना, मतलब समकोण के बाद जो अगला स्टेप आता है अधिक कोण का आता है, 91 से शुरू होता है, 179 पे एंड होता है। तो हम आपको सिर्फ और सिर्फ एक एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे सिखाएंगे। अधिक कोण ये बच्चा होता है 91 से लेकर के और 179 तक, तो अगर इसके बीच में कोई एंगल आता है तो वो सब अधिक कोण होंगे, जिन्हें ऑब्ट्यूस एंगल बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। क्या बोलते हैं? ऑब्ट्यूस। ऐसे होता ना इंग्लिश। आकृति वर्मा, नहीं पता, मैंने नहीं पढ़ा, अच्छी बात है, लेकिन आप पढ़ लेना, पीछे मैंने कई क्लास में पढ़ाया है, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा तो ये गड़बड़ है, आप जरूर पढ़िए। अच्छा एक बात और बताओ, 180 ये किस प्रकार का कोण है? आप लोग सिर्फ यस या नो में जवाब दो, क्या ये अधिक कोण है? बोलो यस या नो। क्या 180 अंश का कोण अधिक कोण है? यस या नो? अधिकतर लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं। संध्या मिश्रा जी आप पढ़ रहे हैं इसलिए कमेंट नहीं आ रहा, ठीक है, अच्छी बात है, पढ़ाई करिए, कमेंट मत करिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। इतनी जल्दी काहे बज गया ये? चलो अनुष्का, ठीक है, अमन, अमन बच्चा एक ही बार करो बाबू, ठीक है, एक ही बार करो तुम, एक ही बार। यस या नो बोलो, क्या ये अधिक कोण है? यस या नो, यस या नो। देखिए बहुत से बच्चे नो बोल रहे हैं, कुछ यस भी बोल रहे हैं। आ, गोलू कुमारी, गोलू कुमारी भैया नहीं, गोलू ये कुमार है लेकिन ये लग रहा मिस्टेक से किए हैं, और एक जुड़ी है गोल्डी कुमारी, ठीक है। भाई साहब, भाई साहब इनका नाम है, हम इनको ऐसा नहीं बोल रहे हैं। चलो देखिए, जो हमारी क्लास देख चुके हैं उनको पता है, जो नहीं देखे उनको नहीं पता है। बच्चा हो, भैया हो, बाबू हो, इधर देख लो जरा दिमाग लगा के। अधिक कोण का जो एरिया है इसका 91 से शुरू होता है, 179 पे खत्म हो जाता है। तो गधों खच्चरों 180 कहाँ अधिक कोण में आता है? हाँ, ये कहा जाता है कि 90 और 180 के बीच के कोण अधिक कोण होते हैं। 90 और 180 के बीच का मतलब ये हुआ कि 91 से 179 तक। तो ये ऋजु कोण है। क्या है ये? ये ऋजु कोण है, ऋजु कोण, या फिर इसे स्ट्रेट एंगल बोलते हैं। आप इंग्लिश में समझो क्योंकि इसकी हिंदी मुझे कंफ्यूज करती है, इंग्लिश इसकी आसान है, कहीं कहीं हिंदी आसान होती है, कहीं इंग्लिश आसान होती है, तो इसे स्ट्रेट एंगल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? स्ट्रेट एंगल बोलते हैं। गीता साहू, ठीक है, ठीक है, अच्छी बात है। आप लोगों को पता है ये क्लास डेली 9 बजे से लाइव होती है, बिल्कुल फ्री यूट्यूब पे लाइव होती है प्रत्येक दिन रात 9 बजे से, भूलना नहीं अगर मैथ सीखना है तो। तो ये किस तरह का कोण है? स्ट्रेट एंगल है, ये अधिक कोण नहीं है। जो अधिक कोण बोल रहे हैं उनका गलत है, ये अधिक कोण नहीं है, क्योंकि अधिक कोण एक सौ उन्यासी पे खत्म हो जाता है 179 पे, इसलिए आप लोगों को याद रहना चाहिए, ठीक है। चलो इधर साइड में आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। अच्छा एक बात ये बताओ, हाँ एक बात ये बताओ, क्या क्या 180 अंश का कोण यूनिक एंगल है, मतलब अद्वितीय कोण है नाम की दृष्टि से अगर देखा जाए, वो मतलब कैटेगरी, हाँ, क्या ये यूनिक कोण है कि नहीं? यहाँ पर हमारा कहने का एक ही तात्पर्य है कि ये जिस प्रकार का कोण है, मतलब जो भी है, अधिक कोण है, न्यून कोण है, सम कोण है, क्या एक ही होता है कि और भी ढेर सारे होते हैं?
कुछ लोग तो हमारा मतलब नहीं समझ पाए होंगे, है ना, कुछ लोग हमारा मतलब नहीं समझ पाए होंगे। भाई देखो बच्चा, सोहेल खान नंबर दिया गया स्क्रीन पे ना, उस पर संपर्क करो। यहाँ पे मुंह बनाओगे तो निवेदन है कि आपको ब्लॉक भी किया जा सकता है। हाँ समझ रहे हो ना, कोई चीज करने से होता है, मुंह बनाने से कुछ नहीं होता है। तो 180 अंश का जो कोण है ये स्ट्रेट एंगल होता है या फिर इसे ऋजु कोण बोलते हैं। ये सिर्फ एक ही होता है, ऋजु कोण जिसे बोलते हैं या स्ट्रेट एंगल, वो एक ही होता है। 180 अंश का कोण एकदम सीधा बनता है लाठी जैसे। इसके अलावा और कोई भी ऐसा एंगल नहीं है जो सीधा बने ऐसे, कोई भी ऐसा कोण नहीं है, नो। यानी ये क्या है, एक प्रकार से ये अद्वितीय कोण है अगर कैटेगरी की दृष्टि से देखा जाए तो, मतलब इसके जैसा और कोई दूसरा एंगल नहीं है। समझ गए ना। डिवाइड बाई मतलब भाग का चिन्ह है, छह गुणा तीन। अच्छे से दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना, ठीक है। माइनस टू का स्क्वायर प्लस ये ऐसे है थ्री प्लस फाइव, ये क्वेश्चन है। तो प्रिय मित्रों, आपने देखा था, मैंने आपको पढ़ाया था बोर्ड मास रूल। तो अगर हम बात करें स्टार्टिंग में, तो ये जो बोर्ड मास का मतलब होता है, बी का मतलब ब्रैकेट्स, ओ का मतलब ऑर्डर, डी का मतलब डिवीजन। बस हम अभी सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे। तो स्टार्टिंग के जो दो लेटर हैं, अगर आप देखो तो बी है ना, लाइट बहुत कम जल रही है, मैं ध्यान नहीं दिया और तुम लोग बोल नहीं रहे हो। पूरी लाइट तो जली ही नहीं। हाँ पूरी लाइट तो जली ही नहीं भाई। हाँ गधों का है, तुम लोग बोल नहीं रहे हो, बिल्कुल बोल ही नहीं रहे हो। हाँ चलो, आवाज़ ठीक है ना? आवाज़ में तो कोई दिक्कत नहीं हो रही ना किसी को? अगर आवाज़ में कोई समस्या आएगी तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना। देखो लाइट थोड़ा सा कम जल रही थी अभी तक। तुम लोग बोल नहीं रहे हो। हाँ बोलना चाहिए ना, लाइट थोड़ा कम है। आ, मस्ती भरती, मस्ती भरती नाम है आपका? अच्छा भैया ठीक है। चलो प्रीति गुप्ता जी कमेंट आपका आ रहा, प्रीति जी। आ, लवली कुमारी आपका भी आ रहा है। देखिए कुछ बच्चे इसका आंसर भी बता दे रहे हैं, छोड़ो जाने तो पहले हम आगे बात करते हैं। अब इसके आगे अगर आवाज़ कम आएगी तो बता देना, बिल्कुल भी शोरगुल होगा तब भी बता देना, ठीक है। तो ये तीन लीटर का मतलब हुआ। तो सबसे पहले साथियों हम लोग क्या करते हैं, ब्रैकेट्स हल करते हैं, उसके बाद ओ यानी ऑर्डर वाला हल करते हैं। ऑर्डर का मतलब यहाँ हो गया जैसे कोई ये ऐसे है, अंडर रूट एक्स है, या फिर एक्स का स्क्वायर है, या फिर साइन है, कॉस है, मतलब कुछ एक्स्ट्रा जो चीज़ें होती हैं उनको हल करते हैं, ठीक है। आवाज़ हमारी सही आ रही है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। अंडर रूट एक्स है या फिर एक्स का स्क्वायर।
स्क्वायर है या फिर साइन है, कॉस है। अब आज सब कुछ ठीक है, आ, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले ब्रैकेट हल करेंगे, मतलब कोष्ठक। तो कोष्ठक तक पहुंचने के लिए जितने भी पहले जो भी दिया गया है उसको वैसे उतारते चले चलेंगे। ये ये कोष्ठक के पहले कोई भी बदलाव नहीं करेंगे और ये जुड़ के हो जाएगा पाँच तीन आठ, ठीक है। तो हमने क्या किए, कोष्ठक को हल कर लिए। अब वंदना भारती जी गुड मॉर्निंग। देखिए आगे समझिए। अब दूसरे स्टेप पे क्या होता भैया, कोष्ठक तो हल हो गया, ब्रैकेट्स खत्म हो गए। अब ऑर्डर पे आते हैं, जो अंडर रूट में है या स्क्वायर में है या साइन कॉस है, अब उसको हल करेंगे। यहाँ पे समझना। तो अब हम ये स्क्वायर पे चलेंगे, ध्यान देना। ब्रैकेट्स के बाद में स्क्वायर हल करेंगे, भाग वाला तीसरे नंबर पे करेंगे इस क्वेश्चन में। ये कहता है बोर्ड मास का रूल, ध्यान से समझना। ये अब इसको हल करेंगे, पहली लाइन में इसको हल किया, जो जो जैसे हल कर रहे हैं उसको अंडरलाइन करते चल रहे हैं, ठीक है। तो भैया ये चार हो जाएगा बबुआ और ये प्लस आठ हो जाएगा। अब ये भाग वाला हो जाएगा, क्योंकि बोर्ड मास का रूल कहता है कि सबसे पहले आप ब्रैकेट्स हल करोगे, ब्रैकेट्स के बाद आप ऑर्डर वाला हल करोगे जिसके अंतर्गत अंडर रूट में कोई जो भी नंबर होगी या स्क्वायर में होगी या साइन कॉस जो भी चीजें होंगी उनको हल करोगे। ये होता है आपका सीक्वेंस, ठीक है ना। आवाज में कोई दिक्कत होगी तो बता देना। चलो, तो हमने ब्रैकेट्स कर लिए, ऑर्डर वाला हल कर लिया। अब आता है भाग का नंबर, ये इतना करेंगे। थर्टी सिक्स में सिक्स से जब भाग करेंगे तो सिक्स आएगा और इंटू ये थ्री और माइनस का फोर और प्लस का एट, जैसे हैं उनको वैसे ही उतार लिया जाता है। इसमें किसी को कोई समस्या, कोई आफत, कोई परेशानी नहीं ना। तो चलो भाई आ जाओ बाबू, आगे बढ़ते हैं। अगली लाइन में मल्टीपल करेंगे, क्योंकि ये देखो भाग के बाद यम आता है ना, यम मीन्स होता है मल्टीपल मतलब गुणा, और उसके बाद होता है एडिशन और फिर होता है सब्सट्रैक्शन। ये सीरियल होता है, ये क्रम होता है। तो ये छः त्रिक अठारह हो जाएगा, माइनस का फोर प्लस का एट। अब जोड़ने वाला काम करेंगे। देखो यहाँ पर एक बात ध्यान देना बच्चा, एक बात ध्यान देना बाबू, कि जोड़ने में आप ऐसा नहीं करोगे कि इसको इसमें घटा दो या इसको इसमें जोड़ दो, नहीं, आठ में चार नहीं जोड़ोगे, बहुत ही ध्यान देना है। ये प्लस का अठारह है और ये प्लस का आठ है, तो ये आठ जो है ये अठारह में जुड़ेगा। एक बात को आप लोगों को ध्यान देना है, अपने दिमाग में बसा लेना है। तो बच्चा हो अठारह तो बीस छः ये कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा बबुआ, ये छब्बीस हो जाएगा। ये प्लस प्लस जुड़ेगा, याद रखना, अठारह में आठ जुड़ेगा और माइनस का चार। इस तरह से।
और नीचे जगह है तो मैं लिख देता हूँ, फाइनल में आपका कितना आएगा, बाईस चार छब्बीस ना, ट्वेंटी टू इसका आंसर आएगा। और आप लोग लिख लीजिए। पूजा कुमारी आ रहा समझ में? विशाल पाल आपको भी आ रहा ना बच्चा? किसी को कोई परेशानी नहीं ना? आवाज़ वगैरह एकदम ठीक है। देखो शुरू में लाइट थोड़ा कम थी, आप लोग बोलते नहीं हो, यहाँ कई लाइटें जलती हैं, ध्यान नहीं रहता है, तो बोल दिया करो कि हाँ भैया सारी लाइट नहीं जल रही यार, आज गड़बड़ है कुछ। चलो लिख लिए, प्लस वाला लेंगे, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है भाई। विशाल जी बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हो आप, आप लोग इतना कमेंट ना करो। चलो लिख लीजिए, थोड़ा सा आपके पास टाइम है, दस सेकंड का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद फिर हम इसको मिटा के आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आपको टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि टेंशन किसी भी समस्या का समाधान नहीं है, इससे आपकी और मुश्किलें बढ़ जाएंगी। आपको सिर्फ और सिर्फ मेहनत करनी है और वो भी हम करवाएंगे। चलो अगला क्वेश्चन, सेकंड प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। लिखो अठारह माइनस का दो और फिर ब्रैकेट के अंदर लिखो पाँच प्लस एक, लिखो फटाफट फाइव प्लस वन, और फिर ये ब्रैकेट यहीं पे बंद कर दोगे बच्चा, इसका काम हो गया खत्म। और ये डिवाइड बाई तीन प्लस सात, इसका आंसर देखते हैं सबसे पहले कौन बता पाता है। जल्दी करें फटाफट, चलिए चलिए जल्दी करिए। साहिल राज बच्चा देर में आए हो आप, देर में आए हो तो चुपचाप पढ़ाई पे आ जाओ। अब नो गुड मॉर्निंग, नो नमस्ते, कुछ नहीं। चलो चलो फटाफट। एनीवन कोई सबसे पहले कर सकता है? सनी रजक बच्चा, सनी रजक, जय हिंद जय हिंद। देखो इधर समझो, हम जानते हैं कि बोर्ड मास रूल में सबसे पहले ब्रैकेट्स हल होते हैं, ब्रैकेट्स के बाद में ऑफ यानी कि ऑर्डर वाले, जो स्क्वायर वाले हैं, अंडर रूट वाले हैं, साइन कास, मतलब जो एक्स्ट्रा जो भी होंगे उनको हल करेंगे। अदर को आप बोलो या अदर बोलो या ऑर्डर बोलो, मतलब एक ही हुआ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चा, सबसे पहले हम करेंगे बच्चा इसमें ब्रैकेट, ब्रैकेट में भी सीरियल होता है, तो सबसे पहले ब्रैकेट में भी छोटका कोष्ठक हल करते हैं ना, तो सबसे पहले छोटका कोष्ठक हल करेंगे। तो ये इसे लगा देंगे बड़ा वाला, अठारह माइनस का दो, और ये पाँच एक हो जाएगा छः, तो ये गुणा में हो जाएगा छः और डिवाइड बाई तीन और प्लस का सात। अब क्या करेंगे बच्चा, पहली लाइन में हमने छोटा कोष्ठक खत्म कर दिया, सभी को समझ में आ रहा ना? देखो कोई डाउट होगा बिल्कुल टेंशन मत लेना, पूछ जरूर लेना, ठीक है, पूछ लेना जरूर। चलो आगे देखो, अब इसको करो, अब ये क्या हो जाएगा, अब इसको खत्म करना है, कोष्टक के अंदर जो भी बातें उनको खत्म करनी है। तो कोष्टक के अंदर ऐसे है अठारह माइनस दो गुणा छः, आप सबको पता है अठारह माइनस ये हो जाएगा दो छंग बारह, फाइनल में छः आएगा। कोष्टक के अंदर कितना आएगा भाई, छः आएगा बाबू। तो छः आएगा तो ये इतने की जगह पे मैंने पहली लाइन में इतना हल किया, जो जो अंडरलाइन हो रहा है उसको समझते चलो, मतलब फाइनल में कितना आएगा भाई साहब, ये छः आएंगे। तो ये छः हो गया, ये भाग का चिन्ह तीन और प्लस का सात, इस तरह से इसको भाग करेंगे। अब बाबू इसको जब भाग करोगे भैया तीन दूने छः तो दो आएगा और प्लस सात इक्वल नौ आएगा। मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है क्या ये? हाँ सब कुछ ठीक है ना, लिख लो एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, अगर चिन्ह वगैरह ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं है। पाँच एक छः, यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं था तो गुणा था, दो छंग बारह, देखो अठारह से बारह घटाएंगे तो छः आएगा, आ, दो सात दो नौ। आप लोग चेक कर लो भाई, सतबीर मेहरा जी आ रहा समझ में बच्चा, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना? एक बार चेक कर लो आप लोग, सही आ रहा है, आ, कोई दिक्कत तो नहीं ना जोड़ने घटाने में? हाँ चलो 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 आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ओके गुड वेरी गुड, लिख लीजिए, मैं सामने से हट गया हूँ साइड में, आप लोग नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा जल्दी करो इसको, देर नहीं करो भाई, चलो बहुत जल्दी करो, जल्दी करो, करो करो, लेकिन जल्दी करो। चलें फिर अगला लिखें। सभी के हो गए ना, चेक कर लिए सभी, सकुशल है ना, कोई समस्या तो नहीं ना? चलो ठीक है, ओके ठीक है, तो लिख लिए हैं तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलो भाई चलो चलो चलो, गुड। पूजा कुमारी जी हम कहीं जा नहीं रहे हैं। पिंटू पाल जी बिल्कुल ठीक है, चलो छाप लो भाई, छाप लो फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लिया करिए। अभी जा नहीं रहे, क्लास नहीं बंद हो रही, अभी तो आगे पढ़ेंगे ना, अभी बंद थोड़ी हो रही, आज तो क्लास लेट तक चलेगी क्योंकि थोड़ा देर में शुरू हुई है, आज तो क्लास देर में भाई है भाई, अभी तो दुइये सवाल भा है, हाँ? तो दुइये सवाल में थोड़ी बंद हो जाए इससे इतनी जल्दी।
समझ में आ रहा? जल्दी से बोलो यस। और सभी साथी इस सेशन को लाइक करें, तुरंत देर ना करें, जल्दी से लाइक कर दें फटाफट, देर ना करें, जल्दी से कर दो भाई, आपके पास दो मिनट का टाइम है। मैं अगला प्रश्न तब तक उतार लेता हूँ। आप सभी साथी फटाफट लाइक करो भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही बाबू, ठीक है, ऐसे मजा बिल्कुल नहीं आ रही, किच्ची भी मजा नहीं आ रही। चलो अगला प्रश्न आ, लिखो छत्तीस माइनस दो, उतारो फटाफट, छत्तीस माइनस दो और ब्रैकेट के अंदर लिखो छोटका कोष्ठक लगेगा, छोटका कोष्ठक में है बच्चा twenty plus twelve divide by यानी भाग देना है किससे, चार से गुणा तीन माइनस का दो गुणा दो ब्रैकेट बंद और फिर प्लस का टेन दस। चलो इसको कर लोगे ना। देखो अभी सभी साथी इस सेशन को लाइक नहीं किए भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही बाबू, बिल्कुल भी मन नहीं करता है फिर आगे चलने का, ऐसे मजा नहीं आएगी। आप लोग ऊपर जो मैंने सवाल किया उसका आंसर दो और इस सेशन को तुरंत लाइक करो, बिल्कुल देर ना करो, बहुत जल्दी करो, जल्दी करिए, आपके पास पाँच मिनट का टाइम है, पाँच मिनट का टाइम है, तुरंत फटाफट। हो गया? चलो गुड एंड वेरी गुड, ठीक है, ओके ओके। ये क्लास अभी लाइव है, तुरंत जुड़ जाइए। आ गए सभी भाई? दो मिनट आपके पास टाइम है, जल्दी से आप इस सेशन को शेयर करके आ जाओ अपने दोस्तों में, अपने प्यारे प्यारे गधे टाइप के जो दोस्त हैं सो रहे हैं अभी, उनको शेयर कर दो, दो मिनट में शेयर कर दो, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। हो गए सभी को शेयर? भाई देखो हर कोई करेगा, और आप लोग जो करके आए हैं वो आंसर बताएं, जो शेयर करके आ गए आंसर बता दें जल्दी से, शर्माए नहीं, बिल्कुल शर्माओ नहीं, केवल उत्तर बता दो बस, हम आगे बढ़ते हैं। सिर्फ दो मिनट मैंने आपसे मांगा है बस, उससे ज़्यादा तो मैंने मांगा भी नहीं। चलो ठीक है, ठीक है, सब कुछ मस्त है एकदम, कोई दिक्कत नहीं है। आ, मैंने सोचा खुद मैं भेज देता हूँ दो चार को, आ, कभी कभी दिक्कत हो जाती है देर में आने से, है ना। चलो ठीक है। देखिए अब ये प्रश्न पे जो भी लिखा है वो आप तो क्लियर देख पा रहे हैं, क्या कहता है यहाँ पे। अगर कोष्ठक की बात करें तो छोटा कोष्ठक लगा है, उसके बीच में बड़ी कहानी है, बड़ा लंबा सा है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता भैया, छोटा कोष्ठक ही हल करना होता बाबू। क्या करना होता है, छोटा कोष्ठक पहले हल करना होता है। हाँ कितना राजवंशी जी गुड मॉर्निंग भैया, गुड मॉर्निंग बाबू, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलो आगे समझो।
तो छोटा कोष्ठक सबसे पहले हल करेंगे, लेकिन छोटा कोष्ठक के अंदर भी बड़ी कहानी है। अगर आप ध्यान से देखो प्यार से, तो छोटका कोष्ठक के अंदर बड़ी कहानी है। कहानी का मतलब इसके अंदर भी सब कुछ है, जोड़ घटाना गुणा भाग सब कुछ है, बहुत कुछ है। तो हम सबसे पहले भाग करेंगे, इसमें भाग करेंगे तो ये ट्वेंटी प्लस, ये भाग करो जल्दी से, ट्वेल्व में फोर का भाग करो कितना आएगा? हाँ, ट्वेल्व में फोर का भाग करो। आप सभी को पता है भैया कि ट्वेल्व में फोर का जब भाग करेंगे बबुआ तो चार तिहाई बारह, तीन आएगा। और ये मल्टीपल का चिन्ह ऐसे, और ये तीन ऐसे उतार लेंगे, माइनस का दो गुणा दो, ये बंद हो जाएगा और प्लस का टेन। मतलब हमने क्या किया, पहली लाइन में भाग कर लिया। लेकिन क्या ये ठीक है? पहले स्टेप में ब्रैकेट हल करते हैं तो हम एक काम करेंगे, देखो अगर ऐसे करेंगे तो ये ब्रैकेट वाला ही काफी लंबा खिंच जाएगा, आप समझ रहे हो कि नहीं? ये कोष्ठक वाला काफी लंबा खिंच जाएगा। तो हम एक काम करते हैं, इसको एक बार में हल करेंगे। ब्रैकेट में जो चीजें हैं इनको नीचे लाके हल कर लेते हैं, फिर ऊपर लाके लिख देंगे, क्योंकि हमें जो ये कोष्ठक है छुटकाना, इसके अंदर जो दिया गया उन बातों को एक बार में हल कर देना है। अगर एक बार में नहीं करेंगे तो ऐसे तो बड़ा लंबा हो जाएगा, फिर कई बार करना पड़ेगा। तो हम एक काम करेंगे, ब्रैकेट में क्या क्या दिया देखो, twenty plus twelve divide by four into three minus two into two. तो पहले ब्रैकेट की ये सारी कहानी हल करके फाइनल आंसर मुझे बता दो और मैं ले जाके उस पर चिपका दूं इसको। बस ऐसे नहीं करेंगे बार बार, नहीं तो ये काफी लंबा हो जाएगा। देखो समझो, ये पूरा हल कर लो, कोष्ठक के अंदर इतना मटेरियल है, इसको हल करके लाके यहाँ रख दो। तो ये हो जाएगा भाई साहब आपका ये ट्वेंटी और प्लस ये चार तीन बारह, तीन हो जाएगा, गुणा तीन माइनस दो गुणा दो। इसमें किसी को कोई आफत तो नहीं है ना, कोई परेशानी नहीं। अब गुणा कर लो, इसको ले जाके ऊपर रखेंगे, फाइनल में जो आएगा कि नौ माइनस चार, अब क्या होगा, जुड़ेगा, प्लस प्लस जुड़ेगा, उनतीस माइनस चार बराबर आएगा पच्चीस। कितना आएगा भैया, पच्चीस आएगा ना बाबू ये, हाँ प्रतिभा केसरवानी, ठीक है बिल्कुल सही, पच्चीस आएगा। तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो गुणा का चिन्ह लगाएंगे और ये हो जाएगा पच्चीस। और ये कोष्ठक के बाहर दस था, देखो यहाँ पे इसको मत भूलना भाई, छोटा सा है तो क्या भूल जाओगे, नहीं भूलना नहीं, बड़ा काम का है, बस हो गया ये, समझ गए ना आप। देखो यहाँ पे यही तो आपको समझना है, जो भी कोष्ठक की चीजें थी उसको यहाँ लाके मैंने हल किया और ऊपर ले जाके वहां पे ढकेल दिया। हाँ मतलब बोल दिया कि भाई यहीं बैठ जाना तुम, यहाँ से हिलना नहीं अब। चलो।
आगे समझो, अब हो गया, हमारी बड़ी बड़ी मुसीबतें दूर हो गई, जितनी भी झंझट वाली थी वो हो गई। अब मल्टीपल करेंगे, छत्तीस माइनस ये पच्चीस दूना पचास और प्लस का दस जोड़ेंगे। छत्तीस में कितना जोड़ेंगे, जोड़ लो, चलो फिर बताओ, अगर कोई डाउट होगा तो बता देना, ठीक है, टेंशन मत लेना। ये छत्तीस में दस जोड़ेंगे भैया, छत्तीस से दस हो जाएगा छियालीस माइनस का पचास, तो ये माइनस का चार आएगा। कितना आएगा, माइनस का फोर आएगा। लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, अगर कोई डाउट है तो बता देना। पंकज यादव जी ठीक है बच्चे, पंकज जी बहुत अच्छे, काफ़ी कोशिश कर रहे हो आप, ठीक है ठीक है ठीक है, वेरी गुड। विकास, सतवीर, हाँ ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। चलिए क्वेश्चन कहाँ से आया था, ये कहाँ से मिला था ये, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। चलो, लेकिन मैंने तो इसको कुछ ज़्यादा ही शार्ट कर दिया ना, हाँ कुछ ज़्यादा ही शार्ट कर दिया, बाकी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहते तो कोष्ठक वाली बातों को बार बार अभी हल कर सकते थे कई बार में, लेकिन हमने एक ही बार में करवा दिया, ठीक है। चलो आपको समझ में आ गया ना। भूपेंद्र यादव, पिंटू कश्यप, विकास, सतबीर, सभी को आया समझ में? बुझा रहा ना बच्चा लोग कि नहीं बुझा रहा भाई? चलो आगे बढ़ते हैं, ये हो गया। देखिए साथियों, ये क्लास का जो टाइम है प्रत्येक सुबह नौ बजे से लाइव हो, सॉरी शाम को नौ बजे से, मतलब रात में नौ बजे से लाइव होता है और सुबह पाँच बजे से लाइव होता है। रात का तो ऐसे लगभग टाइम पे शुरू हो जाता है, सुबह कभी कभी थोड़ा लेट हो जाता है दस पाँच मिनट, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लिया करो कि यहाँ का लेट हो गया पाँच मिनट, बस इंतजार कर लिया करो। PVR Study के और भी वीडियो होते हैं उनको देख लिया करो। हाँ वैसे हमारी कोशिश होगी लेट नहीं होगा, सुबह भी एक भी मिनट लेट नहीं होगा। चलो इतने हो गए, और भी लिखो, अगला सवाल लिखो। वंदना भारती आएगा, बिल्कुल आएगा, दौड़ के आएगा, लेकिन आप कोशिश करोगे तब आएगा ना। क्वेश्चन नंबर चार या पाँच नंबर है ये, लिखो पच्चीस माइनस बड़का ब्रैकेट बनाओगे ट्वेल्व और फिर माइनस ये मझलका कोष्ठक बनाओगे। मझला कोष्ठक जान रहे हो ना, समझ रहे हो ना आप लोग?
उसके बाद क्या है भाई, ये बड़ा खतरनाक लग रहा है, five plus one eight eighteen, ठीक है, और प्लस एक छोटा कोष्ठक बनाओगे जिसके अंदर में आप लिखोगे चार धन पाँच माइनस तीन। क्या लिखोगे? चार धन पाँच माइनस तीन। अब इन सारे कोष्ठक की जो गेट है वो बंद कर दोगे, फटाफट खटाखट बंद कर दोगे, ठीक है। सालू पाल जी, सालू पाल आ रहा कुछ समझ में? देखो अब इनके कोष्ठक ऐसे ही बंद कर दिए जाएंगे, गेट बंद हो गया। आप लोग ये बताओ क्या आप इसका आंसर निकाल लोगे? चलो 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 चलो, रेडी रेडी रेडी। भाई काय को बलर हो रहा है भाई? हाँ, मार्कर में थोड़ा सा स्याही भर देता हूँ मैं, आप लोग ट्राई करो। कितना आएगा? Sakshi Singh, DElEd third semester का लाइव। देखो भैया इस समय डीएलएड का लाइव तो नहीं हो रहा है, लेकिन वीडियो उपलब्ध है। आप PVR Study का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए अपनी मोबाइल में प्ले स्टोर से, और उसमें थर्ड सेमेस्टर फोर हर एक सेमेस्टर का पूरा कोर्स है, जाके कोई भी कोर्स में इनरोल करिए, प्रत्येक है, मिल जाएगा। अनिल raj मोटिवेशन जी, ठीक है अनिल raj जी, अब चलो आगे समझो। साथियों हमें पता है कि सबसे पहले हम ब्रैकेट हल करते हैं बोर्ड मास रूल में, और ब्रैकेट में भी ब्रैकेट का भी सीरियल होता है, सीक्वेंस से करते हैं, पहले छोटा फिर मझला और फिर बड़ा। लेकिन कहीं कहीं अगर रेखा कोष्ठक दिया है तो रेखा कोष्ठक सबसे पहले हल किया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। 25 ऐसे लिख देंगे जैसे है, माइनस बड़ा कोष्ठक में प्रवेश करेंगे 12 माइनस ये मझला कोष्ठक ऐसे लगा लेंगे। अब हम कहाँ चलेंगे पता है? छोटका कोष्ठक के पास, ये यहाँ है, वहां तक की जो भी गिनती है उनको इज्जत के साथ वैसे लिखते चलेंगे। अब ये पाँच चार नौ, नौ में से जब तीन घटाओगे बच्चा तो छः आएगा बबुआ। ये लो, ये हो गया, इसकी मुसीबत दूर हो गई। समझ गए ना? इसमें किसी को कोई समस्या है तो बता देना, इतना सब ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अब फिर फिर दूसरे नंबर पे किसको हल करते हैं? देखो याद रखना, ये कोष्ठक है चार प्रकार के। ये आपका मझला कोष्ठक है, ओ सॉरी यार बड़का है, ये आपका मझला कोष्ठक है, ये आपका छोटा कोष्ठक है, और ये आपका रेखा कोष्ठक है। अगर सीक्वेंस की बात करें, रेखा मतलब ये सीधा सीधा होता है, तो सबसे पहले इसको हल करते हैं, दूसरे नंबर पर इसको हल करते हैं, तीसरे पर इसको करते हैं, और इसका नंबर सबसे बाद में आता है चौथे नंबर पे। ये सीरियल याद रखना, ठीक है, ये सीरियल सभी बच्चे याद रखना, इसमें कोई दिक्कत है तो बता देना भाई। विशाल यादव जी गुड मॉर्निंग भैया, गुड मॉर्निंग बच्चा, good morning. Simran Yadav good morning, ठीक है। चलो कैलाश, भूपेंद्र, देखिए समझिए, तो सबसे पहले इसको करते हैं, इस कोष्टक को, फिर दूसरे पे ये आता है, तीसरे पे ये, चौथे पे ये। तो हमारे पास रेखा कोष्टक तो था नहीं इसमें कहीं, लेकिन ये छोटका वाला था, तो ये फिर ये फिर ये, हमने छोटा कोष्टक पूरा कर दिया। अब मझला करेंगे, तो ये ट्वेल्व ऐसे लिख देंगे, माइनस, इनके बीच में देखो जो भी गिनती है सब प्लस में है, क्यों है ना प्लस में, तो सबको जोड़ दो भैया, जोड़ दो बबुआ इनको। ये कितना हो जाएंगे, छः पाँच ग्यारह, अठारह दस अट्ठाईस एक उनतीस, ये आएगा फाइनल में उनतीस। क्यों, इसमें किसी को कोई दिक्कत है तो बता दो, बोलो जल्दी बोलो, फटाफट बोलो, फटाफट बोलो। उनतीस आएगा ना, आएगा ना। चलो तो ये पच्चीस और माइनस, देखो इसको घटाओगे बच्चा, हमें पता है कि ये उल्टा घटेगा, ये ऐसे ही, ये सात आएगा, ये एक, मतलब सत्रह आएगा, माइनस में सत्रह आएगा ना, किसमें आएगा, माइनस में सत्रह आएगा। अंजू जी देर में आ रही हैं आप, काफी देर में। चलिए तो माइनस का सत्रह, आपको पता है अगर माइनस इसके पहले भी लगा, अंदर में भी माइनस है तो प्लस हो जाता है। क्यों भैया, यही बात है ना सही, कि कोई डाउट है तो बता देना। तो सत्रह कितना हो जाएगा प्लस में, मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है इसमें, क्यों, अंदर के चिन्ह प्लस हो जाएंगे ना, तो इसके अकॉर्डिंग तो ये बयालीस आएगा यार, लेकिन मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है। आप लोग एक बार चेक कर लो, तो एक बार चेक कर लो, ठीक है ना। Archana Rai ji good morning, good morning भाई, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। लिख लीजिए आप लोग, एक बार चेक करिए, अगर कोई दिक्कत कहीं लगती है तो बताओ। मुझे लग रहा है ये कहीं गड़बड़ हुआ है, नहीं गड़बड़ नहीं है ना, क्या लग रहा है कहीं मिस्टेक है क्या? ठीक है सब कुछ ठीक है, एक बार हम फिर से चेक कर लेते हैं करना क्या है, सब कुछ तो हमारे हाथ में है।
विशाल जी देखो ऐसे मौके का फायदा ना उठाओ बच्चा, इतने बेवकूफ तो नहीं है हम लोग। देखो सबसे पहले ऊपर हमने क्या किया, छोटा कोष्ठक हल किया, ये दोनों प्लस प्लस जोड़ा चार पाँच नौ, इसमें से तीन घटाया तो छः आया, इतना ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे नंबर पे हमने मझला कोष्ठक का सोल्यूशन किया, इन सबको जोड़ा अठारह पाँच तेईस, तेईस छः उनतीस, ये उनतीस आया और इसको मैंने ऐसे लिख लिया सिंपल सा, कोई इसमें कोई समस्या कोई डाउट कुछ भी नहीं ना। चलो उसके बाद हमने जब इसको हल किया, इसको जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये सत्रह आएगा, सत्रह मैंने लिख लिया। लेकिन यहाँ पे एक स्टेप मैं आपको थोड़ा और दिखाना चाहूँगा, जो लोग कंफ्यूजन में हैं वो समझ लें कि बच्चा हो ये माइनस रहेगा और इसका फाइनल आंसर आएगा ये से माइनस सत्रह। ये कोष्टक लगाएंगे इस चिन्ह को सुरक्षित रखने के लिए, तो ये पच्चीस धन सत्रह और बराबर आएगा बयालीस। लेकिन ये नीचे कोष्टक लगा के इस तरह से लिखना थोड़ा सा आज अलग है, मतलब अजीब है, ऐसा नहीं करना आपको, क्योंकि ये मतलब फिर से कोष्टक का जन्म हो जाएगा यहाँ पे, समझ गए ना। तो ये इतना आएगा, कितना आएगा, फोर्टी टू आएगा। आपको इसको एक ही काम करना है, डायरेक्टली यहाँ पे करना है। ये तो समझाने के लिए मैंने लिख दिया, आप प्लस सत्रह लिखोगे और डायरेक्ट फोर्टी टू लिखोगे। समझ रहे हैं ना सभी? किसी को कोई डाउट है तो बता देना, मैं सामने से हट जाता हूँ, आप लोग इसे लिख लो, नोट कर लो और छाप लो। ओके, सब कुछ ठीक है ना? चलिए लिख लीजिए जल्दी जल्दी से, देर मत करिए। जितने भी नए साथी आए हमारे, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भैया, जिससे कि पढ़ सके बाबू, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना आपकी जिम्मेदारी है, तुरंत कर लें, अभी कर लें, जिससे कि आप पढ़ सकें घर बैठे और बिल्कुल फ्री पढ़ सकें, ठीक है। वंदना भारती कह रही कि सत्रह कैसे आया। वंदना भारती उनतीस से बारह घटाओ, देखो कितना आएगा। उनतीस से दस घटाओगी उन्नीस आएगा, उन्नीस से दो घटाओगी सत्रह आएगा। उनतीस से बारह घटा लो, ट्वेंटी नाइन से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट करके देख लो कितना आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अनिल जी कह रहे हैं कि आप पढ़ाइए और मेरे को ना आए, ऐसा हो नहीं सकता। जी बिल्कुल नहीं, ये हो नहीं सकता। और आगे आगे तो तुम लोग काफी समझदार हो। चलो बताओ। अच्छा एक बात ये बताओ, इसमें से आज कौन कौन ऐसा है जो पहले दिन आया है क्लास में? है कोई ऐसा नया नबीला? हाँ, अरे नया नबीला ही नहीं, नया नबीली भी है कोई का। चलो बताओ।
वैसे मुझे लग रहा है सब पुराने हैं, कुछ नए लग रहे हैं। तो जितने नए साथी हमारे वो चैनल सब्सक्राइब जरूर करेंगे, जिससे कि हर दिन पढ़ सके, एवरी डे। और नाइट को भी क्लास होती है नौ बजे से, तो याद रखना, बिल्कुल भी टेंशन ना लेना। मैथ नहीं आती ना, हम गारंटी के साथ सिखाते हैं मैथ, बस रेगुलर पढ़ना, ठीक है। कुलदीप कुमार बोल रहे हैं हाँ। अंशिका जी के पी जी गुड मॉर्निंग। सुमित सिंह बोल रहे हैं हम भी नए हैं। अभिषेक कुमार यादव, पूजा कुमारी, मतलब तुम सब लोग नए हो गए। हाँ, तो पुराने वाले हमारे कहाँ चले गए? महुआ भी नहीं गए हैं का? महुआ जानते हो? मुझे लग रहा है इसी महीने में आता है ना, शायद होली के टाइम पे आ जाता ना लगभग। हाँ चलो आगे बढ़े, ठीक है। प्रजापति देवेंद्र कुमार, ठीक है भैया, ठीक है। रविशंकर, राज यादव, सभी के कमेंट हमें दिख रहे हैं। चलिए फिर आगे देखते हैं। अब आगे देखो, समझो इधर साइड में अगला एक और भी क्वेश्चन यहाँ पे देखो, क्वेश्चन नंबर छः सात आठ कुछ भी डाल दो, आठवां नंबर है ये, सातवां मैंने लिख दिया है। जितने भी पुराने हैं वो सभी क्लास को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो जरूर कर लें, ठीक है ना बच्चा। ये विक्की रेक्स पूछ रहे हैं क्या तैयारी करवा रहे हैं। आ, बच्चा देखो ये सबके लिए है जिनको भी मैथ सीखना है, सबके लिए है, मैथ की तैयारी करवाई जा रही है। हाँ चलो ठीक है। काजल सिंह ठीक है। अब आप लोग पुराने हो गए, अब चलो आप मत कहना कि हम नए हैं। माइनस ये लिखो ट्वेंटी नाइन, नोट करो फटाफट। अब नए पुराने सब एक हो गए, आप लोगों का मीटअप हो गया। चलो थर्टी प्लस सिक्सटी सिक्स भाई छापने दो यार, और plus twenty four minus two, twenty four minus का टू। चलो इसका आंसर कितना आएगा बताओ, जल्दी करो फटाफट, कितना आएगा। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती, लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती। तो भैया लहरों से डरना नहीं है, उनको चीरते हुए फाड़ते हुए आपको आगे निकलना है और आगे बढ़ना है और सबसे आगे जाना है। चलो जल्दी से बता दो कितना आएगा। चंचल कुमार गुड मॉर्निंग बच्चा, लेकिन अब बहुत गुड मॉर्निंग कर लिए तुम, चुपचाप आंसर बता दो नहीं पिटाई होने लगेगी अब। चलो फटाफट जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, फटाफट जल्दी करो। देखो इधर आ जाओ फटाफट। देखो ये बोर्ड मास का रूल मैंने पढ़ाया आपको, आप सभी काफी अच्छे बच्चे हैं, सुंदर सुंदर हैं। देखो समझो, अब ब्रेकट इसका मतलब होता है, क्या होता है ब्रेकट? ओ का मतलब होता है ऑर्डर और डी का मतलब डिवीजन, एम का मल्टीपल, ए एडिशन या सब्सट्रैक्शन। तो यहाँ पे ब्रेकट है कहीं क्या? ब्रेकट कहीं दिख रहा है क्या? दिख तो रहा है, कोष्टक दिख रहा है। कितने कोष्टक हैं बच्चा यहाँ पे? कोष्टक तो कई हैं बबुआ। कितने कोष्टक हैं? देखो समझो समझो, यहाँ पे मझला कोष्टक भी है, छोटका कोष्टक भी है। तो सबसे पहले हम छोटका कोष्टक तक चलेंगे। छोटका कोष्टक सबसे पहले हल करते हैं। तो ये थर्टी फोर माइनस, ये ट्वेंटी नाइन माइनस, ये थर्टी प्लस सिक्सटी सिक्स और प्लस के आगे आगे जहां पे मैंने अंडरलाइन किया ना, उसको सबसे पहले हल करना है, क्योंकि वही मुख्य था इसमें का। ठीक है, आप समझो। तो भैया 24 से 2 घटा लो बबुआ, सबको पता है कि 24 से 2 घटाएंगे तो क्या आएगा, हर कोई जानता है, गधे भी जानते हैं। हाँ भाई, मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ कि आप गधे हो, चलो हम अपने आप को ही मान लेते हैं, कुछ तो होगा ना। चलो इसको सबट्रैक्ट करोगे तो 22 आएगा और ये कोष्ठक बंद, बस, ठीक है ना। और हाँ, ये कोष्ठक ध्यान देना, ये हम थोड़ा जल्दी में बना देते हैं। ये वर्टिकल मतलब ये ऐसे आके ऐसे मुड़ना चाहिए, ध्यान से समझना। चलो अब आगे देखो, पहला स्टेप में हमने क्या किया, सबसे छोटा कोष्ठक हल कर लिया। दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, मझला कोष्ठक हल करेंगे और फिर तीसरे में बड़का करेंगे। तो चलो आपकी थोड़ा बड़ा खींच देते हैं इसको, थोड़ा बड़ा हो जाएगा आपकी बार ये माइनस। देखो इसके अंदर क्या करोगे, ये प्लस है, ये प्लस सब प्लस प्लस, कितना आएगा जरा ये बताओ फाइनल करके कितना आएगा भैया। इनको जोड़ लो बबुआ, सब जुड़ जाएंगे। आपको पता है ये दो छः आठ, कितना आएगा आठ, ये दो और छः आठ तीन ग्यारह। अरे यही करना है बच्चवा, ये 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 आठ छः तीन नौ दो ग्यारह। सभी को समझ में आ रहा ना? नहीं समझ में आएगा बिल्कुल टेंशन मत लेना, हाँ ठीक है, बिल्कुल टेंशन मत लेना। राशिद दिलवाला सब मिलेगा बाबू, नंबर दिख रहा है ना, नंबर ले लो, ले लो, संपर्क करना भी बाद में। चलो तो ये हो गया खत्म, मझला कोष्ठक भी खत्म हो गया। अब क्या बच रहा है, ये थर्टी फोर माइनस ट्वेंटी नाइन से वन वन एटीन घटा लो बचवा, तो ये घटेगा है नहीं, हाँ ये ऐसे होगा ऐसे। चलो कितना आएगा जरा कोशिश करके बता दो कितना आएगा। अरे एक बार ट्राई कर लो ना यार, रोका किसने है तुमको, हाँ पकड़ा कौन है? पहले डर जाते हो नहीं आएगा नहीं आएगा, अरे आएगा कहीं नहीं, इसकी मौसी भी आ जाएंगी, तुम बुलाओ तो सही। देखो अठारह से नौ गया नौ, और ये कितना बच गया दस, दस से दो गया आठ, एटी नाइन।
एट्टी नाइन, जरा सोचिए अगर ये एक सौ उन्नीस होता और हम तीस घटाते, हाँ ठीक तो है फिर। अच्छा ठीक है, ये एटी नाइन आया ना, एटी नाइन में हम ट्वेंटी नाइन ऐड कर दें, हासिल एक आठ दो दस ग्यारह, ठीक है। तो बच्चा कितना आएगा, ये एटी नाइन आएगा बबुआ, ये मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा कर दिया। एटी नाइन से घटा लो बच्चा, थर्टी फोर घटा लो, क्या एटी नाइन से थर्टी फोर घटा लो, मतलब खोपड़ी फोड़ लेने का मन करता है। कुछ ऐसे ऐसे गधे टाइप के बच्चे हैं जो कुछ नहीं करते हैं, बस सोचते हैं कि अभी लिखेंगे तो हम छाप लेंगे, लिखेंगे तो छाप लेंगे। भाई ऐसा ना करो यार, 89 गलत है, ये ये माइनस में आएगा भैया, ये माइनस में आएगा क्यों? क्योंकि पहली गिनती छोटी है, दूसरी गिनती बड़ी है, यानी माइनस वाली गिनती अगर बड़ी होती है तो आंसर किसमें आता है, माइनस में आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल जाना नहीं, जिनका एग्जाम है, जिनकी कोई परीक्षा हो रही, उनको कॉलेज जाना, स्कूल जाना, वो चले जाएं, आएंगे तो फिर से देख लेंगे, उनके लिए हम वीडियो उपलब्ध करवा देंगे। बाकी कोई क्लास छोड़ के नहीं जाना, पानी नहीं पीना जब तक पढ़ नहीं लेना, ठीक ना। कुछ त्याग करोगे ना लाइफ में तभी कुछ मिलेगा, ये नहीं कि खाते पीते ढकेलते रहो तो नींद आएगी बहुत मस्त, इसलिए थोड़ा अपने आप को बदलो। चलो तो ये चौंतीस ब्रैकेट खुलेगा, अंदर माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, जोड़ लो, नौ चार तेरह हासिल एक, आठ तीन ग्यारह और ग्यारह एक बारह, वन टू थ्री चवन्नी गिरी, और आगे आगे तो तुम लोग जानबे करते हो। चलो नेहा यादव आ रहा समझ में, राज यादव, सुनील कुमार, अमरेश कुमार, हिमांशु कुशवाहा, अंकित, देव दुबे, शिवांगी दुबे, और कौन है भैया, पंकज, अभिषेक, अनुष्का, अंशु शर्मा, ठीक है भैया, सभाजीत यादव ट्यूशन जा रहे हैं, ठीक है कोई बात नहीं, जाओ ना यार, जिसको जहां जाना है जाओ फटाफट, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ जिनको टाइम है वो जरूर देखें। चलो हो गया। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो बहुत से ट्यूशन करते हैं, खूब घूमते हैं, हर जगह पका के आ जाते हैं, कहते हैं सर जी कहीं समझ में नहीं आ रहा है, तो उनको हम समझाते हैं, ठीक है। तो दिक्कत मत लेना, अगर कहीं नहीं समझ में आएगा तो यहाँ पे समझ में जरूर आएगा। कोई कह रहा है एक बार फिर से समझा दो भैया, उनका नाम क्या है? आ, उनका नाम है अंकित शर्मा। अंकित जी देखो इधर साइड में, अंकित जी इधर साइड में देखो बबुआ, हमारी कोशिश है कि हर किसी को आए, हर किसी को आए। देखो ये जो बोर्ड मास का रूल है ना, ये बड़ा ही खतरनाक है, ऐसे है, इससे समझना पड़ता है। बी का मतलब होता ब्रेकट, यानी ब्रेकट हम सबसे पहले हल करेंगे, दूसरे का नंबर पे ओ, तीसरे पे डी, और चौथे पे एम, पांचवें पे ए और छठवें पे एस। यानी कोई अगर इस तरह के क्वेश्चन है जिसमें ढेर सारी फ़ंक्शन एक तरह दिए हैं, जैसे जोड़ना भी है, घटाना भी है, गुणा भी है, भाग भी है, स्क्वायर भी है, रूट भी है, साइन कॉस भी है, ब्रैकेट भी लगे हैं, तो उनका सीरियल होता है, सीक्वेंस होता है। ऐसे समझ लो आ, जैसे किसी भंडारे की आ, में लाइन लगाया हो जहाँ लंगर मिलता है, तो उसमें क्या होता है, लोग लाइन से खड़े होते हैं ना, सीरियल से, पहले आगे वाले को मिलेगा, फिर दूसरे के को मिलेगा, फिर तीसरे के को मिलेगा। अब जिनके दिमाग में इससे ना घुसा हो ऐसे समझ लें, आपने एटीएम देखा होगा, बैंक देखी होगी। अभी हमारे देश में तो पिछले कई साल से लाइन ही लगती आई है। आधार कार्ड बन रहा था, लोग लाइन लगा रहे थे ना, लंबी लंबी बड़ी बड़ी। इसके बाद नोटबंदी हुई थी, लोग बड़ी बड़ी लाइन लगा रहे थे। तो लाइन का मतलब समझ रहे हो भाई, सीरियल से, सीरियल से एक तरफ से, तो वैसे इनकी क्या लाइन लगी है, इनको सीरियल से सीक्वेंस से हम लोग हल करते हैं, ब्रेकट से हल करते हैं। पहले ब्रेकट्स में भी सीरियल होता है, उसकी भी लाइन होती है। सबसे पहले रेखा कोष्ठक, फिर छोटा कोष्ठक, फिर मझला कोष्ठक, फिर बड़ा कोष्ठक। तो इसमें क्या है, इसमें ब्रेकट था, कौन सा कोष्ठक था भैया, एक छोटका कोष्ठक था, एक मझला था, एक बड़ा था, तीन कोष्ठक थे। तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, मझलका कोष्ठक पे फोकस किया। raj यादव को पांच मिनट के लिए होल्ड कर दिया गया, इन्होंने बहुत डंडा कर दिया। मैसेज नीचे चल रहा है पीले कलर में, देखो डिस्टर्ब ना किया करो। हाँ पांच मिनट बाद आओ अब तुम, चलो। तो सबसे पहले हमने क्या किया, छोटा कोष्ठक हल किया, छोटा कोष्ठक को हल किया। तो यहाँ पे देखो 24 से 2 को सब्ट्रैक्ट किया, 24 से 2 को घटाया, 22 आ गया, यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे कहीं छोटा कोष्ठक नहीं है, दूसरी लाइन में देखो, दूसरी लाइन में कहीं छोटा कोष्ठक अब नहीं बचा है। फिर हमने क्या किया, मझला कोष्ठक को हल किया, मझला कोष्ठक को हल किया। मझला कोष्ठक का मतलब ये, ये जहाँ पे हमारा हाथ दौड़ रहा है, ये सेकेंड लाइन में इसको किया, इसको पूरा ये, तो इसको जब हमने जोड़ा सबको तो 118 आया, इसको ऐसे लिख दिया। तीसरी लाइन में हमने क्या किया बच्चा, थोड़ा ज्यादा नजदीक लिख दिया हूं मैं, ये बड़का कोष्टक को खत्म किया, इनका हिसाब किया तो माइनस का एट्टी नाइन आया, और फिर लास्ट में फाइनल में देखो ये आ गया उत्तर। समझ गए ना सभी, समझ गए ना? अगर कोई डाउट है तो बता देना, टेंशन मत लेना, ठीक है। आ, भाई रॉबिन कुमार, रॉबिन कुमार सबके लिए है बाबू, ये एमटीएस के लिए भी है, एसएससी जीडी के लिए भी है, एनटीपीसी ग्रुप डी सबके लिए है, जिनको भी मैथ नहीं आती है सबके लिए। कोई कह रहा माइनस आएगा, अरे गधा माइनस नहीं आएगा, ये अंदर में माइनस है, बाहर भी प्लस हो गया तो सब प्लस है तो माइनस नहीं आएगा, उत्तर प्लस ही आएगा, माइनस नहीं आएगा। समझ गए ना आप लोग? अगर कोई डाउट है तो बता देना। देखो इसके पहले मैंने बहुत कुछ पढ़ा दिया है, आज ही आपका सीक्वेंस से क्लास चल रही थी तो छठवीं क्लास थी, वैसे ये क्लास तो रात में होनी थी, लेकिन मैंने सुबह ही पढ़ा दिया आज, थोड़ा जल्दी आ गए हम लोग, है ना। ये वाली क्लास रात में होनी थी।
आप लोग मुझे ये बताओ, सभी जल्दी से कमेंट करके समझ में आया? झूठ नहीं बोलना, बिल्कुल बिल्कुल दिल से बोलना। सभी जिनको आया समझ में यस, जिनको नहीं आया नो, बिल्कुल बोल दो प्यार से, टेंशन मत लेना। चलो आया समझ में यस या नो? अंकित जी क्या डाउट है बच्चा? सचिन क्या मुसीबत है? सोनू भाई, पंकज यादव सबसे पहले कमेंट कर रहे हैं यस। पंकज जी ठीक है, धन्यवाद आपको जो आपने समझा कम से कम। सुनील, एंजल सिंह, गेमिंग वाईटी, वंदना, अरे फटाफट बताओ तुमको पकड़ा कौन है? हाँ कुछ तो ऐसे शर्मा रहे हैं जैसे लग रहा है कि मतलब नए नबीली दुल्हन भी इतनी ना शर्माएगी जितना तुम लोग शर्मा रहे हो भाई कमेंट करने में। मैंने पूछा अगर तुम्हारे खोपड़ी में थोड़ा बहुत घुसा, थोड़ा बहुत हल्का भी समझ में आया तो यस बोलो, नहीं आया तो नो, इसमें जाता क्या है। चलो ठीक है, ठीक है बच्चे, वेरी गुड। दिनेश जी ठीक है, अंकित अर्पित, पूजा कुमारी, संजय सिंह, चंदन कुमार, रविशंकर, वंदना, अंकिता, अंजू, कृष्णा, राहुल। और एक ही बार बोलो, मतलब कुछ ऐसे हैं जो चुप रह नहीं सकते हैं और कुछ ऐसे हैं जो बोल नहीं सकते हैं। जो बोल रहे हैं वो डंडा करें, यस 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 आठ बार बोल रहे हैं, और जो नहीं बोल रहा है एक बार नहीं बोल रहा है। यही तो असामान्यता हमारे देश को ले डूब रही। संतोष कुमार पहले पढ़ाई कर लो भैया। कृति जांगरा ठीक है, अर्पित मिश्रा, देखो बच्चा अगर टाइम दोगे तो आएगा, ये मेरा कान दर्द करने लगता, बड़ा भारी है, इसको हम फेंक देंगे। पहले जो था ना कलर वाला वो काफी अच्छा था। हाँ ये आधा किलो का है, खोपड़ी पे रख लो, दिमाग दबा रहता है। चलो अब देखो, अब हम बात क्या करने वाले हैं। अब ये टॉपिक वैसे हो गया खत्म, हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे परसेंटेज वाला, ठीक है। बोर्ड मास का रूल चल रहा था वो खत्म हो गया, अब मैं बोर्ड मास का क्वेश्चन आज नहीं करवाऊंगा। अब तुम मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ जल्दी से फटाफट, संख्या संख्या 320 का बानबे परसेंट कितना है? चलो थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं परसेंटेज, इसमें मजा भी आती है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट भी है। जल्दी बता दो क्या है। राहुल राजपूत, हम बहुत गजब पढ़ाते हैं जी। राहुल जी बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से शुक्रिया कि आप आए, थैंक यू। चलिए, और हाँ रेगुलर क्लास देखिए, सुबह पाँच बजे से प्रत्येक दिन, सुबह पाँच से छः और रात को नौ से दस। आज ये क्लास थोड़ा लेट में शुरू हुई थी इसलिए लेट तक चल रही है, बाकी सुबह पाँच से छः तक होती है, ठीक है। हमारी कोशिश होगी अब खींच देंगे सात बजे तक, टेंशन मत लेना तुम, ठीक है। सुबह पाँच से सात बजे तक चला देंगे, नहीं आठ बजे तक चला देंगे, लेकिन आप लोगों की संख्या बनी रहनी चाहिए बरकरार। जल्दी से जल्दी पूरा मैथ सीख जाओ, मैथ की वजह से कहीं भी कोई प्रकार की मुसीबत ना आए कि ऐसा ना हो मैथ की वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। देखो आगे बढ़ो, कोई जवाब नहीं दे रहा है इसका आंसर। भाई तुम सभी लोग खच्चर ही बसे हो का? देखो मैं बता देता हूँ, कोई बताएगा? हाँ, हिमांशु कुशवाहा ने जवाब दिया। भाई हिमांशु जी बहुत बहुत धन्यवाद। अभी रवि शंकर भी बता रहा है, ठीक है। आगे चलो फटाफट, आगे बढ़े, चलो चलो चलो, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए बच्चे 320 का बानबे परसेंट करना है तो 320 गुणा ये 92 और परसेंटेज का चिन्ह हटा करके बचवा 100 से भाग कर देते हैं बाबू, बस यही करते हैं, ये ऐसे ही परसेंटेज निकालते हैं हम लोग। इसी तरह से बहुत ही सिंपल है, आसान है, मजेदार है। चलो एक शून्य से एक शून्य काट दो और ये 10 हो गया, ये लो, और ये लेकिन बड़ा लंबा हो जाएगा, ये 32, ये 92 और ये 10। अभी अगर हम इसको ना काटें, ऊपर का ऊपर गुणा कर दें नीचे, तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए इसको काटना जरूरी है। दो से काट दें, हम्म, दो पंचे दस, और किसी से कटेगा ही नहीं, दो चौक आठ, दो छंग बारह, छियालीस का बत्तीस में गुणा करो और पांच से भाग करो, कितना आएगा भाई? कैलकुलेशन तो तुम सभी लोग कर सकते हो, 28.4 आएगा क्या? सब यही बता रहे हैं, ठीक है, जल्दी से कर लो इसको, तो कर ही लोगे आप लोग, कैलकुलेशन तो कर ही लेते हो, जल्दी करो फटाफट। छियालीस का बत्तीस में गुणा करो, मैंने आपको ट्रिक बताया था कैसे करना है, ठीक है भैया, बिल्कुल। जेपी भाई, डिम्पल कुमारी आ गई आप, चलिए ठीक है, हो गया, पांच से भाग कर लो जितना भी आ गया। चलो भाई ठीक है, ये अट्ठाईस अट्ठाईस जो बता रहे गलत है, अरे गधों गलत है तुम्हारा, ये twenty nine two nine four point something आएगा, फोर आएगा लगभग, क्या आएगा, हाँ इतना आएगा, ये टू नाइन फोर पॉइंट फोर आएगा। अरे ऐसे समझ लो यार, तुम लोग थोड़ा सा बुद्धि का प्रयोग करो, जो अट्ठाईस साढ़े अट्ठाईस बता रहे हैं, अरे गधों ये सोचो ये टोटल कितना है, तीन सौ बीस है ना, तीन सौ बीस का बानबे परसेंट बोल रहा है, तीन सौ बीस का बानबे परसेंट यानी केवल आठ परसेंट बचा है कम, नहीं तो तीन सौ बीस हो जाता। हाँ, यानी दो सौ चौरानबे रुपए और चालीस पैसे, इसका मतलब ये हुआ। या फिर अगर अंक में ले लो मार्क्स में तो दो सौ चौरानबे रूप मतलब नंबर और पॉइंट में फोर जीरो नंबर। समझ में आया ना? ये करेक्ट आंसर है। कुछ गधे ऐसे हैं twenty eight twenty eight twenty eight बता रहे हैं। अबे भाई थोड़ा सा दिमाग का प्रयोग तो करो ना यार, इतना कर लो किच्ची भर का दिमाग का प्रयोग कि ट्वेंटी एट किस दशा में होगा, कैसे होगा। तीन सौ बीस का आखिर बानबे परसेंट ट्वेंटी एट होगा, हद है यार, क्या कहूं। चलो आगे बढ़ते हैं, समझो समझो समझो, सोचो समझो, हाँ बचो नशे से, जीवन जी लो बड़े मजे से। चलो।
अब चलो देखो थोड़ा सा आसान आसान हम लोग करते हैं। ये सब मैं पढ़ा दिया हूँ परसेंटेज वाला। आज आपका बोर्ड मास का रूल हो रहा था और बोर्ड मास का रूल में मैंने पूरा क्वेश्चन करवा दिए हैं। दो तीन टाइप के मैंने पढ़ा दिया कई लेवल में, आप लोग समझ गए होंगे। अब फिर भी जो नहीं समझे उनके तो फिर भगवान ही मालिक है। अब आगे क्या कहें। गौतम जी आ रहा है कुछ समझ में बच्चा, कुछ दिमाग में घुस रहा है? गौतम कुमार माँ का लाडला, ठीक है भैया, हर कोई माँ का लाडला है, हर कोई माँ का लाडला है अपने, कोई भी गड़बड़ नहीं है भाई। चलो ठीक है, इधर समझो, अर्चना राय, ठीक है। अब चलो संख्या 515 का बानबे परसेंट बताओ। ये बानबे परसेंट बड़ा गड़बड़ है ना, इसका नब्बे परसेंट ले लूं, चलो जाने दो, आसान हो जाएगा। कितना आएगा? हम्म चंदन कुमार जी बताइए, जवाब दीजिए। प्रतिभा केसरवानी, कैलाश यादव, सभी बच्चे बताओ भाई। रिजवान अली, वंदना भारती, मुझे नहीं आया। वंदना जी आपने पिछली क्लासों को नहीं देखा है, पिछली क्लासों में मैंने ये पढ़ाया था, इस वजह से आपको नहीं आया, तो कोई दिक्कत नहीं है, आएगा, थोड़ा सा रुक जाओ ना, आज तो मैं इसको समझा के ही छोड़ूंगा, टेंशन मत लो। हाफिज जंगीर, बलबीर चौहान, देखो जितने भी नए साथी जुड़े हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें, देर ना करें, फटाफट सब्सक्राइब करें, जल्दी से सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, एकदम फ्री, जैसे लंगर मिलता है उसी तरह से फ्री में, कुछ नहीं लगने वाला है। तुरंत सब्सक्राइब करो, फटाफट ठोको सब्सक्राइब। इसको थोड़ा जूम कर लो, आ, थोड़ा रुक जाओ, जूम कर देता हूँ और बढ़िया दिखेगा, सुंदर दिखेगा। रुक जा भाई, अरे बैटरी गई यार, कैमरा की बैटरी डिस्चार्ज हो गई, तुम लोग कहाँ हो? आ, आ, बैटरी गई, बैटरी गई। अच्छा हुआ कि हम आ गए, नहीं तो ये बंद होने वाली थी। अच्छा हुआ कि हम आ गए। चार्जिंग खत्म, बैटरी एकदम खत्म, बैटरी खत्म, चार्जिंग खत्म, मतलब कैमरा की बैटरी डिस्चार्ज हो गई। ये लो, ये लो, थोड़ा जूम कर दिया, आप सुंदर लग रहा है, ठीक है, नो प्रॉब्लम, डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं है बच्चे। चलो आगे बढ़ते हैं सुंदर सुंदर स्टूडेंट्स के साथ। सुंदर का मतलब आप अच्छे हो, इसका गलत मतलब ना निकालना। हाँ चलो, अरुण जी बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। दिनेश, पंकज, विकास, अमरेश, संतोष, पूजा, हिमांशु, अंकिता, सुधांशु, अंकित, रोशन, सुधांशु, और कौन कौन है भाई? एक ही जैसे नाम है कई लोगों के, पता नहीं आप लोग कहाँ से आए हो। चलो ठीक है, अच्छी बात है, आप लोग बहुत अच्छे हो, काफी अच्छे हो। चलो देखो, समझो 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 समझो, ठीक है।
नब्बे परसेंट करना है ना, तो ये मान लो इसके लगभग करीब ही होगा, लगभग इसके करीब ही होगा। तो भैया हो करते कैसे हैं वो समझ लो। 515 और 90 परसेंट करना है, गुणा का चिन्ह लगाओगे, बस परसेंट का चिन्ह लगाओगे, लेकिन हम परसेंट नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें क्या करना है ना, हमें क्या करना है, हमें परसेंट हटाना है, तो 100 से भाग कर देंगे बस। ये लो हो गया ना, कितना आसान है, बहुत आसान है यार, इससे आसान मैं क्या कहूँ, इससे आसान तो कुछ होता ही नहीं है। हाँ लाइट नीचे थोड़ा डिस्टर्ब करती है मुझे ऐसा लग रहा है। हम्म कहीं से चमक वमक आती है हल्का फुल्का, जाने दो छोड़ो, इतना देखना भी नहीं हमें। एक शून्य से एक शून्य काट दो बचवा, पांच से इनको काट दो बबुआ, पांच दूना दस, नहीं काटेंगे अब हम, अब हम नहीं काटेंगे, अब इनको काटना खतरनाक है। देखो देखो देखो, एक मिनट रुक जाओ भाई, एक जीरो से एक जीरो काटेंगे बस, बाकी दस को नहीं काटना, बिल्कुल छेड़ना नहीं इसको। अब ये हो जाएगा पाँच सौ पंद्रह गुणा नौ बटा दस, ठीक है, इसमें कोई मुसीबत नहीं ना, कोई परेशानी नहीं ना। चलो गुणा कर लो, नौ पच्चीस पैंतालीस, हासिल आया कितना चार। भाई इसकी भी बैटरी गई, थोड़ा सा रुक जाओ। आ, ये सारे सिस्टम जो है ना एनर्जी मांगते हैं। आ, चलो वर्क करते हैं तो एनर्जी मांगते हैं ये, देखो समझो, ठीक है। नौ पचे पैंतालीस हासिल चार, नौ एक कम नौ, चार तेरह तीन हासिल एक, और नौ पचे पैंतालीस एक छियालीस, ठीक है। फोर्टी सिक्स और थ्री फाइव आ रहा भैया, फाइनल में कितना आएगा, एक अंक पे दशमलव आ जाएगा बचवा, तो चार सौ तिरसठ दशमलव पचास, यानी अगर रुपया में बात करें तो चार सौ तिरसठ रुपये पचास पैसे इसका सही आंसर है। भाई रामचंद्र सिंह जी ने बिल्कुल सही बताया है। आशुतोष शुक्ला, सतवीर मेहरा, पूजा कुमारी गलत है, पूजा कुमारी गलत है। मतलब तुम लोग इतने बड़े गधे हो कि दशमलव ही नहीं लगा रहे हो। अबे इसमें पॉइंट रहेगा बीच में। हाँ, अरे ये कौन से इतिहास भूगोल में लिखा है कि 515 का 90 परसेंट ये छियालीस पैंतीस हो जाएगा? हाँ, मतलब कोई मतलब ही नहीं मैथ का, सारा रूल तोड़ दिए तुम लोग कि 515 का 90 परसेंट छियालीस हो जाएगा और 35 यानी 4000 से ज्यादा हो जाएगा। कमाल है। चलो अर्चना यादव, तमीज, ओके गेमिंग, पूजा कुमारी, सभी को समझ में आ रहा ना? देखो साइड में थोड़ा कट जा रहा है, मैं उसको दिखा देता हूँ जो साइड में कट रहा है। आ, साइड में, साइड में वही कट रहा है, थोड़ा सा रुक जा भाई, ये लो, ये लो, वो भी दिख गया ना जो कट रहा था। चलो।
ठीक है, सब कुछ मस्त चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है बच्चा। एंजल सिंह, आपका कमेंट सब हाइड हो जा रहा है, पता नहीं कौन सी ऐसी दुश्मनी है आपसे। आपसे निवेदन है आप कुछ थोड़ा चेंजिंग करिए, अपनी ईमेल आईडी, अपना नाम कुछ बदल के आइए। चलिए अब आप लोग इस तरह का सारा प्रश्न कर लेंगे, मुझे पूरा उम्मीद है। अब देखो समझो, पहले हम इनसे अपना परिचय करवाते हैं। इनसे अपना परिचय नहीं, मतलब इनका परिचय आपसे। देखो सुनो, एलसीएम क्या होता है और एचसीएफ क्या होता है, समझिए। एलसीएम एंड एचसीएफ दोनों क्या होते हैं, इनका मतलब क्या है और इनका जो एक प्रकार से बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हम आपको देंगे एकदम निचोड़ के। जैसे नींबू निचोड़ने पर उसमें रस निकलता है ना, तो आपको सिर्फ रस रस मिलेगा, बस नजरें गड़ा के रखना। देखो इधर साइड में एलसीएम का जो फुल फॉर्म होता है, पहले तो ये समझो इंग्लिश वाला, फिर हिंदी वाले में बात करेंगे। इसका फुल फॉर्म होता है बच्चा least, L E A S T, least common multiple. अभी आगे देखते रहो सब मिलेगा। लीस्ट कॉमन मल्टीपल इसका फुल फॉर्म होता है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं आप जानते हो? हिंदी में क्या बोलते हैं जानते हो कि नहीं? देखो समझो, लघुत्तम समापवर्त इसको बोलते हैं हिंदी में लघुत्तम, बड़ा ही खतरनाक हिंदी है इसकी, समापवर्त। देखो ध्यान देना, ये समापवर्त होता है हिंदी में। कुछ बुझा रहा है कि नहीं बुझा रहा है? हाँ देखो हमारा थोबड़ा मत देखो, तुम केवल बोर्ड देखो, बोर्ड दिखना चाहिए, बाकी कुछ दिखे या ना दिखे। देखो समझो, एचसीएफ का मतलब क्या है, और हाँ एचसीएफ तो बात करेंगे बाद में, इसमें एक चीज और मतलब होता है यार। एलसीएम का जो मतलब होता है ना बाबू, ये तो लीस्ट कॉमन आप समझ गए, इसका एक और भी नाम है, वो क्या है, इसको लीस्ट कॉमन डिवाइजर भी बोलते हैं, चाहे तो मल्टीपल बोलो या डिवाइजर बोलो। और ऐसा क्यों, ये अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा, अभी आगे देखते चलो पूरा समझ से, ठीक है। प्रियंका कुमारी जी, इसके पीछे का जितने भी क्लास है वो प्लेलिस्ट में है, आप प्लेलिस्ट में जाके देखो, सारा क्लास है पीछे वाली। चलो आगे बढ़े, समझो। एचसीएफ को कहते हैं highest, H I G H E S T, highest common factor, highest common factor. आप समझो इधर साइड में देखो, बहुत ही प्यार से समझो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। किरण मौर्य आपकी स्पेलिंग गलत है हाईएस्ट की, ठीक है। और इसको एक नाम और भी बोलते हैं जीसीएफ। देखो भैया यहाँ पे सी लगाना नहीं बोलना, नहीं तो बड़ा खतरनाक वर्ड बन जाएगा, ये जीएफ बन जाएगा। हाँ बस उसका मतलब तुम समझ जाओगे तुरंत, इसका तो चाहे ना ही समझो। देखो इसको बोलते हैं ग्रेटेस्ट, जी आर ई ए, ऐसे ही कुछ होता है ग्रेटेस्ट। मैंने सही लिखा है क्या?
कॉमन फैक्टर। तो ये इनके हो गए हिंदी के फुल फॉर्म, क्योंकि हम पढ़ेंगे एकदम जीरो से, एकदम शुरू से पढ़ेंगे, इस वजह से ये मैंने आपके लिए लिख दिया। आप इसे देख लो, छाप लो प्यार से, उसके बाद फिर हम आगे की कुछ कहानी आपको बताते हैं। हो गया भैया? मालविया जी कुछ समझ में आया? नारायण दिव्यांग सेवा संस्थान इकदिल चीपू सांख्या इटावा से, ठीक है भैया, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। चलो आप सभी छात्र इस सेशन को शेयर जरूर करो, और जो लाइक नहीं किए ना वो लाइक जरूर करें। अगर लाइक नहीं करोगे ना तो इसी महीने ब्रेकअप होगा, याद रखना, समझ रहे हो ना? तो भाई अगर इस मुसीबत से बचना चाहते हो तो जल्दी से करो तुरंत, और यकीन ना हो तो देख लो फिर। चलो समझ गए ना? चलो चलो ठीक है। आज मुझे ये मिला था, कोई बोला था, इसलिए मैंने कहा कि आपको बता दूं, हो सकता है आप पे भी कुछ इफेक्ट पड़े। आ, तो इसको लिख लो, थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा जूम लग रहा है, जगह मुझे कम मिल रही है लिखने की, इसलिए मैं इसको थोड़ा छोटा कर दूँ। आ, वैसे ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा हल्का सा। चलो ठीक है, ओके। अब देखो इतना हो गया ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, किसी को कोई समस्या नहीं ना। चलो ठीक है, आप समझते हैं। कहाँ से मिलेगा भाई? अगर तुम्हारे दिमाग में ही गोबर भरा है तो अब उसको साफ तो नहीं करेंगे हम। ये समझ गए आप? हाँ, अभी इसमें मैंने एक चीज़ नहीं बताया, वो क्या है, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? देखो यार, आ, इसकी हिंदी जो है नीचे दिख तो रहा है ना, इसको बोलते हैं महत्तम, महत्तम समापवर्तक। देखो आ, मतलब समझना दोनों में अंतर। देखो ये वर्तक है, ये वर्त है, समापवर्त, और ये समापवर्तक। यहाँ पे फैक्टर वर्ड यूज हुआ हर जगह, और यहाँ पे मल्टीपल या डिवाइजर, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। समझ रहे हो ना? समझ रहे हो कि नहीं भाई? देखो ये सबको नहीं बोल रहे हैं, कुछ ऐसे गधे टाइप के आ जाते हैं, वो एकदम परेशान कर देते हैं, तो उनको बोलना भी पड़ता है, जरूरी भी है उनके लिए, नहीं तो वो समझते ही नहीं है। हिमांशु गुप्ता जी गुड नाइट बच्चा, ठीक हो ना? अमन कनौजिया, पीएक्स गेमर, डिविडेंड नहीं समझाएंगे क्या करें? डिविडेंड नहीं समझे बच्चा, तुम पानी पी के आओ जाओ पहले, हाँ नहा भी लेना अगर टाइम रहेगा थोड़ा सा, और फिर आना। चलो आगे चलें। अब देखो समझो, ये चीज तो आप लोग समझ गए होंगे। देखिए अगर हमें किसी दो भी टॉपिक के बारे में शुद्ध भाषा में बोलें तो अगर हमें किसी दो टॉपिक का अध्ययन करना है तो हम उन दोनों में अंतर समझेंगे, मतलब डिफरेंस। और अगर डिफरेंस समझ में आ गया, डिफरेंस समझ में आ गया तो उसको समझना आसान हो जाता है। देखो कैसे समझो, इधर साइड में, इधर साइड में देखो, यहाँ दिख रहा है ना, इसमें बीच में एक लाइन खींचो, एक लाइन खींचो, भले ये, ये अलग अलग समुदाय के लोग हो गए ऐसे मान लो, क्योंकि आज के ज़माने में इतना विष फैलाया जा रहा है ये कि आप लोग को ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलो देखो, एल सी एम एंड इधर साइड में एच सी एफ। तो सबसे पहले आप अपने दिमाग की जो ढक्कन है ना उसको खोल लो और खोल के उसमें ये भर दो कि एलसीएम और एचसीएफ सदैव दो या दो से अधिक संख्याओं का होता है, किसी एक गिनती का एलसीएम या एचसीएफ नहीं होता है। कुछ ऐसे भी लड़के हैं जो वीडियो में बहुत बार कमेंट करते हैं, सर अठहत्तर का एलसीएम बता दो, अरे दो सौ अड़तालीस का एलसीएम बता दो। अरे गधों खच्चरों, ये एक नंबर में नहीं होता है, दो या दो से अधिक नंबर का होता है, समझ रहे हो ना। चलो अब आगे देखो, समझो आगे साइड में समझो भाई, शंकर लाल को इनको हाइड कर दो एकदम से, हाँ चलो। और जो भी फालतू कमेंट करें उनका कमेंट ध्यान से देखो आप और जल्दी जल्दी से उनको किनारे लगाते जाओ, आपका यही काम है। अब देखिए इधर समझिए, हम क्या कर रहे हैं, डिफरेंस समझ रहे हैं। आज के बाद ये नहीं कहना कभी कि मुझे एलसीएम नहीं आता है, बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट आएगा, बस समझना प्यार से। इधर नंबर हम ले ले रहे हैं, कौन कौन सा नंबर है समझो। नंबर जैसे हमने ले लिया, एकदम छोटे छोटे नंबर हैं, प्यारे प्यारे, अभी एकदम छोटे छोटे से हैं ये, फोर और एट। अब देखो दोनों में अंतर समझो, यहाँ समझो, फोर और एट का एलसीएम। देखो बच्चा, एलसीएम करने की दो तरीके होते हैं, एक होता भाग विधि, एक होता है गुणनखंड विधि। तो पहले आप मुझे ये बताओ कि कौन सा विधि किया जाए, जल्दी बताओ कौन सा विधि किया जाए। भैया आपको समझ में नहीं आ रहा, शंकर लाल को हाइड क्यों नहीं कर रहे हो? हाँ मिल नहीं रहा का आपको? मतलब हम आठ बार बताएं तब करेंगे, आप ध्यान दीजिए ना इन लोगों को, इसीलिए तो बैठे हैं, खोए रहते हैं खुद ही आप, काफी देर से डंडा किया है। देखो इधर फोर एट, फोर एट का, हाँ मैंने आपसे कहा कौन सी विधि से करें, तो आप लोग मुझे पता है कि दोनों चाहते हो, हाँ कुछ कहेंगे देखो भाई तुम बोल दो डिवीजन और हम बोल दे मल्टीपल, और ये कंफ्यूजन में हो जाएंगे, दोनों करवाएंगे। चलो ठीक है, हम दोनों करवाएंगे, दोनों करवाएंगे, लेकिन पहले एक विधि, पहले हम भाग विधि से करवा दे रहे हैं। अच्छा गुणनखंड कर लो, चलो ये फोर है और ये एट है। तो पिछली क्लास में हमने फैक्टर पढ़ा है, पढ़े हो ना, गुणनखंड पढ़े हो ना बच्चा लोग, फैक्टर पढ़े हो ना। फैक्टर नहीं बताऊंगा इस क्लास में, पिछली क्लास में पढ़ाया हूं, अगर नहीं देखे हो तो उसको देख लेना। स्क्रीन पे नीचे नंबर जा रहा है, मैसेज में धीरे धीरे खिसक रहा है, सबसे नीचे देखो, उस नंबर को लिख लो, अगर आपने नहीं देखा तो संपर्क करना। तो इनके फैक्टर टू और टू होंगे और इनके फैक्टर में एक और दो हो जाएगा शामिल, बस ये हो गए फैक्टर। एलसीएम में क्या करते हैं बच्चा, देखो मुझे पता है तुमको मालूम है, आता है, अभी ज्यादा न छटपटाओ, अभी थोड़ा देर में ठंडे हो जाओगे जब कुछ क्वेश्चन आगे बढ़ेगा। छोटा छोटा चीजें अगर आती हैं तो लोग काफी फड़फड़ाते हैं और फिर गिर जाते हैं धड़ाम से नीचे। धैर्य बना के रखो, सब्र रखो बच्चा। आओ देखो इधर, अपच नहीं होगी, हजम करेगो। चलो देखो पहले, ये दो इसमें भी है, इसमें भी है, हाँ एक नंबर कॉमन है, मतलब दो दोनों में है ना। और देखो ये दो भी दोनों में क्या है, कॉमन है। तो जो एलसीएम क्या कहता है कि जो नंबर दोनों में कॉमन है उनमें से, मतलब जोड़ा बना लो एक प्रकार से, पेयर, इसमें से एक यहाँ लिख दो, ये ठीक है, इसमें से भी एक यहाँ लिख दो, लेकिन ये कहता है वही सबका साथ, और आगे वाला वर्ड नहीं बोलेंगे क्योंकि लोग इस नाम पे अब गाली दे रहे हैं। सबका साथ मतलब जो इसे बच रहा अकेला ना उसको भी लिख लेंगे, ये ठीक। हाँ पहले अच्छा लगता था ये कुछ दिन पहले। अब इस तरह से इसका मल्टीपल कर लेंगे तो दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा। ये हो गया आपका गुणनखंड विधि से एलसीएम, ठीक है, मतलब फैक्टर, फैक्टर ही तो बोलेंगे, हम्म, मेथड से क्या है ये गुणनखंड हो गया। अब आगे देखो, ये तो आपका हो गया क्या, एलसीएम हो गया। दोनों में हम अंतर आपको समझा रहे हैं, एलसीएम और एचसीएफ में आखिर अंतर क्या होता है। पहले एक ही क्वेश्चन के बाद आप एकदम क्लियर से समझ जाओगे, लेकिन देखो तो पहले जो कमेंट के पीछे डंडा किए हैं उनसे निवेदन है बच्चा पढ़ाई पे भी ध्यान दे लो, जिंदगी में बहुत कुछ करना है। हाँ समझ रहे हो? आओ चलो, इसका भी वैसे ही करेंगे, सब कुछ वैसे ही करेंगे, बस थोड़ा सा प्रक्रिया बदलेगी। इसके भी फैक्टर वही आएंगे, ऐसा नहीं कि वहां वो दो दो था तो यहाँ दो और दस हो गया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। समझो यहाँ पे दो दो और दो। एचसीएफ में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो क्या होता है कि पहले तो जिसका पेयर बन रहा है उनको बना लो, मतलब जिनके जिनके जोड़ी बन रही है उनको बना लो, और जो कुंवारे बचेंगे उनको भी बाइकाट कर देना, अंदर एंट्री नहीं है उनकी। देखो कैसे ये इनके पेयर बन गए, कितने बने, दो जोड़ी बन गई। अब यहाँ पे लिख लो एचसीएफ, ये तो मैं लिख रहा हूँ थोड़ा शार्ट करके, बाकी यहाँ लिखना चाहिए H C F of four comma eight, ठीक है, सही यही है शुद्ध भाषा में, H C F of four comma eight equal, इसमें दोनों पेयर से एक दो लिखोगे, दूसरे वाले दोनों पेयर से एक दो लिखोगे। एलसीएम में क्या था, जो एक बेचारा अकेला बच रहा था ये तनहा सा, इसको भी साथ लिख लेते थे, लेकिन ये सब बड़े खतरनाक हैं, ये कहने नहीं तुम दूर ही रहो, उसको नहीं लिखेंगे, बस छोड़ देंगे उसको। अब इसका फाइनल में हो जाएगा फोर। अब आप समझो पहले मतलब, क्या मैंने सही लिखा है? हाँ मैंने सही लिखा है गलत? अब रुको मैं बताता हूँ, सिद्ध करके दिखाता हूँ। मैथमेटिक्स इसीलिए तो आसान होती क्योंकि इसमें बहुत ही चीजें सिद्ध की जा सकती हैं। अब देखो इधर समझो, अनुष्का शुक्ला जी गुड इवनिंग, बहुत जल्दी आई हैं आप काफी। चलिए।
फोर और एट ये हो गया। अब अंतर समझो, मतलब समझो। देखिए नंबर तो सेम थे दोनों में, इसमें भी फोर एट था, इसमें भी फोर एट था, इसका आंसर एट आया, इसका फोर आया। अब तुम लोग के दिमाग में ये होगा कि एलसीएम जो है वो भैया छोटकी गिनती होती है, एचसीएफ बड़की गिनती होती है। कुछ लोग कहेंगे एचसीएफ बड़की गिनती है, एलसीएम छोटकी गिनती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। पहले मतलब समझो। देखो ये जो है ये डिवाइजर है या मल्टीपल है, ठीक है। एट जो है क्या है, डिवाइजर है या मल्टीपल है, जबकि ये फोर जो है वो फैक्टर है। क्या है ये, फैक्टर है। किसका फैक्टर है? ये फोर और एट का फैक्टर है। अब इसको मोटा मोटा ऐसे समझ लो, इधर साइड में देखो, यहाँ पे भाई अनिल को भी हटा दो थोड़ा देर के लिए, तो थोड़ा ठंडा जाए वो भी हल्का सा, फिर आ जाए। हाँ अनिल चलो अब इधर समझो। देखिए अगर आपको मैथ नहीं आती है तो आपको ईमानदारी से देखना होगा, और जो चीजें आपको आती हैं उनको भी देखना होगा, सब्र बना के रखना होगा। ये नहीं कि मुझे ये तो आता है मैं इसको काहे देखूं, तभी समझ में आएगा, ऐसा मजा नहीं आएगी, ठीक ना। जो चीजें आपको आती हैं उसको भी समझना होगा। हो सकता है कुछ चीजें इसमें से आपको आ रही हो, लेकिन फिर भी आपको देखना पड़ेगा। हमने नंबर चुना था फोर और एट, हमें आपको समझाना है फुल मतलब कंप्लीट बेसिक कंसेप्ट, कैसे क्यों कब समझो। इनका जो एलसीएम आया था वो कितना आया था भाई साहब, आठ आया था। और इनका जो एचसीएफ आया था वो कहाँ आया था, आप लोगों ने देखा था, मैंने छुपाया नहीं था, कैमरे के सामने ही आया था, फोर आया था। अब दोनों का मतलब समझो, समझो और प्यार से देखो, ठीक है। देखो इधर, ये एलसीएम कितना आया था, एट आया था ना। इसका मतलब ये हुआ कि एट को आप इसके अंदर लिखोगे, ठीक है, एट को इसके अंदर लिखोगे और दोनों नंबर से बारी बारी भाग करोगे। ये देखो दोनों नंबर से बारी बारी भाग करोगे, फोर से भी और एट से भी, और कंप्लीटली डिवाइड होना चाहिए, तब एलसीएम सही माना जाता है। यही मतलब है एलसीएम का, ठीक है। और हाँ इधर साइड में देखो, एचसीएफ क्या का क्या मतलब है, एचसीएफ का क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि आप फोर से बार बार भाग करोगे। कुछ दिमाग में घुसा कि नहीं? इसमें एलसीएम इसके अंदर में रखा जा रहा है, इसमें एचसीएफ बाहर रखा जा रहा है, यानी एचसीएफ से भाग करके हमें उन दोनों नंबर को कंप्लीटली डिवाइड करना है, जबकि एलसीएम जो आएगा उसमें इन नंबरों से भाग करना होता है। यही अंतर होता है। जो सीरियसली समझ रहे हैं वो समझ गए होंगे, और जो ऐसे आए हैं धर्म निभाने के लिए वो निभा रहे हैं। चलो तो अब हम फोर से इसको भाग करेंगे तो आपको पता है कितनी बार जाएगा भैया ये।
फोर टू जा एट, देखो ये पूरा पूरा कट गया, जीरो आ गया, यानी ये क्या है, सही है। लेकिन ये इसी तरह से एट से भी कटना चाहिए, तो भाग दे लो, एट वन जा एट, जीरो, ये भी हो गया, कट गया, खत्म हो गया। हाँ बात समझ में आया ना? LCM HCF product of number, जी बिल्कुल सही कहा आपने, इंग्लिश तो मुझे नहीं आती भाई, हिंदी में ही बताता हूँ। चलो ये हो गया, समझ गए। अगर ये एलसीएम गलत होता, अगर ये गलत होता तो ये ऐसे भाग जाता ही नहीं, नहीं फिर इसमें कोई ना कोई अड़चन आ जाती और वो कंप्लीट नहीं होता ढंग से। समझ गए ना? मैं कुछ ज्यादा बोल रहा हूँ तेज क्या आज, क्योंकि मुझे लग रहा है वॉइस कभी कभी रेड क्रॉस हो जा रही। चलो ठीक है, थोड़ा धीरे बोलेंगे, काहे चिल्लाएंगे। चलो अब इनमें विभाग कर लो, फोर वन जा फोर, आ, ये क्योंकि पहला नंबर क्या था, फोर था, ये जीरो हो गया, और एट, ये एट है ना, इसको भी फोर से ही भाग करोगे। देखो कुछ समझ में आया ना? जल्दी से सभी बता दो यस, आया ना समझ में? समझ में आया ना? हाँ चलो भाई, जितने भी नए साथी जुड़े हैं उनसे निवेदन है चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें बच्चा, जिससे कि पढ़ सकें, और जितने भी पुराने मित्र हैं वो सभी इस सेशन को लाइक अवश्य करें। भाई आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है बाबू, इस सेशन को लाइक जरूर करो, ऐसे मजा नहीं आता फिर मैं क्यों पढ़ाऊं बताओ। अगर आप लोग पूरी तरह से सपोर्ट करो तो हम सोच रहे हैं इसी हफ्ते एक ऐसी क्लास चलाएं एक दिन, कम से कम छः घंटे की लाइव, मतलब सुबह दस बजे से चल जाए तो चार बजे तक, उठना नहीं, कोई भी खाना पानी लेके बैठना, राशन बांध के बैठना, ठीक रहेगा ना? अगर सभी रेडी हो तो बोलो यस। उस दिन पूरा मैथ कंप्लीट हो जाए, बेसिक वाला कंप्लीट हो जाए, बिल्कुल ये टेंशन ही खत्म हो जाए कि हाँ मुझे मैथ नहीं आती। लेकिन हाँ आप लोग अगर तैयार हो जाओ तब, मुझे पता है सब तैयार नहीं होंगे। रबिता कुमारी, प्रियंका, पीयूष, मृत्युंजय, हाँ मुझे पता है प्रियंका कुमारी को बड़ा काम है, मिस्टर प्रदीप। चलो तो ये तो था एकदम बेसिक बच्चों वाला जो मैंने आपको पढ़ाया और आपने देखा, कुछ लोगों ने प्यार से देखा, कुछ लोग अंदर अंदर गरिया रहे थे कितना छोटा काहे बता रहे हैं। तो चलो ठीक है, अपनी अपनी हाँ सोच है, कोई अच्छा सोच सकता है, कोई बुरा सोचता है। हाँ चलो आगे बढ़े फिर। सभी रेडी हो ना? पाँच घंटा के लिए, छह घंटा के लिए रेडी हो कि नहीं? Pratibha Kesarwani, no sir, night में चला दीजिए, डे में नहीं। मतलब हम शैतान वैतान दिख रहे हैं का? हमारे खोपड़ी पे शैतान लिखा है, हम रात में चला दे, पूरा रात लाइव पढ़ाएं? हाँ रात में तो ऐसे सब सोते रहते हैं। हाँ संडे वनडे को ही करेंगे, वैसे दिन में नहीं करेंगे, मुझे पता है। अरे मुझे भी तो काम रहता ना यार। चलो इधर आगे बढ़ते हैं, समझो इधर।
अब हम आप लोगों को एक छोटा सा क्वेश्चन देंगे, प्यारा सा, आप लोग बताना, जब चलाएंगे बताएंगे पहले से, एक आध हफ्ता पहले से बता देंगे, तीन चार दिन पहले से। चलो कोशिश तो यही है कि एक दिन हो जाए छः घंटे की, ट्राई करते हैं, फिर बारह घंटे की चलाएंगे पूरा रात वाली। आप लोग लेकिन साथ देना भाई, क्योंकि आसान नहीं होता इतनी बड़ी क्लास। तो अब हम सबसे पहले केवल और केवल एलसीएम पढ़ेंगे, अंतर तो मैंने बता दिया। क्वेश्चन है एकदम छोटा सा है, प्यारा सा, ट्वेल्व और थर्टी टू का एलसीएम। जल्दी से आप सभी में से कोई बताए कितना आएगा। चलो जल्दी करो, कितना आएगा, एक बार कोशिश करके देख लो बच्चे, कितना आएगा भाई। क्या हुआ, जल्दी करो सभी। मैंने एक क्वेश्चन पूछा है, इधर साइड में हट जाता हूँ। चलो दिख रहा है ना सबको? हम्म, अच्छे से दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं ना? आ, देखो यार, बोलते बोलते कभी कभी मतलब गला भी सूख जाता है, क्योंकि लोग तो लाइव देखते हो दिन में सिर्फ एक ही बार, और बाकी मैं चिल्लाता हूँ दिन में कई बार। हाँ भाई देखो, बेइज्जती ना करो, ठीक है, बात समझो, नहीं तो ज़्यादा बेइज्जती करोगे तो फिर अभी गड़बड़ हो जाएगा। चलो सभी जितने भी साथी जुड़े हैं वो क्लास को लाइक जरूर करें, जल्दी करें, देर ना करें। मैंने एक आंसर पूछा था लेकिन ये गधे अभी तक उत्तर नहीं बताया भाई। हाँ कुछ तो नाराज हो रहे हैं बहुत तेज से, क्या ये गधे वधे बोल रहे हैं हमें। हम्म एसल्ट बेस्ट गेमिंग, बच्चा तुम्हारी सारी स्पेलिंग तो मुझे गलत लग रही है हमारी इंग्लिश के according. Deepak Kumar, Piyush Kumar, J P Y Yadav, Kishore power, power है भाई, पवार लिखा है यार, देखो मुझे यही तो कहा ना कि इंग्लिश नहीं आती। चलो देखो इधर साइड में समझो, हमें क्या करना है, इनका एलसीएम करना है। दोनों मेथड में बताऊंगा, एक गुणनखंड विधि, एक भाग विधि। समझना, देखना और प्यार से देखना। देखो गुणनखंड विधि इधर साइड में, गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि में क्या करते हैं, दोनों नंबर को अलग अलग ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिख करके इनके गुणनखंड करते हैं, मतलब फैक्टर निकालते हैं। मैं एक बार आवाज देख लूं कैसे आ रही, फिर आगे बढ़ते हैं। गुणनखंड विधि इधर साइड में, गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि में क्या करते हैं, दोनों नंबर को अलग अलग ऐसे लिखते हैं। अनुष्का शुक्ला जी, मैंने आपको गधा नहीं कहा, क्योंकि मैं सबसे बड़ा गधा तो खुद ही हूँ, तो मैं आप लोगों को काहे बोलूंगा। आप खुश हो ना, आप लोगों को नहीं कहा, मैं खुद गधा हूँ और तुम लोग गधे से पढ़ रहे हो। अब तुम लोग क्या हो खुद डिसाइड कर लो। चलो आगे चलो, देखो इधर।
ये इनके क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे। अब समझो, ये दो दूना चार तिया बारह, इसके फैक्टर करोगे दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और दूना बत्तीस। अब क्या होगा, आप लोग अगले स्टेप में क्या करोगे, अभी अभी मैंने बताया था, बहुत सारी चीजें तो मैंने बता दिया था, इधर समझो। अब हम यहाँ नीचे लिखेंगे LCM of twelve comma thirty two, या फिर हिंदी में लिखोगे तो कुछ अलग नहीं लिखोगे, बारह कामा बत्तीस का लासा बराबर या एलसीएम बराबर, ऐसे लिखोगे, ठीक है। चलो देखो आगे क्या करोगे, आ, नीचे दिख रहा है, मुझे लग रहा है नहीं दिख रहा है इसके नीचे, अब इसके नीचे लिखने का मतलब है गड़बड़ हो जाएगा, चलो जाने दो, इधर कर देता हूँ। समझो LCM of twelve comma thirty two. इसके बाद हम एक काम करते हैं, पता है क्या करते हैं, यहीं से समझो, नीचे से इनके पेयर बनाते हैं और मिलाते हैं कि ऊपर नीचे में कितने कितने नंबर एक में मिल रहे हैं, ठीक है। देखो ये वन पेयर बन गया ना, एक जोड़ा बन गया। अब आगे देखो इधर साइड में समझो, किरण मौर्य आपका कमेंट आ रहा है, आप काहे को परेशान है, हाँ ब्लॉक तो नहीं किया गया आपको। चलो दो पेयर बन रहा है। अच्छा एक बात बताओ, क्या इसमें कोई और भी पेयर बन रहा है? देखो दो इसमें भी था, इसमें भी था, इसमें भी था, इसमें भी था। कहने का मतलब दोनों के गुणनखंड में वो नंबर होना चाहिए, बस इतना ही करना है, ठीक है। अब तीन देखो है इसमें क्या, नीचे वाले में कहीं तीन है क्या? नहीं है ना, हाँ नहीं है ना, इसमें कहीं नहीं है। अब क्या करेंगे हम, जो पेयर आया है ना, दो पेयर बनाए, उसमें से एक एक नंबर लिखेंगे, दूसरे वाले से भी एक नंबर लिखेंगे। उसके बाद क्या करते हैं आप जानते हो, उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद अब देखो ये भैया इनकी तो जोड़ी बन गई, अब कुंवारे कितने बचे हैं उनको देखो कितने हैं, हाँ इनकी संख्या ज्यादा होगी है ना, वैसे भी नौकरी मिल नहीं रही इन लोग को भी, ये लोग भी परेशान है। चलो देखो इधर साइड में समझो भाई, परमानेंट किसी को ब्लॉक ना करो, किरण मौर्य को भी ब्लॉक कर दिया। देखिए ये लोग जो शिकायत कर रहे हैं, आ, केवल आप लोग हाइड किया करिए पाँच मिनट के लिए, ठीक है, किसी को एकदम से हाइड मत, मतलब ब्लॉक मत किया करिए, क्योंकि बच्चे हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। वो भले गड़बड़ कर रहे हैं लेकिन हाँ उनको एक बार वार्निंग दे दो हाइड करके फाइव मिनट के लिए। चलो अब आगे देखो समझो, आगे देखो समझो, ये बन गया। अब थ्री देखो अकेला बच रहा है, ये टू बच रहा है, टू बच रहा है, टू बच रहा है, जितने भी बच रहे हैं ये सब उसी में आ जाएंगे पीछे, समझ गए ना। जैसे ये थ्री, और ये फिर तीन बार दो दो है ना, तो एक आ, नहीं दिख रहा है, उसके ऊपर ओवर जा रहा है मुझे लग रहा है, जाने दो ठीक है। एक बार दो दिख रहा है ना, हाँ दिख रहा है, दो और तीन, बस हो गया। कितना आएगा, कोई फाइनल करके बताएगा कि नहीं? हाँ कोई फाइनल करके बताएगा कि नहीं? आप पाँच मिनट के लिए हाइड किया करिए, एकदम से मत किया करिए ना। ये अभी एटीट्यूड बॉय को क्या किए परमानेंटली। अब देखो समझो, दो दूना चार तिया बारह और बारह दूना चौबीस दूना अड़तालीस दूना छियानबे, नाइन्टी सिक्स आएगा ना। बिल्कुल सही कहा आपने, सबका मल्टीपल कर लेना भैया, गुणा कर लेना है, नाइन्टी सिक्स आएगा। समझ में आया ना सभी को, कैसे कैसे क्या क्या करना था आप सभी समझ गए मुझे लग रहा है। ब्रजेश राजपूत जी बहुत अच्छे, उमंग मिश्रा, प्रतिभा केसरवानी, अनुष्का शुक्ला, किरण मौर्य, अजय एपी, पीयूष, विनय कुमार। विनय कुमार जी आप मुझे ये बताइए, आप वही विनय कुमार हैं रीजनिंग वाले गुरुजी? अगर हाँ तो जल्दी से वाई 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 लिखो तीन बार, एक कोड है आपके लिए, ठीक। मिस्टर विनय कुमार आप रीजनिंग वाले गुरुजी हैं मुझे लग रहा है, जहां तक पूरा उम्मीद तो यही लग रही है। जल्दी बताइए, आगे बढ़ते हैं। आप लोग इसको लिख लो भैया और सेशन को लाइक जरूर करो। मैं मिटाने चल रहा हूँ, मैं इसको मिटाने चल रहा हूँ इधर साइड में। अब चलो अगले सवाल का जवाब देना, अगले सवाल का जवाब देना, एकदम छोटा सा है, नन्हा सा। नहीं है, चलो ठीक है, कुछ कंफ्यूजन थी मुझे। फोर्टी एट कामा नाइन्टी सिक्स, इसका एलसीएम करके बताओ कोई तो, जल्दी करो भाई, एनीवन कोई भी इसका एलसीएम करके बताओ। देखो जिनको मैथ नहीं आती ये सिर्फ उनके लिए क्लास है, जिनको आती है वो लोग आकर के थोड़ा उटक पटक करके चले जाते हैं। लेकिन याद रखें ना, जिनको नहीं आती ना उनका शराब तुम्हें बहुत तेज से लगेगा अगर उनकी क्लास में डिस्टर्ब करोगे, क्योंकि वो अंदर से खुद ही फ्रस्ट्रेटेड है पहले से, और उनकी बोली ना गोली जैसे लगेगी। याद रखना, इसलिए क्लास में डिस्टर्ब ना किया करो। अगर आती है तो ठीक है, कुछ और काम करो, काय डंडा कियो यहाँ आके, समझ रहे हो ना। चलो जितने भी साथी जुड़े हैं सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ये बिल्कुल फ्री क्लास होती है यूट्यूब पे, सब्सक्राइब करना ना भूलें। एवरीडे रात के नौ बजे से चलती क्लास, ठीक है। संध्या मिश्रा जी आपका नाम नहीं लेते हैं, संध्या जी देखिए वैसे तो हम नाम किसी का नहीं लेते हैं, बात समझ में आई ना। हाँ लेकिन जो उत्तर बताते हैं पहले उनका नाम मुझे मजबूरी में बुलाना पड़ता है, बस यही बात है।
आप लोग जुड़े रहो, सबका नाम बोलेंगे, सभी खुश रहोगे। बस चलो कुछ काम भी कर लिया करो ना, नाम के पीछे काहे पड़े हो इतना। फातिमा जी कह रही हैं कि तरीका बहुत अच्छा है समझाने का, घर के सभी फोन से लाइक कर दी हूँ। फातिमा जी आपको ढेर सारा थैंक यू, इतना थैंक यू, इतना मतलब दोनों हाथ नहीं दिख रहा है क्या, ये इतना। चलो इधर अब देखो 48 और 96, इनके फैक्टर करो अलग अलग सभी के, हाँ अलग अलग सभी के फैक्टर कर लो और फैक्टर करने के बाद फटाफट आगे बढ़ो। इसको मिटा दूं इधर साइड में, इसका आंसर कोई बताएगा क्या? जेपी भाई बोल रहे हैं 96, दिनेश इसका भी छियानवे आएगा का? मैंने एलसीएम पूछा है भाई साहब, एलसीएम, एलसीएम मैंने पूछा है, इसका कितना आएगा? अरे इसका कितना आएगा नए वाले का? चंदन कुमार बच्चा तुम हाथी काहे भेज रहे हो? हाँ हाथी मेरे साथी सुने हो कि नहीं? फिर सब छियानवे बता रहे हैं। हाँ देखो इधर two into two into two into two, ये काहे की लिख रहे हैं हम? अरे इसका फैक्टर कर रहे हैं गधो, 48 का, दो दूना चार दूना आठ, आठ दूना सोलह और सोलह तीन अड़तालीस। देखो जो भी बोलते हैं ना आप लोगों को बड़े प्यार से बोलते हैं, और इसको दिल पे मत लिया करो यार, मुझे तो गधा बोल दिया मैं नहीं देखूंगा, इसलिए बोलते हैं कि तुम बोर ना हो। और सबको बोल रहे हैं, इसमें स्पेशली नाम भी ले लें का किसको बोले हैं, देखो इसलिए नाम नहीं लेते किसी का। चलो भाई आ, आगे बढ़े, सब कुछ ठीक चल रहा है ना? साहिल raj आ गए बच्चा तुम, ठीक है चलो। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तिया अड़तालीस, सही है ना? मैंने सही लिखा कि नहीं? इसमें कोई दिक्कत भाई नहीं ना? चलो फिर इसका कर लो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, हमें लग रहा है गड़बड़ा जाएगा इसके बाद। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, और फिर निकाल दें क्या इसका एलसीएम, मतलब गुणनखंड कर दें क्या? अड़तालीस दूना तो छियानबे होता है ना, हाँ ठीक है। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और सोलह तिया अड़तालीस, यही तो होता है ना, अड़तालीस दूना छियानबे होता है। इसका मतलब ये होगा सोलह दूना बत्तीस तिया ही, तीन दूना छह, तीन त्रिका नौ, ठीक है। ये क्या हो गया, इसका फैक्टर हो गया। अब देखो यहाँ पे समझो, समझो लेकिन प्यार से समझो भाई। सोनू कुमार बच्चा पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू, पढ़ाई पे ध्यान दो राजा। हाँ देखो इधर।
समझो ये हो गया कंप्लीट। हमें क्या करना था, हमें निकालना था LCM, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, लघुत्तम समापवर्त। सामने से हट जा रहा हूं, बोर्ड देख लो थोड़ा, हमारी शक्ल भी देख लिया करो बीच बीच में। हाँ चलो, तो अब क्या होगा, इनके पेयर बनाओ भाई, जोड़ी बनाओ इनकी, पंडित बुला लाओ और इनकी जोड़ी बनाओ। कितने लोगों की जोड़ी बन रही देखो यहाँ पे, है कोई पंडित वंडित इसमें कि नहीं? चलो बन गई ना। अब देखो समझो, देखो इधर समझो, समझो समझो अच्छे से समझो। कितने पेयर बने हैं, एक दो तीन चार। अरे गधों एक ठी और बन रहा है ये पांचवा। इतने पेयर बन गए ना, सबसे एक एक पकड़ लो, इसमें से एक दो, इसमें से एक दो, इसमें से एक दो और इसमें से भी एक दो, यानी ये चार तो दो वाला आ गया, एक ठी इसका भी बना है, ये भी आ गया बेचारा। देखो सबकी तो जोड़ी बन गई इतने लोगों की, ये बेचारा मायूस अकेला इसी बीच में लटका है, ये कह रहा मेरी तो जोड़ी नहीं बन रही। तो एलसीएम में क्या करते हैं, जो बच जाता है लास्ट में उसको भी लिख लेते हैं, ठीक है, जो बच जाता है उसको भी लिख लेते हैं। ये बस हो गया, चार्ज में लगाइए। चल आगे बढ़े, आप समझो, आगे समझो, मतलब समझो, सबका मल्टीपल कर लो, कितना आएगा भाई साहब? सतबीर जी बताइए कितना आएगा? हाँ चलो आगे देखो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, और बत्तीस दिया ही तो वही आ जाएगा यार, तीन दूना छह, तीन तीन का नौ, नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। कितना आ जाएगा? नाइन्टी सिक्स। इधर दिख रहा है ना? हाँ इधर दिख रहा है ना? बात समझ में आई ना? चलो ठीक है, किसी को कोई डाउट है तो बता दो, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। छाप लिए भाई, जितने भी साथी हमारे नए जुड़े हैं चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, ये आपकी जिम्मेदारी है बाबू, जिससे कि बिल्कुल फ्री पढ़ सको घर बैठे। जल्दी करो, देर ना करो, ठीक है। देखो लाइट थोड़ा डिसमिस हो रही थी, आ, कुछ मुसीबतें आ गई थी उसमें, मतलब सब समझ रहे हो तुम, अब ना बताएंगे ज्यादा मतलब। चलो भाई, जिनको भी डंडा ही करना है एकदम से, कसम खा के आए कि पढ़ाने नहीं देंगे, उनका नाम हम कतई नहीं बोलेंगे, उनको देखेंगे ही नहीं, मान लो कि वो अपनी खोपड़ी पीट रहे हैं, पागल हैं, हंड्रेड परसेंट पागल घोषित हो गए वो। चलो नाइन्टी सिक्स आएगा, आप लोग लिख लिए। अच्छा एक काम करते हैं हम लोग, ये तो हो गया गुणनखंड विधि ना, कौन सी विधि है ये? गुणनखंड विधि। आज हम एचसीएफ के बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे, एलसीएम के बारे में ही बात करेंगे। अब हम इसकी भाग विधि भी बता दें क्या?
क्या कह रहे हो, भाग विधि बताएं? हाँ भाग विधि बताएंगे, लेकिन दूसरा नंबर से, नया नंबर से। इधर साइड में समझो, देखो अलग तरीके से समझाएंगे या भाग विधि, बस आप प्यार से देखना और ईमानदारी से देखना। एक बात समझ लो, अगर मैथ नहीं आती तो आएगी यार, बहुत कठिन नहीं, बहुत आसान है मैथ। इसलिए नहीं आती क्योंकि आपका ध्यान जो है सौ परसेंट इस पे नहीं केंद्रित हो पाता है और आपका दिमाग कहीं ना कहीं और भी घूमता रहता है साथ साथ में। कुछ लोग हैं वीडियो तो देख रहे हैं, पढ़ तो रहे हैं, ऊपर से मैसेज भी आ रहा है, क्लिंग क्लिंग चैटिंग भी करे जा रहे हैं। तुम्हारा आधा से ज़्यादा सब दिमाग तो उधर है, क्या पढ़ोगे? हाँ, कुछ लोग हैं पढ़ तो इधर रहे हैं, मोबाइल में देख भले रहे हैं, घर में टीवी भी चल रही, एक आध बार उधरों देख लेते हैं क्या हो रहा है। हाँ, कुछ लोग हैं जहाँ पूरी फैमिली बैठी है, बातचीत हो रही, पंचायत हो रही, वहीं बैठे हैं, क्या पढ़ोगे? और भी ढेर सारी चीजें आपके ऊपर अलग से लागू हो सकती हैं। तो अगर आप भी ऐसी जगह पे हो तो आप जाओ बाहर कहीं बैठ जाओ, अकेले कोने में छुप जाओ, लेकिन एक जगह एकांत जगह पे बैठो जहाँ पे कोई प्रकार का डिस्टर्बेंस ना हो, तभी समझ में आएगा। समझ गए कि नहीं? अब चलो इधर साइड में देखो, हाँ अब ये नंबर है सिक्स जीरो सिक्सटी और ये है वन फोर्टी फोर। इसका हमें भाग विधि से क्या करना है, एलसीएम करना है, ठीक है, एलसीएम करना है। समझो इधर साइड में कौन सा विधि, भाग विधि। चलो भाग विधि में कैसे करते हैं आपको पता है। इसके लिए हम लोग एक बड़ा सा ऐसे बनाते हैं और उसी में सबको लाके भर देते हैं, ठीक है। देखो कैसे, ये ये भाग विधि है। अभी तक तो आप गुणनखंड विधि देख रहे थे, मैंने गुणनखंड विधि में कई करवा दिए। आ, भाई गड़बड़ हो गया ये ये देखो सिक्स जीरो सिक्सटी और वन फोर्टी फोर, इनके जो फैक्टर हैं वो थोड़े से और आपको अच्छे से आने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इसी में फैक्टर भी निकलता है, बाद में जोड़ा वोड़ा नहीं बनता है, सब एक के बार में हो जाता है। मैं कमेंट देखूंगा ना तो ये पागल कर देंगे। चलो दो से काटोगे तीस आएगा, आप सबको पता होना चाहिए कि वो कितना आएगा। अगर दो से भाग करोगे साठ में तो तीस आएगा, दो से भाग करोगे एक सौ चौवालीस में तो बहत्तर आएगा, और दो से भाग करोगे तीस में तो पंद्रह आएगा, दो से भाग करोगे बहत्तर में तो छत्तीस आएगा। कुछ लोग कहेंगे दो से काहे कर रहे हैं, कोई बताया था का इनको दो से करने के लिए? देखो ऐसे ही कर रहे हैं। चलो मतलब सबसे पहले देखो, आ, अगर हमें कंपटीशन के लिए एलसीएम निकालना है तो इसका दूसरा तरीका है। उसका तरीका ये है कि कितनी भी बड़ी नंबर क्यों ना हो, अगर उससे रिलेटेड कोई नंबर उसमें नहीं है बीच में तो हम उसको फैक्टर नहीं करते, डायरेक्ट गुणा कर देते हैं। लेकिन हम सिखा रहे हैं बेसिक, इसलिए हम इसको थोड़ा बड़ा करेंगे, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए। प्रतिभा केसरवानी बोल रही सात सौ बीस आएगा, रविशंकर भी बोल रहे हैं भाई, लखविंदर सिंह जी कमेंट आपका आ रहा है, अनीसा सिंह, नितेश सिंह और कौन, किरण मौर्य, ठीक है।
अभी ये दो से और भी कटेगा तो ये पंद्रह नहीं कटेगा तो इसको ऐसे लिख देंगे। देखो दो का भाग पंद्रह में पूरा पूरा नहीं जाएगा तो इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसको ऐसे लिख देंगे। उसके बाद ऊपर जो छत्तीस है, दो से भाग करोगे छत्तीस में अठारह आएगा, आप सबको पता है। ये हमारा अठारह थोड़ा अच्छा नहीं बना है, ये गंदा लग रहा है। आपकी बात मुझे लग रहा है काफी मोटा तगड़ा बन गया। हाँ चलो ठीक है, समझ में आ रहा ना भाई, बुझा रहा है ना? देखो जिनके नींद ऊंद लग रही होगी ना, लाल लाल मिर्चा रखे रहा करो साथ में, समझ रहे हो ना, वो तीखा वाला। जब ज्यादा नींद आए ना तो गुस्से में उसको खूब तेज से एक बार गटक जाया करो कट के, अरे मतलब पूरा नहीं थोड़ा सा, और फिर देखो तुम्हें कुछ ना कुछ अंदर से होगा, फिर नींद भाग जाएगी कुछ देर के लिए। और अगर तब भी नहीं जा रही ना, उस पर हल्का सा जहाँ काट के ना हाथ में लगा के ऐसे आंख रगड़ लेना बस, फिर पाँच मिनट के लिए वैसे ही शांत हो जाओगे, और फिर जाके पानी से मुंह धुलाना। समझ गए ना, नींद नहीं आएगी, सबसे अच्छा तरीका है। चलो देखो इधर, अब दो से इसको काटोगे पंद्रह और दो नवा अठारह। हाँ आंख में मत भर लेना कि फोड़ डालो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम आंख ही खत्म कर दो, नहीं मैं हल्का सा बोल रहा हूँ। तीन पचे पंद्रह और तीन त्रिका नौ। अब देखो नीचे जो नंबर बच रहे ना, इनका तो अब कोई फैक्टर होगा नहीं, ये कटे पिटेंगे नहीं। फिर क्या करोगे इनको भैया, ये तीन एक हो जाएगा और ये पाँच, नीचे इसके मुझे लग रहा है अब नहीं दिख रहा है ना, इसके नीचे नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो पाँच है ये भी इसी में आ जाएगा, बस इतना मान लो। यहाँ पे लिखेंगे, देखो यहाँ दिख रहा है ना, आप यहाँ लिखोगे एलसीएम बराबर, देखो एक दो तीन चार बार दो है, चार बार दो है, ठीक, और तीन कितनी बार है, दो बार है, और एक पाँच जो है ये भी इसी में उतर जाएगा, याद रखना, क्योंकि अकेले बच रहा लास्ट में, सबका मल्टीपल करना है। कोई कर पाएगा सबका गुणा कि नहीं? चंदन कुमार आ रहा समझ में? पाँच होगा सर पंद्रह की जगह, तो भैया पाँच ही तो लिखा हूँ बबुआ। ये दो से इसको किया, देखो दो से तो पाँच नहीं आएगा ना, तीन से काटेंगे तब पाँच आएगा। ये मैंने पाँच लिखा है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे तो मैंने पाँच लिखा है ना भाई। ब्रजेश जी आ रहा समझ में? वो चीज़ तो मैंने लिखा ही है ना, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना। अब देखो इधर साइड में समझो आगे, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, और सबका गुणा करो फटाफट, ये अड़तालीस हो गया और ये तीन का पांच में कर लो पंद्रह। मैंने दो पार्ट में इसलिए किया क्योंकि एक पार्ट में काफी बड़ा हो जा रहा था, एक बार में ये काफी बड़ा हो जा रहा था, इसलिए मैंने इसको क्या किया, दो पार्ट में कर लिया। हाँ।
समझ में आया ना? अब देखो इधर साइड में पंद्रह अट्ठे, हम सबको पता है कि पंद्रह का पहाड़ा कुछ लोगों को नहीं आता है भाई। पंद्रह अट्ठे कितना होगा? पंद्रह पच्चे पचहत्तर, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है ना। पूरा कर लो, आठ पंचे चालीस, आठ एक आठ चार बारह, एक सौ बीस का जीरो हासिल आया कितना? बारह, और पंद्रह चौका साठ, और साठ में बारह जोड़ दो बहत्तर, तो बच्चवा हो बाबू हो सात सौ बीस आएगा। कितना आएगा? सात सौ बीस आएगा। लिख लीजिए, छाप लीजिए फटाफट, ये हो गया। मैं सामने से हट जाता हूँ, इधर साइड में छुप जाता हूँ, आप लोग लिख लो। चलो जल्दी करो भाई। हरिओम जी आ रहा समझ में? राजशेखर, रविशंकर, पूजा, ईमान, अंशिका सिंह, चंदन कुमार, ब्रजेश, सभी को आ रहा समझ में? कोई समस्या तो नहीं हो रही ना? हम दिख रहे हैं ना अच्छे से? चलो काफी जगह हो गई अब दौड़ने घूमने के लिए। आ, पहले जब फोन से क्लास होता था ना तो ये खोपड़ी पे कैमरा लगा रहता था, दिमाग खराब हो जाता था, मतलब तुम हिल भी ना सको ऐसी जगह पे। हाँ, चलो फिर आगे बढ़े। हम्म, किसी को कोई समस्या नहीं ना? चलो लिख लो फटाफट। जेपी भाई, अंकित सिंह, आता होगा, आता होगा मतलब क्या बोल रहे हो भाई? लिख ले, लिख ले, लिख ले मतलब लिख लिए। देखो कभी मैं बोलने वाला कुछ और होता हूँ, निकल कुछ और जाता है और फिर बात बनानी पड़ जाती है। समझ गए ना? चलो मिटाते हैं। कुछ लोग गरिया रहे हैं मन मन, अंदर अंदर गरिया रहे हैं कि इतना टाइम वेस्ट कर रहा है, आगे नहीं बढ़ रहा है, गधा कहीं का। चलो देखो इधर अगला क्वेश्चन अब ऐसे नहीं होगा हलवा हलवा, अब कुछ बड़े बड़े होंगे, ठीक है। कुछ लोग सोच रहे हैं कि ऐसे हम यही पढ़ाएंगे रात भर, नहीं। चलो लिखो तो 1920 और 1180, इसका जो बता देगा ना उसको तुरंत सरप्राइज मिलेगा, कैश मिलेगा, नगद मिलेगा, लेकिन सबसे पहले जो बताएगा। चलो जल्दी से रेडी हो जाओ फटाफट, अब थोड़ा सा कठिन हो जाएगा आपके लिए। ये लो, ये लो, अभी तक बहुत मजा लिए हो अठारह बीस का कर करके। चलो जल्दी करो, इसका कौन बताएगा सबसे पहले? बॉटल दिख रहा है का? ये लो, ठीक है यार, जगह नहीं उधर साइड भाई, उसको और किनारे करने का, नीचे गिर जाएगा, इसलिए मैं उससे किनारे नहीं कर सकता और ज्यादा। और आपको पता है कि पानी गायब हो जाएगा तो मैं चिल्लाऊंगा कैसे? और मुझे आदेश भी मिला था ऊपर से ये पानी पीने के लिए, मतलब जान रहे हो, ऊपर से कॉल आई थी। चलो अब तुम कुछ लोग तो समझ रहे होंगे, कुछ लोग कुछ और ही समझ रहे होंगे, जैसे भी समझ लो। चलो कितना आएगा इसका आंसर? अंकित गौतम बच्चा तुम जाग रहे हो का? हाँ अब बस करो भाई, बस करो अंकित जी।
हो गया ना, आप लिए। चलो नीतू कुमारी, इसका 720 कहाँ आएगा गधों? हम्म, इसका तो 720 नहीं आएगा। ये जितना भी 720 बता रहे हैं ना सब एकदम खच्चर टाइप के हैं। देखो इधर साइड समझो, इसका जो एलसीएम आएगा, अगर तुम कह रहे हो 720 आएगा ना, पहली बात तो ये अपने दिमाग में बसा लो, दोनों नंबर का एलसीएम निकालना है ना, किन्हीं भी दो संख्या का एलसीएम उन दोनों संख्याओं में से, उन दोनों संख्याओं में से किसी न किसी एक संख्या से बड़ा अवश्य होता है, उससे छोटा नहीं हो सकता है, कभी भी हो ही नहीं सकता है, उससे छोटा कभी नहीं हो सकता। शिवांश श्रीवास्तव, बच्चा तुम जाग रहे हो कि सो रहे हो? चलो देखो मैं बताता हूँ। चलो देखो इधर साइड में, इधर साइड में दिख रहा है ऊपर तक ना, चलो समझो ठीक है। इधर साइड में देखो, हम जान लिए तुम कितनी पानी में हो, केवल चिल्ला रहे थे बस। ब्रजेश ब्रजेश राजपूत मतलब गुरु का आशीर्वाद। भाई गुरु का आशीर्वाद जी, जब आपको गुरु का आशीर्वाद मिल ही गया तो कहाँ से गलत होने वाला है। आपने काफी अच्छी कोशिश किया, ठीक है। डीडी फ्री डिश ये लिख रहे हैं, कुछ समझ रानी। बेटा तुम पहले तो लिखना सीख लो, हाँ रानी राजा बोलोगे तो गड़बड़ है, यहाँ पे पढ़ाई हो रही है। चलो 1920 1180 इनके फैक्टर करेंगे एक एक नंबर के हम सीरियल बाय सीरियल। अब देखो इधर साइड समझो, बुक नहीं जाओ तुम लोग, अब फिर मैं क्या कहूँ। चलो दो से काटोगे दो नौ अठारह, और भाई ये काफी भारी यार, दर्द भी करने लगता है कान पे, इसको मैं कल से नहीं लगाऊंगा। ये लो, चलो ठीक है, नीचे से भी आवाज आएगी, जरूरी नहीं कि इसको कान पे रखे रहूं। दो नौ अठारह और ये दो छंग बारह, जीरो, दो पंचे दस और दो नौ अठारह। ऐसे ऐसे इनके फैक्टर करने हैं लगातार सीरियल बाय सीरियल। सभी बच्चे फटाफट कर लो जल्दी से, हाँ चलो फटाफट। अब दो से काटोगे दो चौक आठ, दो अठे सोलह। यार देख रहे हो अच्छा नहीं बन रहा ये, ये आठ मुझसे नहीं बनता सही से, पता नहीं इसकी कौन सी दुश्मनी है हमसे। दो चौक आठ, दो अठे सोलह, मतलब चार सौ अस्सी आएगा क्या? ठीक है, इसको भी काटोगे और छोटा करोगे, दो दूना चार और ये हो जाएगा दो नौ अठारह, दो पंचे दस। देखो भैया यहाँ तक तो सब ठीक ठाक था, इसके आगे जो आगे जा रहा है ना ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा, आप समझते चलो फटाफट। संध्या मिश्रा जी सही है आपका, बिल्कुल सही है भाई। रविशंकर आपका भी सही है। और ये प्रतिभा केसरवानी जी आपका गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत है केसरवानी जी आपका।
दो दूना चार, दो चौक आठ, ज़ीरो ना, दो सौ चालीस आया। इसके आगे बढ़ेंगे एक सौ बीस आएगा, और ये नहीं कटेगा अब, ये नहीं कटेगा तो इसको ऐसे लिख देंगे बिना किसी चेंजिंग के, ये एक सौ बीस और ये दो सौ पंचानवे ऐसे उतारते जाएंगे। दिख तो रहा है ना, ये दो से कटेगा साठ। देखो इसको हम आपको बेसिक सिखा रहे हैं इसलिए बार बार उतार रहे हैं, नहीं तो हमें यहीं से नहीं काटना था। कहाँ से? ये जब दो से कटा था चार सौ अस्सी आ गया था ना, ये दो से फिर नहीं कट रहा था, तो हमें इसको यहीं पे छोड़ देना था, मतलब डायरेक्ट गुणा कर लेना था, उत्तर आ जाता। लेकिन हमें बेसिक सिखाना आपको, इसलिए इसको हम तब तक काटेंगे जब तक कि फाइनल उत्तर ना आ जाए। वही जो आप सुनते आए हो ना कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, तो इसको तोड़ो जब तक टूटे। ये टू नाइन फाइव नीचे दिख रहा है, इसके नीचे नहीं दिखेगा। अब अब इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, वहां से जब नीचे नहीं दिख रहा है। ये साठ आया है और दो सौ पंचानवे, इसको यहाँ ले आओ। चल भाई आगे बढ़ जा। दो से काटा तो तीस आया और ये टू नाइन फाइव ऐसे लिख देंगे, थोड़ा छोटा लिखूंगा अब मैं। दो से काटूंगा तो पंद्रह और टू नाइन फाइव, फिर ये तीन से कटेगा, काफ़ी लंबा जा रहा है यार ये, तीन पचे पंद्रह और टू नाइन फाइव, फिर ये पाँच से कटेगा, पाँच एक कम पाँच। अब यहाँ पे ध्यान देना बच्चा, बहुत ही प्यार से देखना, ये फाइव से काटोगे तो ये भी कट जाएगा, पचम पच्चीस और पाँच नौ पैंतालीस, लेकिन ये फिफ्टी नाइन ना ये बड़ा खतरनाक आ जाएगा, फिफ्टी नाइन बड़ा ही खतरनाक आ जाएगा। कितना? फिफ्टी नाइन किसी से नहीं कटेगा, पहले ये बताओ कि कटेगा, तभी बोलो। फिफ्टी नाइन मतलब उनसठ, किसी संख्या से पूरी तरह से डिवाइड होगा या नहीं, बताओ, हाँ या नहीं, होगा कि नहीं होगा? हम्म भाई कुछ तो कोशिश करो ना यार, तुम लोग करके आ रहे हो इतना देर से। प्रीतम यादव कटेगा कि नहीं? नहीं कटेगा खच्चरों गधों, तुम लोग को मैं अब नहीं पूछूंगा, बताते ही नहीं हो आधा घंटा तक। फिफ्टी नाइन वन और ये वन, किसी से नहीं कटेगा। कोई दूसरा भी गुरु का आशीर्वाद आ गया का? भाई देखो डबल डबल हो तो हम क्या करें, चलो ठीक है। अब भाई गुरु आशीर्वाद तो सबको देते हैं ना, एक ही लोग को थोड़ी देते हैं। अब देखो इसका आंसर हम कहाँ लिखें, इसको हमें छोटा करना पड़ेगा। आप लोग जरा नजरें गड़ा के रखना। अब मैं थोड़ा इसको जूम से हटाऊंगा, क्या बोलते हैं उसे, जूम आउट करूंगा, और फिर आपका बोर्ड बड़ा हो जाएगा, जगह बड़ी हो जाएगी। ये लो, एक बार में दिख रहा है ना सब? चलो और थोड़ा छोटा कर दें क्या?
ठीक है, अब समझो, जगह काफी हो गई ना। अब क्या करेंगे, हमें क्या करना, नीचे जगह एक लाइन दिख रही ना, इधर साइड में लिख सकता हूं प्यार से, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे लिखेंगे एलसीएम, सभी का मल्टीपल कर लेंगे, जितने भी नंबर है सबका गुणा कर लेंगे एक में, ठीक है, सबका गुणा कर लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार दो है तो सात बार दो लिखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अभी दिख रहा है ना, देखो अभी फिर से मैं जूम कर दूंगा, आप टेंशन मत लो, ठीक है, आप टेंशन मत लो, अभी फिर से मैं जूम कर दूंगा, जो छोटा दिख रहा है बड़ा दिखने लगेगा। अब देखो लास्ट में क्या बच रहा है, तीन पांच और उनसठ, उधर दिख रहा है ना, ठीक है, ये तीन, ये पांच और ये उनसठ दिख रहा है ना। सबका हमें क्या करना, मल्टीपल करना है। अब यही गुणा जो लोग, यही गुणा जो लोग नहीं कर पाएंगे वही गड़बड़ करेंगे। अब मल्टीपल करना यहाँ पे बड़ी बात है, आप लोग करके बताओ कितना आएगा। देखो मैं तुमको बताता हूँ एक आसान तरीका, इसको कई पार्ट में गुणा कर लो, मतलब एक ही पार्ट में मत करो, कई पार्ट में कर लो। जैसे देखो इधर साइड में कैसे समझो, मैंने सात बार दो लिखा है तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, कहीं गलत हो रहा है क्या भाई? देखो तीन बार यहाँ पे, दो ये पांच बार हो गया, दो सात बार, तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ दूना एक सौ अट्ठाईस। तो दो का सबका गुणा करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस आएगा, तीन का पांच में करोगे पंद्रह आएगा, और पंद्रह और ये उनसठ। अब तो गुणा आप लोग कर सकते हो कि नहीं? हाँ कर सकते हो कि नहीं? कर सकते हो ना? चलो फटाफट कर लो सबका। तो ये एक सौ तेरह दो सौ अस्सी आ जाएगा। अब ये मत कहना ये कैसे आ गया, ये इसका अपना आंसर हो जाएगा। कितना बोलेंगे इसको? एक लाख तेरह हजार दो सौ अस्सी, एक लाख तेरह हजार दो सौ अस्सी। लिख लो, छाप लो भाई। अगर अलग अलग आईडी से कमेंट करना हो ना तो उसमें सबसे बड़ा पुरस्कार रविशंकर को मिलता है, क्योंकि ये ना आज तक जब से पढ़ रहे हैं कम से कम हजारों नाम बनाए होंगे, और इनकी आईडी भी कई उठी ब्लॉक है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इनको गूगल की तरफ से आशीर्वाद मिला है कि रोज नई आईडी बनाते हैं। लिख लिए, अब मैं इसको जूम करूंगा, जो इतना दूर गया है ना ये पास आ जाएगा, अभी इसको मैं जूम करूंगा। आप लोग लिख लिए हो तो मैं करता हूं इसको फिर। हाँ।
चलो ठीक है, गुड, वेरी गुड भाई, वेरी गुड। कोशिश करते रहो बच्चे, टाइम मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा हो गया है। कर लिए सभी? देखो जिनको कोई बात करना है वो लोग नंबर दिया गया उस पर संपर्क करो, ठीक है भाई। देखो आपके नाम से कमेंट नहीं करवा रहे हैं बबुआ, ये लोग गधे टाइप के हैं तो मैं इनको क्या करूं। अब अगला क्वेश्चन लिखो, फिर मैं इसको जूम कर देता हूं। चलो अब ये जूम कर दूंगा, थोड़ा बड़ा दिखने लगेगा, टेंशन मत लो। एक और करो, अब ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, बड़े बड़े करना पड़ेगा, क्योंकि आप सीख रहे हो एलसीएम। अब इसका ये मतलब नहीं कि कक्षा पांच वाला ही पढ़ो हरदम। हाँ, लड़का लड़कियों वाले हो गए हो, शादी ब्याह हो गई, हरदम यही पढ़ोगे छोटा छोटा। हाँ, जिन लोग की नहीं हो रही है बाई डिफॉल्ट कोई प्रॉब्लम है तो वो अलग बात है। चलो 128 और 120, इसका कितना होगा? छोटा सा है, बता दो। चलो बता दो, मैं जूम कर दे रहा हूँ, टेंशन मत लो, बड़ा दिखेगा। चलो कितना आएगा बता दो जल्दी से, और ये लो मैं बड़ा कर दिया। चलो कितना आएगा, ट्राई करके बताओ कितना आएगा, जल्दी बताओ फटाफट। मिटा दें। 128 और 120 का कोई बताएगा सबसे पहले? एनीवन? चलो जल्दी करो भाई, सबसे पहले फटाफट जवाब दो, इसको मैं मिटा देता हूँ। मैंने पूछा आंसर 128 एंड 120 का एलसीएम क्या होगा। एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप पूरा कंप्लीट मैथ जल्दी से जल्दी पढ़ना चाहते हैं तो आप PVR Study का ऐप डाउनलोड करके और प्रीमियम क्लास को जरूर ज्वाइन करें। प्रीमियम क्लास को ज्वाइन करें जिससे कि आप जल्दी से जल्दी पढ़ पाएं और बहुत जल्दी ही मैथमेटिक्स सीख जाएं। बाकी यूट्यूब पे पढ़ना है तो रात के नौ बजे और सुबह के पाँच बजे जरूर आओ, देखो पढ़ो, ठीक है। सुबह आओ, देखो और पढ़ो। ब्रजेश जी ठीक है, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी साथी PVR Study का ऐप जरूर इंस्टॉल करें और एक बार जा करके प्रीमियम कोर्स को ज्वाइन करें। गारंटी हमारी होती है मैथमेटिक्स सिखाने की। मैथ में एकदम कुछ नहीं जानते हो, एकदम इतना भी नहीं जानते हो, रच्ची भर तब भी आएगा, पूरा आएगा, अच्छे से आएगा, समझ में आएगा। चलो अब इधर साइड में देखो, इसके क्या करेंगे भैया, फैक्टर करेंगे। फैक्टर करना तुम लोग जानते हो, बचपन से ही मैं चिल्लाता आया हूँ और तुम पढ़े भी हो। 128 और 120, दो से काटो, दो छंग बारह, दो चौक आठ।
ठीक है, इसमें किसी को कोई समस्या, कोई परेशानी है रानी? नहीं ना? आवाज बस आ रही है बच्चा, मैं खुद देख रहा हूँ, तुम काहे परेशान हो। दो तिहाई छः, दो दूना चार, दो से काटो। ये फैक्टर करना आप सभी जानते हो, मैंने कई बार बताया ना। शशि सिंह, पूजा मिश्रा जी आ रहा समझ में? ये देखो दो से, फिर दो से, और फिर दो से, हाँ काटते जाओ फटाफट काटते जाओ, इसको एकदम छोटा कर डालो, काट काट के एकदम छोटा कर डालो, मार डालो इसको काट काट के। देखो ये और ये पंद्रह, मतलब समझ गए ना, एकदम छोटा हो जाए ये, एकदम नन्ना नन्ना भर का। नीचे एकदम सबसे नीचे पंद्रह आया है, सबसे नीचे क्या आया, पंद्रह आया, नहीं दिख रहा जो ये पंद्रह है, फिफ्टीन है। आ, लेकिन मैं इसको यहाँ से मिटा देता हूँ, किसी को कंफ्यूजन ना हो। ये लो, इसके बाद मैं इसको अलग करूंगा, ये वाला दो भी यहाँ नहीं लिखेंगे भाई, फिर कोई मतलब नहीं। चलो ये फोर कामा फिफ्टीन यहाँ ले लो, साइड में दिख तो रहा है। दो दूना चार, पंद्रह, दो से काट दो, दो एक कम दो, ये पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, पाँच। इसका आंसर आएगा उन्नीस सौ बीस। जो बच्चे बता रहे हैं उन्नीस सौ बीस उनका ठीक है, उन्नीस सौ बीस आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, उन्नीस सौ बीस आएगा, ठीक है। काजल गौतम जी ठीक है, ठीक है भाई, बिल्कुल वेरी गुड काजल गौतम जी, सही आपका। आ, देखो दो दो चार एक पाँच छः सात, सात बार दो आया है, कितनी बार है, सात बार दो आया है। आ, देखो मैंने पांच बार लिख लिया, ये छः बार और ये सात बार। उसके बाद तीन है एक बार और एक बार पाँच है, चलो लिख लो। ये फाइनल में गुणा कर लो, उन्नीस सौ बीस इसका आंसर आएगा। अब इसमें और ज़्यादा तो बताना है नहीं, हाँ और ज़्यादा नहीं बताना है। रविशंकर देखो बच्चा, तुम इसीलिए ब्लॉक किए जाते हो, फिर तुम कहोगे मुझे ब्लॉक कर देते हैं, तुम नई नई नौटंकी करके आते हो, हाँ अब एक नया नाम लिख के आए हो तो तुम ब्लॉक ही रहोगे, फिर आईडी नई नई बनाते रहो, ठीक है चलो बनाते रहो तुम जब तक आईडी बने। छाप लीजिए सभी बच्चे, फटाफट लिख लीजिए। वीडियो रुक गया है, क्या करूं, आवाज़ बस आ रही है। डीपीजी गेमर बच्चा आप एक बार फिर से वीडियो को रिप्ले करो, ठीक है, एक बार फिर से रिप्ले करो, चलेगा। सभी का चल रहा है, मैं खुद देख रहा हूँ, मेरा भी चल रहा है, कोई ऐसी समस्या नहीं है जैसी आपको आ रही है। मैं आवाज़ भी देख लेता हूँ, क्या करूँ, आवाज़ बस आ रही है। डीपीजी गेमर बच्चा आप एक बार फिर से वीडियो को रिप्ले करो, ठीक है, एक बार फिर से रिप्ले करो, चलेगा। सभी का चल रहा है। सुबोध कुमार कह रहे मेरा नाम लो, सुबोध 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 और सुबोध, कितनी बार बोलूं, एक सौ आठ बार बोलूं क्या? हाँ भाई मिस्टर सुबोध, नाम तो तुम्हारा बोल दिया मैंने। हाँ शिवम पंचाल बोल रहे बहुत छोटा चीज है बच्चा, देखो तुम छोटे पैदा हुए थे, बुरा मत मानना, है ना, बाद में सब कुछ होता बड़ा ना, तो पहले छोटा ही सीखा जाता है। चलो, और हम भी छोटा ही पैदा हुए थे, ऐसी बात नहीं है कि तुम अकेले। इधर देखो समझो, पहले अगर कोई चीज़ सीखना है तो छोटे से ही सीखना होता है, बड़े से नहीं। चलो मजा आ गई ना। तो साथियों आज का हमें लगता है टाइम ओवर हो गया है, बंद किया जाए फिर, बहुत हो गया, नहीं तो सब पढ़ाई देंगे आज ही, तो फिर तुम लोग अगले दिन आओगे काहे ना। देखिए स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, जिनको पूरा मैथ सीखना है वो नंबर नोट कर लें और इंक्वायरी करें और हमारी प्रीमियम क्लास को ज्वाइन करें। हमारा एक ही सुझाव होगा कि अगर आप मैथमेटिक्स वास्तव में सीखना चाहते हैं और कम समय में पूरा पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी प्रीमियम क्लास को अवश्य ज्वाइन करें। एक बार ज्वाइन करने के बाद आप सारी टेंशन भूल जाओगे मैथमेटिक्स की, क्योंकि वो टेंशन मैं खुद खरीद लेता हूँ आपसे पैसे दे करके। एक बार ज्वाइन करोगे तब। चलो देखो इधर साइड में ये नंबर मैं दे रहा हूँ प्रीमियम क्लास के लिए। याद रहे कि प्रीमियम क्लास के लिए शुल्क पेमेंट करना पड़ता है, और जिनको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा कमाई कर रहा भाई, वो यूट्यूब पे फ्री देखें। यूट्यूब पे सुबह पाँच बजे से और रात को नौ बजे से अभी प्रेजेंट टाइम में हमारी क्लासें फ्री आ रही हैं, ठीक है। ये प्रीमियम कोर्स के लिए है। व्हाट्सएप पर आपको ज्वाइन पेड लिख करके भेजना है, ज्वाइन पेड। लेकिन याद रहे इस पे आपको शुल्क पेमेंट करना पड़ेगा, ये फ्री की क्लास पेड वाली ज्वाइन नहीं होती है, ठीक है, समझ गए ना। और इधर साइड में समझो, जो बच्चे बिल्कुल फ्री पढ़ना चाहते हैं, वो सोच रहे हैं कि हम फ्री पढ़ेंगे, उनके लिए तरीका बता दूं, ये नंबर वंबर छोड़ो। फ्री पढ़ने के लिए आप सभी PVR Study का Telegram channel ज्वाइन करो। भाई आप टेलीग्राम का लिंक कॉपी करिए, जल्दी दीजिए तीन चार बार। PVR Study का Telegram channel ज्वाइन करिए, जिसकी लिंक देखो डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और हाँ, अभी आपको कमेंट भी कर दी जा रही, पेस्ट कर दी जा रही। सभी बच्चे PVR Study का Telegram channel ज्वाइन करें, या फिर आप टेलीग्राम पे जा करके PVR Study लिख के सर्च करो। टेलीग्राम ऐप सबके पास होगा, जिनके पास नहीं है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। टेलीग्राम ऐप व्हाट्सएप की तरह एक चैटिंग मैसेंजर ऐप है, आज ही डाउनलोड करें। टेलीग्राम में आपको पूरा कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा जल्दी से जल्दी। भाई टेलीग्राम का बोल रहा हूँ यार, तुम तो ऐप का दे रहे हो, तुम्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं नशा वशा में वो, पता नहीं क्या दिक्कत। अच्छा रुको मैं दे रहा हूँ, देखो मैं लिंक दे दे रहा हूँ टेलीग्राम की, ठीक है। Telegram channel की मैं लिंक दे दे रहा हूँ, आप लोग ले लो फटाफट। और जिनको फ्री पढ़ना है वो ज्वाइन कर लें, और जिनको जल्दी से जल्दी पढ़ना है, कम समय में पूरा सीखना है, वो सभी PVR Study का प्रीमियम कोर्स जरूर ज्वाइन करें, अवश्य ज्वाइन करें, ठीक है।
Telegram channel की लिंक मैंने देखो पेस्ट कर दिया है, Telegram channel की लिंक देखो कमेंट में जा रही है, आप सभी छात्र जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। टेलीग्राम में पूरा कंप्लीट कोर्स आपको इकट्ठा उपलब्ध करा दिया जाता है, जो अभी तक पढ़ाया गया सब भेजा गया उसमें, समझ गए ना। जो अभी तक पढ़ाया गया है सब पढ़ा दिया गया आपको, मतलब जो अभी तक पढ़ाया गया सब उसमें है। चलिए फिर आगे बढ़ें, आगे बढ़ें फिर कोई और समस्या तो नहीं ना किसी को, और किसी का कोई सवाल? गुना करने का तरीका बताओ भाई। सुखराम नागपुरी, सुखराम नागपुरी जी देखो बच्चा सब पढ़ा दिया गया, करवा दिया गया है, करवा दिया गया ये सब, समझ गए ना। चलो फिर बंद करते हैं आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत thank you आप सभी को, दिल से धन्यवाद पूरा क्लास देखने के लिए, शुक्रिया।